Hello everyone welcome to our YouTube channel audioverse ancient godly monarch chapter 461 to 470 Jun Yu जानता था कि आदित्य के पास केवल एक ही वार के लिए पर्याप्त ताकत थी और उस घातक प्रहार को प्रकट करने की शक्ति में आदित्य के शरीर के भीतर की संपूर्ण ऊर्जा शामिल थी। उस वार को अंजाम देने के बाद आदित्य पूरी तरह से रक्षाहीन हो जाएगा, कोई भी उसे आसानी से मार सकता था। लेकिन फिर भी जून यू ने अभी भी बिना किसी हिचकिचाहट के उस रक्षात्मक खजाने का इस्तेमाल करना चुना जो उसके मालिक ने दिया था। उस तलवार के हमले का खतरा उसके लिए बहुत बड़ा था, उसने जोखिम उठाने की हिम्मत नहीं की। जैसे ही सूक्ष्म नदी की वह सुरक्षात्मक धारा प्रकट हुई, उसके चारों ओर का स्थान सब दूर हो गया। जून यू के चेहरे पर एक तिरस्कारपूर्ण मुस्कान थी और आदित्य को घूरते हुए उसकी आंखें द्वेष से टिमटिमा रही थीं। एक प्रचंड हवा का झोंका गुजरा, जैसे आदित्य छाया गायब हो गया। उस तलवार की उंगली का बल जून यू की ओर बिल्कुल भी नहीं फूटा। आदित्य के पास केवल एक ही स्ट्राइक थी। वास्तव में शुरू से ही उसने कभी भी जून यू के खिलाफ इसका इस्तेमाल करने का इरादा नहीं किया था। जून यू के दिल में उबलती लपटें फूटते ही उसके चेहरे पर वह तिरस्कारपूर्ण मुस्कान अचानक मुड़ गई। जैसे ही उसके मुंह से सफेद झाग निकला, वह हिंसक रूप से कांपने लगा, मानो उसे अभी अभी अपने जीवन का सबसे बड़ा अपमान मिला हो। वह शाही पवित्र संप्रदाय से था, फिर भी ग्रैंडजिया में जूनियर पीढ़ी के एक सदस्य द्वारा उसके साथ मजाक किया गया था। पर वर्तमान मुस्कान उपहास के समान थी। यह ऐसा था मानो आदित्य उसे बता रहा हो कि उसके खिलाफ इस तलवार के वार का इस्तेमाल करने के लिए उसे परेशान और तिरस्कृत नहीं किया जा सकता है। और यद्यपि आदित्य ने उस पर तलवार का प्रहार नहीं किया था, जून यू ने पहले ही एक अमूल्य जीवन रक्षक खजाना बर्बाद कर दिया था। आदित्य के लिए उसके पास केवल एक ही अवसर था कि वह भारी तबाही के उस प्रहार को शुरू कर सके। भले ही जून यू की स्थिति कैसी भी हो या उसकी पृष्ठभूमि कितनी भी महान क्यों न हो, आखिरकार जून यू दिव्य घटना के पहले स्तर पर केवल एक आरोही था। चूंकि आदित्य के पास केवल एक ही प्रहार था, वह स्वाभाविक रूप से अपने हमले को एक ऐसे चरित्र पर लक्षित करेगा जो आज यहाँ युद्ध के प्रवाह को निर्देशित कर सके। और यह चरित्र कोई और नहीं बल्कि महान सौर चेन कबीले का पूर्वज था। ओयांग अरिस्टोक्रेट कबीले और जियांग कबीले की भागीदारी के बिना मूल रूप से कोई भी नहीं था जो चेन कबीले के पूर्वज को वापस पकड़ सके। उसकी ताकत के साथ सेना में शामिल होने वाले कुल तीन आरोही ही उसे वापस पकड़ सकते थे। चेन पूर्वज की हत्या करके ही वे आज की स्थिति को उलट पाएंगे। इसलिए आदित्य परी किंग मेई और बाकी लोगों के साथ लगातार संदेश प्रसारित कर रहा था। जैसे ही आदित्य ने अभिनय किया, तीन आरोहियों के साथ साथ सात वध कठपुतलियों ने एक ही समय में चेन पूर्वज पर प्रहार किया। उन्होंने चेन कबीले के कुलपति की पूरी तरह से उपेक्षा की। चारों आरोहियों ने अपने क्रॉसफायर के केंद्र में चेन पूर्वज के साथ अपने सबसे मजबूत हमले का इस्तेमाल किया। बढ़ते दबाव के नीचे चेन पूर्वज चिल्लाया क्योंकि उसके चारों ओर चमकदार धधकते सूरज दिखाई दे रहे थे। सूरज की किरणें शानदार ढंग से चमकती हैं, सूर्य के प्रकाश की ढाल में घनीभूत होकर अत्याचारी हमलों को रोकती हैं।
यह रोशनी इतनी चकाचौंध कर देने वाली थी कि कोई भी इसे सीधे नहीं देख सकता था। बहुत शक्तिशाली, एक तीसरे स्तर की दिव्य घटना आरोही को वास्तव में बहुत शिखर पर खड़ा एक चरित्र कहा जा सकता है। सात वध कठपुतलियों के अलावा तीन आरोहियों के संयुक्त हमलों के पास अभी भी उनकी रक्षा को तोड़ने का कोई रास्ता नहीं था। दर्शक चुपचाप अपने दिलों में सोचते रहे। और इसी क्षण दूसरी दिशा में तलवार का प्रहार जो आदित्य जून यू पर करना चाहता था, अचानक दिशा बदली और चेन पूर्वज की दिशा में वार किया। स्वर्ग और पृथ्वी में एक विशाल हवा चली, पूरा अंतरिक्ष अजीब तरह से खामोश हो गया, मानो आदित्य उंगली ही इस दुनिया में बची हुई चीज थी। एक अदृश्य और निराकार ऊर्जा एक अमर हत्या करने वाली तलवार में परिवर्तित हो गई, जो चेन पूर्वज के लिए सही निशाना लगा रही थी। इस तलवार का निर्माण स्वर्ग और पृथ्वी दोनों ने किया था, जबकि आदित्य के शरीर में संपूर्ण ऊर्जा द्वारा संचालित था। उसके बाद तलवार को खोल दिया गया, आदित्य का शरीर शिथिल हो गया, पूरी तरह से ऊर्जा से रहित हो गया क्योंकि वह आसमान से नीचे गिर गया। इस हमले को शुरू करने के लिए वह पहले ही ऊर्जा के अंतिम शेष निशानों को समाप्त कर चुका है, जो वह जुटा सकता था। यहाँ तक कि उनकी दृढ़ इच्छा शक्ति और उनकी हत्या का इरादा भी उनके उस अंतिम प्रहार में विलीन हो गया था। जैसे ही तलवार का प्रहार शुरू हुआ, उसके हृदय का दृढ़ विश्वास भी साथ साथ फूटने लगा। उसका शरीर अब और नहीं सह सकता था और एक गिरते हुए पत्ते की तरह वह एक भयानक आंधी के बीच बेबस होकर बहता चला गया। हालाँकि अभी भीड़ का ध्यान उस पर केंद्रित नहीं था। उनका सारा ध्यान उस अमर संहारक तलवार पर था। वह तलवार शून्य में घुस गई, अंतरिक्ष में छेद कर गई, जैसे आग की लपटों की एक सुंदर रेखा उसके पीछे पीछे चल रही हो। यह अकल्पनीय होने की हद तक बहुत तेज बहुत तेज था। जैसे ही आदित्य ने अपना लक्ष्य बदला, चेन पूर्वज को पहले से ही लगा कि एक तलवार ठीक उसकी ओर इशारा कर रही है। उसका चेहरा तुरंत पीला पड़ गया और क्रोध की गर्जना के साथ उसके नक्षत्र का प्रकाश उस पर झपटा। उसके चारों ओर हजारों प्रज्वलित सूर्य सभी एक बढ़ी हुई चमक के साथ चमक रहे थे, एक साथ विलीन हो रहे थे जैसे कि एक सुनहरा कौवा दिखाई देता है। चेन कबीले के कबीले के स्वामी के चेहरे पर अभिव्यक्ति देखने में बेहद भद्दा था। उसने परी किंगमेई की पीठ में एक शातिर हथेली मार दी, फिर भी जैसे ही हमला हुआ, परी किंगमेई का रूप अलौकिक हो गया, जिससे हमला उसके पास से गुजर गया। क्षण भर बाद कई प्रेत प्रकट हुए, उन सभी ने एक साथ चेन पूर्वज की ओर अपने हमले किए। मिस्टिक मून संप्रदाय के नेता के सामने कई अंडरवर्ल्ड भाले दिखाई दिए। वे सभी एक साथ मिलकर एक हो गए, अंधेरे के एक भयानक भाले में परिवर्तित हो गए, जैसे ही यह चेन पूर्वज के लिए लक्ष्य के रूप में बाहर की ओर छुरा घोंपा। इस समय सात वध कठपुतलियों का नियंत्रक ओयांग कुआंगशेंग था। हवा के बीच में एक वज्रपात नक्षत्र प्रकट हुआ। उसके नक्षत्र से निकलने वाली विशाल मात्रा में सूक्ष्म प्रकाश उस पर बरसा। उसने एक कृपाण के साथ नीचे गिरने से पहले सारी ऊर्जा को अवशोषित कर लिया। Thunder god slash. सभी हमले चेन पूर्वज के उद्देश्य से किए गए थे और उनके सारे प्रभाव एक ही पल में एक साथ फूट पड़े। वे उसके जीवन को काटना चाहते थे और इस वक्त सभी की साँसें थमती नजर आ रही हैं।
बहुत तेज आदित्य अमर सहार तलवार एक ही विचार के दायरे में बिजली की तरह चमक उठी। बूम! चेन पूर्वज के दिल के लिए सही निशाना लगाते हुए स्वर्ण कौवे के सिर के माध्यम से प्रकट सूरज के माध्यम से तलवार के रूप में एक तीव्र प्रकाश फूट पड़ा। चेन पूर्वज का शरीर तुरंत लावा जायंट में रूपांतरित हो गया। उसने अपने एक हाथ से अपनी छाती को अवरुद्ध कर लिया क्योंकि उसका दूसरा हाथ तुरंत आने वाली तलवार की ओर बढ़ गया। Bang bang! अमर हत्या करने वाली तलवार अनायास ही उसकी हथेलियों में घुस गई और चेन पूर्वज के दिल में घुस गई, जिससे वह टूट गया। चेन आंसर ने जो हड़बड़ी में बचाव किया, वह इमॉर्टल विनक्विशिंग स्वॉर्ड प्ले के पहले रुख की शक्ति को रोकने के लिए पर्याप्त नहीं था। और इस समय अन्य आरोहियों के हमले लगातार उस पर बरस रहे थे। परी किंगमई के भूतों ने उसकी पीठ को चीर दिया, अंधेरे का भाला उसके कंधों में चुभ गया, जबकि थंडर गॉड का स्लैश उसके सिर पर चढ़ गया। इस नजारे को देखकर लोगों की आँखें छलक उठीं। अगले ही पल चेन पूर्वज का शरीर एक पल के लिए थोड़ा कांपने लगा, क्योंकि थंडर गॉड स्लैश के बल से उसका सिर फट गया। नहीं! अनिच्छुक क्रोध से भरी एक आवाज ने पूरे स्थान को कंपा दिया। हमेशा के लिए गायब हो जाने के कारण उनका शरीर धूल में बिखर गया था। सभी के दिल थम गए, उनकी आँखें जो कह रही थीं, उस पर विश्वास करने की उनकी हिम्मत नहीं हो रही थी। चेन पूर्वज गिर गया था। दिव्य घटना के तीसरे स्तर पर एक भयानक अस्तित्व ग्रैंड जिया के पूर्ण शिखर पर खड़ा एक पात्र था। ओयंग पूर्वज ने पहले कहा था, भले ही वे सेना में शामिल हो गए हों, कोई भी उनके खिलाफ जीत नहीं सकता था। फिर भी आदित्य और अन्य लोगों ने वास्तव में अपने प्रयासों से असंभव को संभव कर दिखाया था। यह एक सपने जैसा था, किसी को विश्वास करने की हिम्मत नहीं थी कि यह सच था। ग्रैंड जिया के शिखर पर एक अस्तित्व उस चरण में मर गया जहाँ इस वर्ष स्वर्गीय रैंकिंग की लड़ाई हुई थी। अगर लोग हजारों साल बाद आज की घटनाओं के बारे में बात करते तो वे पूरी तरह से भूल जाते कि इस दिन हेवनली फेट रैंकिंग आयोजित की गई थी। उन्हें केवल इतना याद था कि आज ही वह दिन था जब आदित्य ने दूसरों की मदद से ग्रैंड जिया के शिखर पर एक अस्तित्व को खत्म कर दिया था। इस लड़ाई में आदित्य ने एक महत्वपूर्ण प्रहार किया, लेकिन वास्तव में चेन पूर्वज को मारने का असली श्रेय परी किंगमेई को जाता है। यदि यह उसके शैडो ग्लैमर तारामंडल के लिए नहीं होता तो तीन आरोही शायद चेन पूर्वज को इतने लंबे समय तक रोकना असंभव पाते। हूं, किसी ने जोर से सांस छोड़ी। यहाँ तक कि चेन पूर्वज की मृत्यु के बाद हुए मौन में सांस लेने की आवाज भी स्पष्ट रूप से सुनी जा सकती थी। परी किंगमई ने मुंह से खून निकाला। जाहिर है वह चेन पूर्वज के साथ अपनी लड़ाई के दौरान लगी चोटों को दबा रही थी। हालांकि ग्रेट सोलर चेन कबीले के लोगों के लिए वे अभी भी अविश्वास से स्तब्ध होकर शून्य में घूर रहे थे। यहाँ तक कि चेन कबीले के आकाशीय फेनोमेनन कबीले के स्वामी को अभी भी अपनी चकाचौंध से उबरना बाकी था। पूर्वज गिर गया है। क्या यह असली है? चेन पूर्वज की मृत्यु ने महान सौर चेन कबीले के पतन का संकेत दिया। वास्तव में उन्हें सर्वनाश होने की संभावना का भी सामना करना पड़ सकता है।
इससे पहले ग्रेट सोलर चेन कबीले जिनको पर हावी थे, वे कितने गर्वित थे। ग्रैंडजिया के माध्यम से अपना रास्ता अकड़ते हुए उनकी हड्डियों में अहंकार उकेरा गया था। लेकिन अभी उनके दिल भय और आतंक से कांप रहे थे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितनी राक्षस स्तर की प्रतिभाएं हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि महान सौर चेन कबीले के स्वर्गीय सप्तऋषियों के पास कितना शक्तिशाली था। एक शक्तिशाली आरोही की सुरक्षा के बिना उनकी सारी ताकत कुछ भी नहीं गिना जाता था। विशेष रूप से तथ्य यह है कि वे प्राचीन ग्रैंडजिया के नौ ग्रैंड कुलों में से एक थे। उन्होंने तब से कितनी पारलौकिक शक्तियों का अपमान किया है। और चेन कबीले के पूर्वज की मृत्यु के साथ उनके महान सौर चेन कबीले की संपत्ति कितने इसे लोभ करेंगे। नहीं, चेन फैन बड़बड़ाया, लगातार अपना सिर हिला रहा था। यहां तक कि अपनी संपत्ति को एक तरफ छोड़कर क्या अन्य पारलौकिक शक्तियां अपनी संपत्ति में पवित्र शाही पदकों के लिए लालची नहीं होंगी? भले ही आज आदित्य की मृत्यु हो गई, उनके चेन कबीले को इस आपदा से बचने के लिए मुश्किल होगी। उनके पास अब कोई रास्ता नहीं बचा था। जाओ जाओ, चेन कबीले के कबीले के स्वामी ने अचानक चिल्लाया, चेन कबीले के अन्य लोगों को तुरंत छोड़ने का आदेश दिया। जमाना सात वध कठपुतलियों का नियंत्रक बदल गया। पहले ओयुयांग कुआंगशेंग था, अब यह बदलकर युनमेंगी हो गया। एक बार फिर जगह जमी हुई थी। चौतरफा युद्ध अभी समाप्त होना बाकी है। मिस्टिक मून हॉल से दो आरोही के सिलहूट चमक गए, क्योंकि वे चेन कबीले के कबीले के स्वामी के पास पहुंचे। इससे पहले लड़ाई में कबीले के स्वामी पहले ही घायल हो गए थे और सात कठपुतली कठपुतली द्वारा लगभग मारे गए थे। अब जब वह दो लगनों के हमलों से घिर गया था तो उसके पास सांस लेने का समय भी नहीं था। चूंकि उन्होंने पहले ही चेन के पूर्वज को नष्ट कर दिया था, इसलिए वे महान सौर चेन कबीले के सभी आरोहियों को पूरी तरह से समाप्त करते हुए चीजों को अच्छी तरह से कर सकते थे। एक अन्य स्थान पर आदित्य का शरीर जो हवा के माध्यम से नीचे की ओर गिर रहा था, एक बर्फीले सफेद राक्षसी जानवर द्वारा पकड़ लिया गया था। यह जानवर स्वाभाविक रूप से कोई और नहीं बल्कि छोटा बदमाश था। वर्तमान में यह अपने युद्ध रूप में था। उसने आदित्य को अपनी पीठ पर बिठा लिया क्योंकि उसने भागने की कोशिश की, लेकिन जून यू आदित्य को कैसे बख्श सकता था? कुछ समय पहले आदित्य की आंखों में वह तिरस्कारपूर्ण नजर और उसकी तलवार से किए गए प्रहार ने जून यू के मन में अपमान के निशान को गहरा कर दिया था। इतना ही नहीं, उन्हें अपने अमूल्य जीवन रक्षक खजाने को बर्बाद करने के लिए भी बहकाया गया। और अब जब आदित्य पूरी तरह से रक्षाहीन हो गया था, क्या उसने वास्तव में सोचा था कि वह अब भी बच सकता है? आदित्य ने वास्तव में ऐसी भयानक तकनीक अमरजीत तलवारबाजी में साधना की। उस स्थिति में यह केवल हिमशैल का सिरा होना चाहिए, उसके शरीर पर अभी भी कई अन्य रहस्य होने चाहिए। जून यू सब कुछ जानना चाहता था। अभी उसने अपने हाथों को फैलाया और हवा में हथियाने की गति बनाई। तुरंत नन्हे बदमाश को लगा कि उसका शरीर जकड़ा जा रहा है। उसने छूटने की कोशिश की, लेकिन उसका संघर्ष बेकार रहा। एक स्वर्गीय सप्तऋषि क्षेत्र राक्षसी जानवर के रूप में यह एक दिव्य घटना आरोही से कैसे मुक्त हो सकता है?
इससे निपटने के लिए एक साधारण हड़पना ही काफ़ी था। B Z Z Z Z. सात वध की कठपुतली अचेत आदित्य के सामने खड़ी दिखाई दी तो सूक्ष्म प्रकाश फिर से चमक उठा। सात उपयोगकर्ताओं के दिल और दिमाग एक के रूप में जुड़े हुए थे। अंतरिक्ष के हिमीकरण को अंजाम देने के बाद उन्होंने तुरंत तारकीय परिवर्तन को अंजाम दिया। आदित्य के पास भागते हुए जून यू के खिलाफ सामना किया। अभी सात वध कठपुतली के नियंत्रक आदित्य मूल शरीर थे। जनादेश की उनकी बहुविध इच्छाएँ प्रस्फुटित हुई, जबकि अन्य छह साधकों की सूक्ष्म ऊर्जाएँ उनमें प्रवाहित हुईं। हवा के बीच में एक भयानक तलवार की धुन अचानक से गूंज उठी। आकाश के ऊपर एक चमकदार स्वप्न प्रकार का नक्षत्र बना, जबकि उससे एक ज़बरदस्त शक्ति निकली। क्या आपको लगता है कि आप मुझे इससे रोक सकते हैं? जून यू की आवाज़ बहुत ठंडी थी। वह अपने नक्षत्र को भी विमोचित करते हुए इत्मीनान से बाहर निकला। क्षण भर बाद एक अत्यंत भयानक सीलिंग ऊर्जा पूरे क्षेत्र में व्याप्त हो गई। उसे पकड़ो, जून यू बोला। उसके बगल के दो आरोही एक ही समय में अपनी चाल चल रहे थे। जून यू ने अपनी उंगली आगे की ओर इशारा की। यह पूरा स्थान कंपन कर रहा था, मानो वर्तमान में इसे एक भयानक ऊर्जा द्वारा जबरन सील किया जा रहा हो। तोड़ना सेवन स्लॉटर्स कठपुतली एक तलवार से इतनी शक्तिशाली थी कि ऐसा लगा कि यह पूरी दुनिया को अलग कर सकती है। उसी समय नश्वर धूल से अछूती एक आकर्षक आकृति लिटिल रास्कल के बगल में दिखाई दी। उसने अचेतन आदित्य को पकड़ लिया, जबकि उसके चारों ओर स्थानिक ऊर्जा फैल गई क्योंकि वह तेज़ी से पीछे हट गई। आप कहाँ भाग सकते हैं? जून यू ने ठंडेपन से सूंघा। हवा के बीच में कैद की एक जोड़ी छाप दिखाई दी, प्रत्येक युवती के दोनों किनारों पर बंद थी। अंतरिक्ष को बंद कर दिया गया था, किंगर हिल नहीं सकता था। जून यू को घूरते हुए उसकी आँखें अत्यधिक ठंडक से भर उठीं। उसे देखकर वास्तव में जून यू थोड़ा हिचकिचा गया क्योंकि उसकी भौहें तन गई थीं। इतनी सुंदर स्त्री, फिर भी वह हिमकमल के समान शीतल थी। गोली सम्राट के अन्य दो आरोही पहले ही आ चुके थे और तुरंत किंगैर और बेहोश आदित्य को घेर लिया। उनके पास बचने का कोई रास्ता नहीं था। दूसरी लड़ाई पहले ही समाप्त हो चुकी थी। परी किंगमेई, साथ ही रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय की नेता और बूढ़ी नानी चेन कबीले के कबीले के स्वामी के साथ आसानी से निपट गई, जिनके पास दिव्य घटना के पहले स्तर पर केवल एक खेती का आधार था। इस लड़ाई में कोई सस्पेंस नहीं था। कुछ ही समय बाद महान सौर चेन कबीले के शेष आरोही को परी किंगमेई द्वारा फंसाया गया। इससे पहले कि रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय के अंधेरे के भाले ने उनके मस्तिष्क में छेद कर दिया, जिससे उनकी मृत्यु हो गई। चेन कबीले के कबीले के स्वामी की मृत्यु ने अभी तक एक और पारलौकिक शक्ति के विनाश का संकेत दिया। द ग्रेट सोलर चेन कबीला जो प्राचीन ग्रैंड जिया में नौ ग्रैंड कुलों में से एक था, एक शक्तिशाली कबीला जिसे छत्तीस पारलौकिक शक्तियों में शीर्ष पाँच में स्थान दिया गया था, अब केवल अपने पूर्व स्व की छाया थी। महान सौर चेन कबीले के तीन खगोलीय घटनाएँ आज सभी की मृत्यु हो गई थी। अगर भविष्य में इस मामले को उठाया जाता तो लोग निश्चित रूप से इस घटना को मज़ाक का पात्र बनाते। दुनिया के बादलों का कोई रूप नहीं था और वे लगातार बदल रहे थे। एक बार शक्तिशाली महान सौर चेन कबीले के लिए प्रलय का दिन आ गया था। चेन कबीले के अन्य सभी शून्य में घूर रहे थे।
और जब वे अंत में बरामद हुए और बचना चाहा तो कई नकाबपोश आकृतियाँ अचानक प्रकट हुईं, उनका रास्ता अवरुद्ध कर दिया। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि चेन कबीले के सदस्यों ने कहा जाना चुना, वहाँ पहले से ही लोगों ने आकाश और पृथ्वी के माध्यम से बचने के रास्तों को अवरुद्ध करने की व्यवस्था की थी। इन नकाबपोश शख्सियतों ने हेवनली फेट रैंकिंग लड़ाई के दर्शकों के भीतर घुसपैठ और घुल मिल गई थी। कोई नहीं जानता था कि वे कौन थे और कहाँ से आए थे। हालाँकि परी किंगमेई और मिस्टिक मून संप्रदाय के कबीले नेता के पास चेन कबीले के इन सदस्यों की देखभाल करने का समय नहीं था। वे तुरंत आदित्य की ओर दौड़ पड़े, यह देखने के लिए कि अभी आदित्य और किंगर पिल एम्परर हॉल के दो आरोहियों के बीच की जगह में फंस गए थे। आपने उन्हें छूने की हिम्मत की, फेरी किंगमेई की आवाज़ बर्फीली ठंडी थी जैसे ही उनका शैडो ग्लैमर तारामंडल दिखाई दिया। उसी समय रहस्यवादी चंद्र संप्रदाय के दो आरोहियों ने इसी तरह अपने नक्षत्र जारी किए। आरोही क्षेत्र के सभी पावर हाउस अंतिम टकराव के लिए यहाँ एकत्रित हुए थे। पिल सम्राट ने आलसी ढंग से परी किंगमेई पर एक नज़र डाली। वह निश्चिंत होकर आदित्य की ओर चला, आज सब कुछ अंत में समाप्त हो सकता है। महान सौर चेन कबीले को नष्ट कर दिया गया है, लेकिन इसका उनसे कोई लेना देना नहीं है। इसके विपरीत, यह उनके पिल एम्परर हॉल के लिए फ़ायदेमंद था। रास्ते से बाहर एक शक्तिशाली पारलौकिक शक्ति के साथ, इसका मतलब उनके उदय को वापस महिमा में अवरुद्ध करने के लिए एक कम बाधा थी। अब आदित्य भी उनके हाथों में आ गए थे। आज की लड़ाई को एक आदर्श अंत के साथ समाप्त माना जा सकता है। लेकिन अभी उन्होंने केवल किंगेर को धीरे से आदित्य को वापस लिटिल रास्कल की पीठ पर रखते हुए देखा, जबकि वह आगे बढ़ी दो खगोलीय घटना आरोही के बीच की जगह की ओर। वह पिल सम्राट की भौहें तन गईं क्योंकि उसकी हत्या का इरादा उससे फूट पड़ा। यह महिला पहले उनके पिल एम्परर हॉल में दिखाई दी थी। उस समय वह वही थी जिसने आदित्य को दूर भगाया था। यदि आप उसे छूने की हिम्मत करते हैं तो मैं गारंटी दे सकता हूं कि ग्रैंड शांग का शाही पवित्र संप्रदाय भी आपके पिल एम्परर हॉल को बचाने में सक्षम नहीं होगा। परी किंगमेई की आवाज़ ठंडी लग रही थी, उसके शब्दों ने गोली सम्राट के चेहरे की भ्रिकुटी को और गहरा कर दिया। उसने फिर परी किंगमेई पर नज़र डाली, क्या तुम मुझे डराने की कोशिश कर रही हो? शाही पवित्र संप्रदाय किस प्रकार की शक्ति है? परी किंगमेई का अर्थ यह था कि इस दिव्य युवती की पृष्ठभूमि इतनी ऊँची थी कि शाही पवित्र संप्रदाय भी उसके समर्थकों का विरोध करने की हिम्मत नहीं करेगा। यह सही है, मैं तुम्हें डराने की कोशिश कर रहा हूँ। आप इसे आजमा कर देख क्यों नहीं लेते? परी किंगमेई की हिमाच्छादित आवाज़ सुनाई दी, उसके शब्दों ने गोली सम्राट की पुतलियों को संकीर्ण कर दिया क्योंकि वह किंगेर को घूर रहा था। हालाँकि किंगेर ने उसकी परवाह भी नहीं की। वास्तव में उसने उसकी ओर देखा तक नहीं। उसके अहंकार और अलगाव को देखते हुए पिल सम्राट का दिल मदद नहीं कर सका, लेकिन थोड़ा डगमगाया क्योंकि उसने उस दिन आदित्य को वापस ले जाने के पीछे के दृश्य के बारे में सोचा। यह महिला निश्चित रूप से असाधारण थी, क्या उसके पास वास्तव में किसी प्रकार की ज़बरदस्त पृष्ठभूमि थी? वास्तव में किंगेर अहंकारी नहीं था। बात केवल इतनी थी कि उसका स्वभाव हमेशा बर्फीला ठंडा रहता था। यह कुछ ऐसा नहीं था जिसे उसने जानबूझकर निकाला था और यह ठीक इस अचेतन उदात्त भावना के कारण था जिसने गोली सम्राट को उसकी पृष्ठभूमि से थोड़ा सावधान रहने का कारण बना दिया। आदित्य पर फिर से निगाहें जमाते हुए उसने फैसला किया। चूँकि आदित्य अभी भी उनके हाथों में था, अगर यह युवती छोड़ना चाहती है तो वे उसे जाने की अनुमति दे सकते हैं।
अपनी मौजूदा ताकत के साथ वह आज यहाँ की स्थिति को प्रभावित नहीं कर पाएगी। फिर भी उन्होंने यह उम्मीद नहीं की थी कि किंगेर सात वध कठपुतलियों के स्थान पर चलकर जाएगा। जिसके बाद एक युवक के बाहर निकलते ही उनमें से एक कठपुतली खुल गई। यह युवक कोई और नहीं बल्कि आदित्य का असली शरीर दितियान था। इस नजारे ने सभी दर्शकों को मदहोश कर दिया। क्या ये कठपुतलियाँ मनुष्यों द्वारा नियंत्रित थीं? उस स्थिति में क्या अन्य छह कठपुतलियों में अभी भी अन्य कृषक थे? दितियान की कठपुतली को नियंत्रित करते हुए किंगर ने कठपुतली में प्रवेश किया। बेकार पार्लर के टोटके। मेरे रास्ते से हट जाओ। आज मेरा पिल एम्परर हॉल निश्चित रूप से आदित्य को अपने साथ ले जाएगा। गोली सम्राट आदित्य की तरफ़ चल पड़ा। छोटा बदमाश उस पर भौंकते हुए गुस्से से चिल्लाया, फिर भी पिल सम्राट की एकमात्र प्रतिक्रिया एक ठंडी हँसी थी। उसकी आँखों में एक चमक के साथ गोली सम्राट की हथेली अचानक बाहर निकल आई। तुरंत आदित्य शरीर को अचानक बंद कर दिया गया, गोली सम्राट द्वारा स्थानांतरित कर दिया गया। परी किंगमेई और अन्य दो आरोही अभी भी अपने पद पर बने हुए थे। वे संभवतः गोली सम्राट को आदित्य को दूर ले जाने की अनुमति कैसे दे सकते थे? आप लोग कठपुतलियों की शक्ति को जोड़ने पर भी आपके पास कुल चार लग्न स्तर के कल्टीवेटर हैं। उस अमर विजय तलवारबाजी के बिना क्या आपको लगता है कि आप हम तीनों को रोकने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली हैं? मूर्ख मूर्खों, अगर हम यहाँ युद्ध शुरू करते हैं तो आप हमें कुछ समय के लिए रोक सकते हैं, लेकिन फिर भी हम बिना किसी नुकसान के पीछे हटने में सक्षम होंगे। हालाँकि अगर आदित्य हमारे बीच लड़ाई के दौरान किसी तरह मर जाता है तो यह हमारी गलती नहीं होगी। गोली सम्राट ने ठंडेपन से धमकी दी। हालाँकि इस समय एक तीव्र स्थानिक दबाव हवा में व्याप्त हो गया। कठपुतली किंगर के प्रवेश करने के ऊपर एक अंतरिक्ष प्रकार का नक्षत्र पैदा हुआ था क्योंकि भयानक स्थानिक उतार चढ़ाव ने पूरे अंतरिक्ष को सील कर दिया था। और परी किंगमेई के भ्रम प्रकार के शैडो ग्लैमर तारामंडल के अलावा उनके लिए घेरा तोड़ना इतना आसान नहीं होने वाला है। मेरा नाम दितियान है। इसी दौरान एक कर्कश आवाज़ निकली। दितियान की दिशा में घूरते हुए जून यू और दो अन्य लोगों की भौहें तन गईं। वह उनके द्वारा संरक्षित सात वध कठपुतलियों के केंद्र में खड़ा था। तीनों आरोही सभी दंग रह गए। जो इस समय बोला, वास्तव में यही आदमी था। दी कैन का दी एज्योर सम्राट। अभी डी क्लान न केवल आदित्य को, बल्कि मुझे भी जवाब देता है। मैं जिन जन्मजात तकनीकों को जानता हूँ, आदित्य भी उन्हें जानते हैं। दितियान ने शांति से बात की, जैसा कि उन्होंने जारी रखा, स्वाभाविक रूप से जन्मजात तकनीक आदित्य जानता है, मैं दितियान भी उन्हें जानता हूँ। जून यू, क्या तुम मरना चाहते हो? दितियान ने अपना सिर झुका लिया। जून यू को घूर रहा था। उसका चेहरा एक बिना म्यान की तलवार की तरह था, जो हर चीज़ को भेदने में सक्षम था। जून यू की भौहें तन गईं। उसकी हत्या का इरादा सभी के लिए स्पष्ट था। बोले गए शब्द कुछ ऐसे थे जो आदित्य ने उससे पहले कहे थे। और आज इस आदमी ने वास्तव में एक बार फिर उसे धमकाने की हिम्मत की। राक्षसी देवताओं के मंत्रोच्चारण के साथ प्राचीन इच्छा पूरे आकाश में फैली हुई है। आठ दिशाओं से राक्षसी क्यूई को इकट्ठा करना, तारों भरे आसमान से सूक्ष्म ऊर्जा को निगलना। दीतियान बड़बड़ाया। एक भयानक ऊर्जा के रूप में दुनिया भर में एक अजीब सी धुन गूंजती है, दीतियान पर इकट्ठा होकर शून्य को हिला देती है।
राक्षसी देवत्व बलिदान परिवर्तन। गोली सम्राट कठोर हो गया। वह इस विशेष गुप्त कला से भली भांति परिचित था। इसके बाद उन्होंने व्यक्तिगत रूप से आदित्य को इसका इस्तेमाल करते हुए देखा था। और अभी दीतियान जिस तकनीक का उपयोग कर रहा था, वह कोई और नहीं बल्कि राक्षसी देवत्व बलिदान परिवर्तन था। उन्होंने कहा कि वह उन सभी तकनीकों को जानते हैं जो आदित्य जानते थे। और उसने सिद्ध कर दिया था कि वह राक्षसी देवत्व के बलिदान परिवर्तन को भी जानता था। उस मामले में क्या इसका मतलब यह नहीं था कि वह यह भी जानता था कि अमर विजय स्वॉर्ड प्ले को कैसे अंजाम दिया जाए। यह सोचकर पिल एम्परर हॉल के तीन आरोहियों ने अपने दिल को झकझोर कर रख दिया। उनकी आँखें दितियान पर टिकी थीं, जबकि उनकी आँखों में भयानक तेज चमक रहा था। अगर मैं राक्षसी देवत्व बलिदान परिवर्तन का उपयोग करता हूँ और एक राक्षसी दिव्यता में बदल जाता हूँ तो मैं निश्चित रूप से अमर विजय तलवारबाजी को अंजाम दूँगा। और उस समय शायद आदित्य मर जाएगा, लेकिन जून यू तुम्हें निश्चित रूप से मृत्यु में उसका साथ देना होगा। दितियान की आँखें एक ठंडी रोशनी से चमक उठीं, उनके शब्दों ने जून यू के दिल को हिंसक रूप से झकझोर कर रख दिया क्योंकि उनका चेहरा अविश्वसनीय रूप से भद्दा हो गया था। मुझे विश्वास नहीं होता कि आप उस विशेष तलवार कला को जानते हैं, जून यू विवाद। तुम्हें मारने के बाद मैं ग्रैंड जिया से भाग जाऊँगा। यह संसार कितना विशाल है। मुझे ऐसी बकवास मत बताओ जैसे तुम किसी बड़े के सीधे शिष्य हो। यहाँ तक कि अगर आप शाही पवित्र संप्रदाय के सीधे वंशज हैं तो वे मेरा क्या कर सकते हैं? क्या आप इस पर जुआ खेलना चाहते हैं? दितियान की आवाज का स्वर हिमाच्छादित था। इस समय एक भयानक प्राचीन इच्छा व्याप्त हो गई, जो आकाश में फैली हुई थी। आठ दिशाओं में राक्षसी देवत्व के नक्षत्रों की शक्ति ऐसी थी मानो उन्हें अंतरिक्ष के लॉकडाउन द्वारा अवरुद्ध नहीं किया जा सकता था और सीधे दितियान के शरीर पर उतरते हुए तारों का प्रकाश नीचे भेजा जा सकता था। उससे निकलने वाली राक्षसी ची तेजी से भयानक होती गई। अगर मैं एक राक्षस में बदल जाता हूं तो मैं तब तक आराम नहीं करूँगा जब तक कि मैंने तुम्हें मार नहीं दिया। आपके पास समय की पाँच साँसें बाकी हैं। दितियान ने जून यू को देखा, उसके हर शब्द के कारण जून यू के चेहरे पर अभिव्यक्ति दूसरे से बदसूरत हो गई। हवा में शैतानी ची और भी मोटी हो गई। जैसे ही उनकी शक्ति इकट्ठी हुई, प्राचीन राक्षसी देवताओं से जुड़ गए। एक बार जब मानवता के सार का बलिदान हो जाता है और देवताओं का सार उसके शरीर में भर जाता है तो केवल अमर विजय तलवारबाजी ही इसे नकारने में सक्षम होगी। और अगर उसे एक बार फिर इसका इस्तेमाल करने के लिए मजबूर किया गया तो वह निश्चित रूप से जून यू पर तलवार से वार करेगा। आदित्य को रिहा करो, जून यू दहाड़ा, उसकी अभिव्यक्ति अत्यंत राखीली थी। अन्य दो लग्नों के चेहरे भी देखने में अविश्वसनीय रूप से भद्दे थे। अपने हाथों के इशारे से उन्होंने आदित्य को बाहर निकाल दिया। परी किंगमई की आकृति टिमटिमाती हुई जैसे ही वह उसके पास आई और उसे पकड़ लिया। जब तक दितियान सही मायने में दानव परिवर्तन से नहीं गुजरा और जून यू को मार डाला, तब तक दोनों पक्षों की युद्ध शक्ति बराबर थी। किसी भी तरह से वे गोली सम्राट हॉल के आरोही को जाने से नहीं रोक सके। हालाँकि ऐसा करने की कीमत बहुत अधिक थी। आदित्य गंभीर रूप से घायल हो गया, जबकि दितियान को स्थिति को नियंत्रित करना पड़ा। यह मामला अभी खत्म नहीं हुआ है, जून यू घबरा गया। जैसे ही स्थानिक ऊर्जा समाप्त हुई, उसे जाने की अनुमति दी। महान सौर चेन कबीले के तीन आरोहियों की मृत्यु के साथ आज की खतरनाक स्थिति आखिरकार समाप्त हो गई थी।
हालाँकि इसके परिणामस्वरूप आदित्य गंभीर रूप से घायल हो गया था, लेकिन इस तरह का परिणाम इसके लायक था। गोली सम्राट हॉल के आरोही अंत में चले गए। उनके पास कोई दूसरा सहारा उपलब्ध नहीं था। प्रारंभ में उन्होंने सोचा कि वे आदित्य को बनाए रख सकते हैं, फिर भी उन्होंने दितियान की उपस्थिति का कभी अनुमान नहीं लगाया था। इस व्यक्ति ने वास्तव में आदित्य के साथ कमान साझा की और उसके पास वही अधिकार था। ऐसे में उनके बीच बेहद करीबी रिश्ता होना चाहिए। यहाँ तक कि उनके द्वारा विकसित जन्मजात तकनीकें भी एक ही थीं, एक छाया में और दूसरी प्रकाश में। आदित्य के रॉक में तब्दील होने के बाद ही डितियान ने खुद को परछाई में छुपाने के लिए बहुत सावधानी बरती होगी। दितियान की धमकी का सामना करने पर जून यू और दो अन्य आरोही ने जुआ खेलने की हिम्मत नहीं की। वे केवल छोड़ने का विकल्प चुन सकते थे। आज वह गर्व और गौरव में अपना सिर ऊँचा करके यहाँ आया था, फिर भी उसे अनगिनत धमकियों का सामना करना पड़ा, जिसका अंत उसका अपमान था। हर कोई समझ गया था कि जून यू की हैसियत के साथ कोई रास्ता नहीं था कि वह चीजों को ऐसे ही आराम करने दे। हालाँकि आदित्य और अन्य लोग अस्थायी रूप से खतरे से बच गए, लेकिन जैसा जून यू ने जाने से पहले कहा था, यह मामला थमने का नाम नहीं ले रहा है। हवा में खड़े असंख्य सिलहुटों को देखकर दर्शकों ने सभी के दिलों में आह भर दी। यह सोचना कि भले ही आज आदित्य और उसके साथी जानलेवा खतरे से आमने सामने थे, उन्होंने इसे सुरक्षित रूप से हल कर लिया था। इतना ही नहीं, इसके परिणामस्वरूप ग्रेट सोलर चेन कबीले का विनाश हुआ। इस तरह का अंत पूरे ग्रैंड जिया को आतंकित करने के लिए पर्याप्त था। तलवार के उस एक वार ने, जिसने भाग्य तो बदल दिया, लेकिन आदित्य मूर्छित होकर मूर्छित हो गया, बुरी तरह घायल हो गया। यह अज्ञात था कि उनकी चोटें घातक थीं या नहीं। एक बार आदित्य पिल एम्परर हॉल से अलग होकर एक आदिम महान रॉक में बदल गया था। अब मौलिक महान चट्टान वापस मानव में बदल गया था और विनाश का एक साधन बन गया जिसने महान सौर चेन कबीले को खत्म कर दिया। भीड़ के हृदय अनायास ही कांप रहे थे। यदि आदित्य की मृत्यु न होती तो वह भविष्य में कितना अधिक शक्तिशाली होता। अगर उसके पास दस साल का समय होता तो शायद ग्रैंड जिया में कोई भी उसके खिलाफ खड़े होने में सक्षम नहीं होता। साथ ही वे सात वध कठपुतलियां, वे क्या थीं? वे कहाँ से उत्पन्न हुए हैं? केवल यह देखने के लिए कि अभी सात कठपुतलियों से बाहर निकलने वाले काश्तकार थे। बेदाग दिव्य सौंदर्य किंगेर के अलावा अन्य छह की उपस्थिति ने भीड़ को बुरी तरह चौंका दिया। यह वास्तव में वे थे। तीन साल पहले हेवनली फेट रैंकिंग पर उत्कृष्ट पात्र किन झेंग युनमेंगी, ओयांग कुआंगशेंग, फैन ले, चुमांग और मुफेंग। यहाँ तक कि मुफेंग भी आदित्य को बचाने की लड़ाई में भाग लेते हुए आज यहाँ दिखाई दिए थे। कुआंगशेंग ओयांग पूर्वज के चेहरे पर अभिव्यक्ति थोड़ी सख्त हो गई। ओयंग कुआंगशेंग सात कठपुतलियों में से एक का नियंत्रक था। एक अन्य दिशा में ग्रेट सोलर चेन कबीले के अवशेषों के चेहरे पर राख के भाव थे जब उन्होंने गोली सम्राट हॉल के आरोही को देखा। वे जानते थे कि उनका चेन वंश निश्चित रूप से समाप्त हो गया था। महान सौर चेन कबीले मिस्टिक मून संप्रदाय की नेता झिलमिलाहट के रूप में वह तुरंत हवा के ऊपर उड़ गई। भयानक आर्कटिक अंडरवर्ल्ड तारामंडल ने पूरे अंतरिक्ष को ढक दिया क्योंकि उससे निकलने वाली हत्या का इरादा अतुलनीय रूप से तेज महसूस हुआ, जैसे किसी भी क्षण मारने के लिए तैयार एक तेज भाला। चेन कबीले के शेष विशेषज्ञों ने रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय के नेता को हवा में देखा। उनके चेहरे पीले पड़ गए, उनके चेहरे पर आतंक का मुखौटा था।
चेन फैन में अब वह अहंकार नहीं रहा जो पहले हुआ करता था। वह रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय के नेता को घूरते हुए खाली खड़ा था। उसके दिल में एक अवर्णनीय भावना महसूस हो रही थी। कौन कल्पना कर सकता था कि उनका महान सौर चेन कबीला, जो अभी कुछ समय पहले रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय की तुलना में बहुत अधिक शक्तिशाली था, अब वध किए जाने की प्रतीक्षा कर रहे भेड़ों की तरह थे। क्या यह स्वर्गीय भाग्य है? चेन फैन ने अपना सिर झुकाया, आसमान की ओर देखते हुए वह बुदबुदाया। मिस्टिक मून संप्रदाय के नेता ने अपने हाथों को लहराया क्योंकि अनगिनत अंडरवर्ल्ड भाले दिखाई दिए, जो चेन कबीले के शेष सदस्यों पर बरस रहे थे। महान सौर चेन कबीले ने जो बोया था, उसे काट लिया था। क्या स्वर्गीय भाग्य? आदित्य के अन्य रूप दितियान ने उस क्षण में राक्षसी दिव्यता बलिदान परिवर्तन को रोक दिया जब जून यू ने हार मान ली। अभी वह मिस्टिक मून संप्रदाय के नेता के पास दिखाई दिया। चेन फैन को घूरते हुए उसने ठंडेपन से कहा, उस समय जब चेन कबीले शक्तिशाली थे तो आपके कबीले के सदस्य निर्दयी और क्रूर थे, अपमानित करने के लिए इस तरह के तरीकों का इस्तेमाल करते थे। मिस्टिक मून संप्रदाय के वरिष्ठ यह सोचते हुए कि कोई भी कभी भी आपके चेन कबीले से निपट नहीं सकता है। यदि उसके लिए नहीं तो चेन कबीला आज इस स्थिति में कैसे हो सकता है? यदि यह चेन कबीले की दमनकारिता के कारण नहीं था तो आदित्य अपनी सेना का नेतृत्व कैसे कर सकता था और उसके पास अमर विजय तलवार चलाने का कारण कैसे होगा? चेन फैन दुख में लौट रहा था। कुछ समय पहले वह लोगों के इस समूह को हे दृष्टि से देख रहा था। उस समय उनका चेन कबीला कितना शक्तिशाली था। वे नतीजों के डर के बिना जो चाहे कर सकते थे। लेकिन यह सोचने के लिए कि अब बदला इतनी तेजी से आया। मैं उसे अपने हाथों से मारना चाहता हूँ, एक ठंडी आवाज सुनाई दी। बाई किंग के प्रकट होते ही आदित्य ने अपना सिर घुमा लिया। मिस्टिक मून संप्रदाय में बाई किंग सबसे दिल टूटने वाली व्यक्ति थीं, क्योंकि जिन लोगों को चेन कबीले ने मौत के घाट उतार दिया, उनके सम्मानित गुरु जो उनके लिए एक मां की तरह थे, उनका हिस्सा थे। अभी चेन फैन को घूरते हुए उसके अंदर से एक बेहद ठंडा और भयानक हत्या का इरादा निकला। अच्छा, चेन फैन पर भी एक पवित्र शाही पदक होना चाहिए। उनकी मृत्यु के बाद पदक तुम्हारा होगा, बाई किंग रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय के नेता ने कहा। जिसके बाद चेन फैन के शरीर में एक उन्मत्त अंडरवर्ल्ड ऊर्जा के रूप में उसकी हथेली हवा में धकेल दी गई, जिससे वह ताजा खून उगलने के कारण तड़प कर कराहने लगा। मैं इस तरह मरने के लिए तैयार नहीं हूं, चेन फैन ने अपना सिर झुकाया और दिल की आवाज निकाली। फिर भी बाई किंग के चारों ओर शैतान की ताकत बढ़ गई क्योंकि उसके हाथों में एक शैतान तलवार दिखाई दी। वर्तमान में हवा में व्याप्त शैतानी शक्ति की मात्रा से पूरा आकाश काला हो गया। चेन फैन की ओर बढ़ते हुए उसकी आंखों के किनारे लाल थे। मास्टर, आपका शिष्य बेकार है, जिससे आपकी मृत्यु हुई है। अब मैं केवल इस आदमी को व्यक्तिगत रूप से मार कर ही तुमसे बदला ले सकता हूं। जैसे ही उसकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, भारी मात्रा में शैतान बाई किंग के शैतान कृपाण में घुस गया, क्योंकि यह दुनिया को हिला देने वाली ताकत से टूट गया था।
दौड़ना हवा के नीचे चेन कबीले के अन्य सदस्य सभी दिशाओं में भाग गए। दूर से आए वे दर्शक पहले ही जान गए थे कि इस दृश्य को देखकर चेन कबीले का अंत हो गया था। इस लड़ाई के बाद ग्रैंड जिया की 35 पारलौकिक शक्तियाँ एक बार फिर से कम हो जाएँगी। केवल चौंतीस रह गए। The great solar Chen clan और नाइन मिस्टिकल पैलेस आदित्य की वजह से पूरी तरह से खत्म हो गए थे। आदित्य बाई किंग द्वारा चेन फ़ैन को मारने के बाद उसने शैतानी ताकत को पीछे हटा लिया और परी किंगमेई की ओर तेज़ी से दौड़ी। अभी आदित्य अभी भी बेहोश था और जो उसे ले जा रहा था वह वास्तव में एक परम सुंदरी थी, जिसका रूप और व्यवहार मो किंगचेन की तुलना में जरा सा भी कम नहीं हुआ। किंगर बाई किंग को भागते हुए देखकर अपना सिर उठा लिया और हल्के से अपने सामान्य बर्फठंडे चेहरे से बोली, चिंता मत करो, मैं उसे मरने नहीं दूँगी। धन्यवाद, बाई किंग ने किंगेर से बात की, उसकी चिंतित अभिव्यक्ति ने किंगेर की पलकें झपकाईं, लेकिन किंगेर ने जवाब में कुछ और नहीं कहा। मुझे देखने दो, जैसे ही ओल्ड मैन तियानजी प्रकट हुए, एक आवाज़ आई। ग्रैंड जिया के इस दानव सितारे ने कुछ वर्षों की एक छोटी सी अवधि का उपयोग करके वह हासिल किया जो उसने किया था, ग्रैंड जिया की नियति में बदलाव की शुरुआत। किंग ने ठंडेपन से बूढ़े आदमी तियानजी की ओर देखा, आदित्य अभी भी उसे कसकर गले लगा रहा था, उसकी पकड़ ढीली करने का कोई इरादा नहीं था। बूढ़ा तियानजी अपने चेहरे पर एक कड़वी मुस्कान लिए बिना नहीं रह सका। इस युवती की निश्चित रूप से एक असाधारण पृष्ठभूमि थी, महिलाओं के साथ आदित्य की किस्मत वास्तव में खराब नहीं थी। यह सोचने के लिए कि उनकी सुरक्षा के बारे में चिंतित कई उत्कृष्ट सुंदरियाँ होंगी। उसके शरीर में ऊर्जा पूरी तरह से समाप्त हो गई है, यहाँ तक कि सूक्ष्म ऊर्जा की थोड़ी सी मात्रा भी समाप्त हो गई है। अब जबकि वह बेहोश है, उसके पास नक्षत्रों से सूक्ष्म ऊर्जा को अवशोषित करने का कोई तरीका नहीं है। इससे पहले कि उसे ठीक होने का अवसर मिले, उसे मदद करने के लिए कीमती दवाओं की आवश्यकता होगी। बूढ़े आदमी तियानजी ने सीधे चेहरे से कहा। पहले तो वह भी उस अमर पराजय तलवारबाजी के पराक्रम से दंग रह गया था। वह अकेला रुख बहुत अधिक प्रबल था, लेकिन साथ ही यह बहुत खतरनाक भी था। उसने इस तरह का परिदृश्य कभी नहीं देखा था, जहाँ स्वर्गीय डिपर सॉवरेन के शरीर के भीतर की संपूर्ण ऊर्जा इतनी पूरी तरह से छीन ली जाएगी। इसके अलावा, आदित्य के पास केवल सूक्ष्म ऊर्जा की मात्रा ही उस तलवार के प्रहार को शुरू करने के लिए पर्याप्त नहीं होनी चाहिए। उसके वंश की शक्ति के साथ साथ उसकी जीवन शक्ति भी समाप्त हो गई थी। परी किंगमेई ने सिर हिलाया, हम ध्यान देंगे। किंगमेई, उस साल लड़ाई को काफ़ी समय हो चुका है। आपको अपने दिल में नफरत को छोड़ देना चाहिए और बदला लेने के लिए जुनूनी होना बंद कर देना चाहिए। इससे तुम्हारा कोई भला नहीं होगा। बूढ़े आदमी तियानजी ने मना लिया, उसकी निगाहें परी किंगमेई पर जा रही थीं। मुझे पता है, परी किंगमेई ने सिर हिलाया और धीरे से जवाब दिया। बूढ़े आदमी तियानजी ने और कुछ नहीं कहा। आदरणीय स्वर्ग संप्रदाय ने अति प्राचीन काल से कभी भी बाहरी आयोजनों में भाग नहीं लिया था। कोई नहीं जानता था कि वे कितने मज़बूत थे। वे केवल इतना जानते थे कि ग्रैंड जिया को हिला देने वाली हलचल की लहरों के बावजूद आदरणीय स्वर्ग संप्रदाय की स्थिति और स्थिति कभी भी थोड़ी सी भी नहीं डगमगाई थी।
इस समय ओयांग पूर्वज का सिलहूट यहाँ दिखाई दिया। किंगमेई डी तियान, साथ ही कुआंगशेंग। आज मामला मेरे नियंत्रण से बाहर था, ऐसा नहीं है कि मैं यूँ ही गठबंधन से बाहर निकलना चाहता था। चूँकि मेरे ओयुयांग कबीले ने ग्रैंड जिया में अपनी जड़ें जमाने का फैसला किया है, इसलिए हम उन लोगों को नाराज़ नहीं कर सकते। मुझे पता है, आपको हमें कुछ भी समझाने की ज़रूरत नहीं है। परी किंगमेई की अलग आवाज़ सुनाई दी। रहस्यवादी चंद्र संप्रदाय के आरोही भी अपनी बात कहते हुए घूर रहे थे, यह सही है। ओयंग एरिस्टोक्रेट क्लैन की अपनी स्थिति पर विचार करना है, हम इस पर बहुत स्पष्ट हैं। हालाँकि मुझे आशा है कि यद्यपि नौ परम कलाओं में से दो आपको पहले ही प्रदान की जा चुकी हैं, आप स्वयं और आपके कबीले के सदस्य उन पर खेती न करें। यह तो अच्छा नहीं होगा कि बिना पैसे लिए दूसरों की चीज़ें मुफ़्त में ले ली जाएँ। मिस्टिक मून संप्रदाय के नेता की आवाज़ में प्रतिशोध की आवाज़ गाढ़ी थी। हालाँकि आज लड़ाई के बाद धूल जम चुकी है, लेकिन पहले जिस भारी खतरे का उन्होंने सामना किया था, वह अभी भी सभी के मन में ताज़ा था। यदि यह आदित्य की अमर विजय तलवारबाजी के लिए नहीं होता तो चेन पूर्वज का पतन नहीं होता। अंत में जो शक्ति पूरी तरह से नष्ट हो जाएगी, वह निश्चित रूप से रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय के साथ साथ आदित्य और उनकी सेना भी होगी। ओयंग एरिस्टोक्रेट क्लैन और जियांग क्लैन ने आखिरी समय में गठबंधन से बाहर निकलने का फैसला किया। उनके निर्णय ने लगभग उनमें से बाकी लोगों की मृत्यु का कारण बना दिया था। हालाँकि ओयांग पूर्वज के अपने विचार थे, पूरे ओयांग कबीले के भविष्य के बारे में सोचने की ज़रूरत थी। रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय के नेता के लिए यह असंभव था कि वह बिल्कुल भी क्रोध महसूस न करे। चूँकि आपकी अपनी चिंताएँ थीं, इसलिए मैं आपको उनके लिए दोष नहीं दूँगा। लेकिन ओयंग एरिस्टोक्रेट कबीले को इससे पहले ही भुगतान के रूप में परम कला प्राप्त हो चुकी थी, फिर भी उन्होंने अंतिम समय में वापस लेने का विकल्प चुना, मुफ़्त में लाभ प्राप्त किया। यह सही है, यही मैं भी कहना चाहता था, परी किंगमेई ने कहा। ओयांग पूर्वज ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने ओयांग कुआंगशेंग की ओर टकटकी लगाकर पूछा, यह कठपुतली, यह कहाँ से उत्पन्न हुई है? मेरा कोई आइटम नहीं। ओयंग कुआंगशेंग ने तड़क भड़क वाले जवाब दिए, उनके लहजे से ओयंग पूर्वज को बहुत असंतोष हुआ। परी किंगमेई और रहस्यवादी चंद्र संप्रदाय के नेता का नाराज़ होना सामान्य बात थी। लेकिन ओयांग कुआंगशेंग अपने कबीले का एक कनिष्ठ था। उसे अपने पक्ष में खड़ा होना चाहिए और अपने जूतों में सोचना चाहिए, यह विचार करते हुए कि उनके कार्यों का उनके ओयंग एरिस्टोक्रेट क्लैन के भविष्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा। उसे नाराज़ होने का क्या अधिकार था? कुआंगशेंग, आप पूर्वज से इस तरह कैसे बात कर सकते हैं? ओयांग अरिस्टोक्रेट कबीले के कबीले के नेता को बर्खास्त कर दिया गया। कबीले के स्वामी, अब से मैं ग्रैंड जिया को खुद को संयमित करने के लिए छोड़ दूँगा। मैं हमारे ओयांग अरिस्टोक्रेट कबीले के किसी भी मामले से परेशान नहीं होऊँगा, ओयांग कुआंगशेंग ने अपनी आँखों में फौलादी चमक के साथ कहा। ओयंग कबीले के कबीले के स्वामी ने कहा, बकवास। क्या आपको लगता है कि ये मामले वास्तव में समाप्त हो चुके हैं?
जून यू कभी हार नहीं मानेगा, वह निश्चित रूप से बदला लेगा। मैं तुम्हारे रवैये से संबंधित मामले को भूल सकता हूँ, बस हमारे साथ वापस आओ और जल्दी से जियांगटिंग के साथ अपनी शादी तय कर लो। मेरे पास चलने का अपना रास्ता है। इसका कबीले से कोई लेना देना नहीं है। ओयांग कुआंगशेंग की आँखों में संकल्प की चमक आ गई। शादी के मामलों के बारे में अगर टिंगर ग्रैंड जिया से खुद को संयमित करने के लिए मेरे पीछे आने को तैयार है तो मैं निश्चित रूप से उसे एक उपयुक्त स्पष्टीकरण दूँगा। अगर वह अनिच्छुक है और इसके बजाय जियांग कबीले में रहने का विकल्प चुनती है तो मैं उसे दोष नहीं दूँगी। भविष्य में जब मैं वापस लौटूँगा, अगर वह अभी भी मेरे साथ रहने को तैयार है तो मैं उससे शादी कर लूँगा और आधिकारिक तौर पर उसे अपनी महिला बना लूँगा। आप ओयंग कबीले के स्वामी इतने गुस्से में थे कि वे बोल नहीं सकते थे, केवल ओयंग पूर्वज को अपने हाथों को लहराते और हस्तक्षेप करते हुए देखने के लिए उसे जाने दो, उसे वह करने की अनुमति दें जो वह चाहता है। हम ओयंग कबीले के कबीले के स्वामी ने ठंड से सांस ली, उनका चेहरा भद्दा था। ओयंग कुआंगशेंग कबीले द्वारा बहुत खराब कर दिया गया था और तेज़ी से अनुशासनहीन और नियंत्रण से बाहर हो रहा था। यह अस्वीकार्य था, उसने अपने बड़ों की आँखों में भी नहीं डाला। है बूढ़े आदमी तियानजी की आँखें खुशी से चमक उठीं। ग्रैंडजिया के प्राचीन साम्राज्य की दिशा में अपनी निगाहें घुमाने से पहले उसने अपनी टकटकी युनमेंगी और अन्य लोगों की ओर घुमाई और धीमी आवाज़ में कहा, मुझे बताओ, क्या ग्रैंडजिया का शाही मकबरा दिखाई दिया है? रॉयल मकबरा। जैसे ही बूढ़े आदमी तियानजी की आवाज़ फीकी पड़ी, इलाके में सन्नाटा पसर गया और सभी के दिल धड़क उठे। शाही मकबरा दिखाई दिया है। ग्रैंडजिया में शाही मकबरे के बारे में केवल किंवदंतियों में सुना गया था। जब से प्राचीन साम्राज्य को नष्ट किया गया था, तब से पूरे ग्रैंडजिया को एकजुट करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली बल नहीं रह गया था। रॉयल मकबरे को स्वाभाविक रूप से ग्रैंडजिया के पिछले सम्राटों की कब्र के रूप में जाना जाता है। हालाँकि तीन हज़ार साल पहले भी प्राचीन साम्राज्य के नष्ट होने से पहले शाही मकबरे के रहस्यों को कोई नहीं जानता था। यह केवल किंवदंतियों में उल्लिखित स्थान था, वे इसके अस्तित्व के बारे में जानते थे, फिर भी वे नहीं जानते थे कि यह कहाँ है। केवल शाही वंश के वंशज ही इसके स्थान के बारे में गुप्त होंगे। और आज बूढ़े आदमी तियानजी ने वास्तव में पूछा था कि क्या शाही मकबरा प्रकट हो गया है। उसने पहले ही कुछ अनुमान लगा लिया होगा। ओयुआंग पूर्वज और अन्य सभी की आँखें तेज रोशनी से चमक उठीं, क्योंकि वे ओल्ड मैन तियानजी की तरह उसी दिशा में घूर रहे थे, ग्रैंड जिया के प्राचीन साम्राज्य की दिशा में। ओयंग कुआंगशेंग और उनके दोस्तों ने सात कत्लेआम कठपुतलियों को नियंत्रित किया जो एक आरोही की शक्तियों को प्रकट कर सकते थे। इतनी शक्तिशाली कठपुतलियाँ कहाँ से उत्पन्न हुई? क्या वे शाही मकबरे से थे? इन सात कठपुतली अभिभावकों को पांचवीं रैंक की कठपुतली होना चाहिए। और यदि सभी नियंत्रक आकाशीय घटना क्षेत्र में थे, जब सात एक में संयुक्त होते हैं तो बिजली उत्पादन निश्चित रूप से अज्ञात संख्या में बढ़ जाएगा। हालाँकि आवश्यकता यह थी कि सभी सातों को एक दिल का होना था। तभी वे इन सेवन स्लॉटर पपेट्स का इस्तेमाल कर पाएँगे। इस तरह की आवश्यकता को पूरा करना थोड़ा कठिन हो सकता है। ओल्ड मैन तियानजी ने दी तियान और अन्य छह पर एक नज़र डाली। ये सात वास्तव में एक के रूप में सात दिलों के दायरे को पूरा कर सकते हैं। आदित्य के साथ उनकी दोस्ती से बंधे हुए हैं।
बस। एक तेज हवा का झोंका आया, ओयांग पूर्वज का सिलहूट झिलमिला उठा, जैसे ही उसने पुकारा, ओयांग कबीले के सदस्य, मेरे साथ आओ। जैसे ही उसकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, ओयांग अरिस्टोक्रेट कबीले के अन्य सदस्य उसके पीछे पीछे ग्रैंडजिया के प्राचीन साम्राज्य की ओर भागते हुए चले गए। बूढ़े आदमी तियानजी ने केवल अपना सिर हल्के से हिलाया। यू मेंगी ने शांति से ओयुयांग कबीले के प्रस्थान करने वाले सिलहुटों को देखा, जब उसने कहा, ओयुयांग पूर्वज वास्तव में एक चालाक व्यक्ति है, जैसा कि एक पुराने राक्षस से उम्मीद की जाती है, जो एक हजार से अधिक वर्षों तक जीवित रहा है। हालांकि लोगों के लिए शाही मकबरे में आकस्मिक रूप से प्रवेश करना इतना आसान कैसे हो सकता है? जो उद्यम करते हैं उनके लिए केवल दस परसेंट जीवित रहने की दर है। बहुत सारे अज्ञात कारक हैं। जिनके पास बड़े भाग्य हैं वे जीवित रहेंगे, लेकिन जिनके पास कोई नहीं है वे नष्ट हो जाएंगे। बूढ़े आदमी तियानजी ने युन मेंगी को देखकर मुस्कुराया, प्राचीन ग्रैंड जिया के वंशज आगे बढ़ रहे हैं, मुझे यकीन है कि जीवित रहने की दर पूरी तरह से अलग होगी। यह अधिक सटीक रूप से यह एक सौ परसेंट जीवित रहने की दर होनी चाहिए, है ना? युन मेंगी ने अपने दिल में आहें भरते हुए बेहोश आदित्य पर एक नजर डाली। अफसोस की बात है कि ऐसा लग रहा था कि आदित्य का शाही मकबरे से कोई लेना देना नहीं था। आज उनके पास ग्रैंड जिया के शाही मकबरे में प्रवेश करने का एकमात्र मौका था। आज के बाद विभिन्न पराकाष्ठाएं निश्चित रूप से अपने विशेषज्ञों को प्रवेश द्वार पर पहरेदारी करने और छिपे रहस्यों का पता लगाने के लिए भेजेंगी। उस समय यदि वे प्रवेश करना चाहें तो भी असंभव होगा। चलो चलते हैं, हमें समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। यून मेंगी के गायब होते ही उनका सिलहूट टिमटिमा गया, जबकि ओयांग कुआंगशेंग और बाकी लोगों ने उनके कार्यों को प्रतिबिंबित किया। आदित्य अन्य स्वयं दीतियान स्वाभाविक रूप से इसमें शामिल होने में कोई हिचकिचाहट नहीं दिखाते थे। हालांकि उनका एक शरीर एक बेहद खतरनाक स्थान में प्रवेश करेगा, फिर भी उनके पास बाहर एक और शरीर था। उनके दो सच्चे शरीरों ने समान विचारों और अनुभवों को साझा किया। शाही मकबरे में प्रवेश करने के साथ इससे प्राप्त होने वाले लाभ स्वाभाविक रूप से दो सच्चे स्वयं के बीच साझा किए जाएंगे। यह महान निर्वाण कला द्वारा प्रदान किया गया स्वर्ग विरोधी लाभ था। महान निर्वाण अमर कला ने एक कृषक को दो सच्चे स्वयं रखने की अनुमति दी। अलग अलग जनादेश की खेती करते हुए प्रत्येक व्यक्ति एक अलग रास्ते पर चल सकता है, लेकिन इस प्रक्रिया में प्रत्येक स्वयं द्वारा समझे गए अनुभवों और अंतर्दृष्टि को दोनों के बीच साझा किया जाएगा। बाई किंग, हमारे साथ भी आओ। बाई किंग से बात करते ही डितियान ने अपना सिर घुमा लिया। हाँ बाई किंग, उनके साथ जाओ। मिस्टिक मून संप्रदाय के नेता ने बाई किंग को अपनी सहमति देते हुए देखा। बाई किंग ने अचेत आदित्य की तरफ देखा और उसके चेहरे पर चिंता झलक रही थी, तभी किंगर उसे आश्वस्त कर रही थी। चिंता मत करो, मैं उसका ख्याल रखूंगा। धन्यवाद, बाई किंग ने धीरे से धन्यवाद कहा। जिसके बाद उसकी छाया झिलमिला उठी और वह आदित्य के बाकी साथियों के साथ प्राचीन साम्राज्य की ओर चल पड़ी। इस समय जिनको के महान सौर चेन कबीले को पहले ही नष्ट कर दिया गया था। फेरी किंगमेई और मिस्टिक मून हॉल के नेता एक साथ खड़े हो गए जब नेता ने कहा, आज की लड़ाई भाग्य से जीती गई। हालांकि मुझे लगता है कि अब से ग्रैंड जिया में हमारे संप्रदायों को शायद कई खतरों का सामना करना पड़ेगा। हुआ क्लान, पिल एम्परर हॉल और वैन क्लान जैसी उत्कृष्ट शक्तियां निश्चित रूप से हमें नहीं बख्शेंगी। आदित्य ने तुरंत अपना संप्रदाय स्थापित करने की योजना नहीं बनाई थी।
यही कारण था कि एज्योर गुट के उनके अनुयायी और सेलेस्टियल लेक पैलेस के मेरे अनुयायी सभी नकाबपोश हैं। कोई उनकी पहचान नहीं बता सकता और वे कभी भी भीड़ में पिघल सकते थे। यह देखते हुए कि ग्रैंडजिया कितना विशाल है, मुझे संदेह है कि कोई भी उन्हें ढूंढ सकता है यदि वे नहीं मिलना चाहते हैं। परी किंगमेई ने कहा, हालाँकि गोली सम्राट हॉल निश्चित रूप से समय बर्बाद नहीं करेगा। वे निश्चित रूप से परी किंगमेई और आदित्य जैसे प्रमुख पात्रों को लक्षित करेंगे। हालाँकि जैसा आपने कहा, रहस्यवादी चंद्र संप्रदाय अब से अत्यधिक खतरे में हो सकता है, परी किंगमेई ने धीमी आवाज़ में जोड़ा। मिस्टिक मून संप्रदाय के नेता ने सिर हिलाया, हमारा संप्रदाय आत्मा महाद्वीप में स्थित है और इसमें कोई संदेह नहीं है कि आज के बाद हम निश्चित रूप से तीरों की भीड़ का लक्ष्य बन जाएँगे। किंगमेई, मैंने आपके जैसा बनने का फैसला किया, अपने रहस्यवादी चंद्र संप्रदाय को ग्रैंड जिया में घूमने की अनुमति देते हुए, हमारी पहचान छिपाते हुए। हम दोनों एक गठबंधन कैसे बना सकते हैं? यह स्वाभाविक रूप से सर्वश्रेष्ठ के लिए होगा। परी किंगमेई के चेहरे पर मुस्कान आ गई। यह बल केवल आदित्य को जवाब देता है, जबकि आपके संप्रदाय के लिए यह देखते हुए कि आदित्य और बाई किंग के बीच कितना गहरा रिश्ता है, मुझे कुछ और कहने की आवश्यकता नहीं है। वास्तव में इन दोनों शक्तियों के विलय का अवसर भी हो सकता है। परी किंगमेई के शब्दों को सुनकर रहस्यवादी चंद्र संप्रदाय के नेता को भी भीतर का कारण समझ में आ गया। उसके चेहरे पर एक दुर्लभ मुस्कान भी दिखाई दी, जैसा कि उसने कहा, या हो सकता है भविष्य में पूरे ग्रैंडजिया में केवल एक ही शक्ति होगी। यह सुनते ही परी किंगमेई की आँखों में तेज चमक आ गई। ऐसा नहीं था कि उसने कभी इस बारे में सोचा नहीं था, लेकिन जिस भविष्य की वे बात कर रहे हैं वह अभी बहुत दूर है। जिनको के महान सौर चेन वंश, इस प्राचीन परिवार ने एक अत्यंत विशाल क्षेत्र पर कब्जा कर लिया था। ग्रैंडजिया के शिखर पर कुछ हजार वर्षों तक खड़े रहने के बाद यह अब तक मौजूद सबसे मजबूत पारलौकिक शक्तियों में से एक थी। अनगिनत लोग थे जो ग्रेट सोलर चेन कबीले में शामिल होना चाहते थे। हालाँकि इस समय कई आकृतियों की निगाहें चेन कबीले की दिशा में निर्देशित थीं। केवल यह देखने के लिए कि हवा के बीच में एक काले वस्त्र वाली नानी वहां खड़ी देखी जा सकती थी, जिसके पास से एक अतुलनीय तेज हत्या का इरादा था। उसके चारों ओर रहस्यवादी चंद्र संप्रदाय के विशेषज्ञों को देखा जा सकता था। चेन कबीले के अवशेष पहले ही खबर सुन चुके थे और भाग रहे थे। चेन कबीले ने जो संपत्ति जमा की थी वह अब दूसरों की लूट बन गई थी। एक प्रभावशाली कुल एक ही दिन में नष्ट हो गया। कितना दुखद, कितना शोचनीय है। आसपास की भीड़ उनके दिलों में आहें भर रही थी। उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि हेवनली फेट रैंकिंग का दिन वास्तव में ग्रेट सोलर चेन कबीले के निधन का दिन होगा। शक्तिशाली राजसी चेन कबीले, वे कितने गौरवशाली थे। वहां से आए सभी लोगों ने शानदार उपस्थिति दर्ज की, शानदार वस्त्र पहने और शक्तिशाली हथियारों से लैस। अभी तक ग्रैंड जिया के इतिहास में वे हवा के झोंके के साथ फीके पड़ गए। जितने वाले राजा बन जाते हैं, हारने वाले सब बदनाम हो जाते हैं। अनादिकाल से ऐसा ही होता आया है। चौतरफा युद्ध इतना सरल कैसे हो सकता है? एक भी गलत कदम पूरी तरह से विनाश के बराबर है।
एक और व्यक्ति ने आह भरी। पूरे ग्रैंडजिया में एक शक्ति आसानी से दूसरे के साथ पूरी तरह से युद्ध छेड़ने के लिए तैयार नहीं होगी। एक बार युद्ध की घोषणा हो जाने के बाद कोई भी पक्ष तब तक विश्राम नहीं करेगा जब तक कि एक पक्ष का पूरी तरह से सफाया नहीं हो जाता। वे भविष्य की परेशानी के स्रोतों को अनियंत्रित नहीं छोड़ेंगे। इसलिए इससे पहले महान सौर चेन कबीला रहस्यवादी चंद्रमा संप्रदाय के लिए बेहद निर्मम और निर्दयी था। इस तथ्य के अलावा और कोई कारण नहीं था कि उनके बीच एक चौतरफा युद्ध शुरू हो चुका था। फिर भी ग्रेट सोलर चेन कबीले ने कभी भी उनके विजेता नहीं होने की उम्मीद नहीं की थी। चेन कबीले से बहुत दूर स्थित एक सराय में ड्रैगन वस्त्रों में एक सिलहूट पहने हुए चेन कबीले की दिशा में चकित हो गया। उसकी आँखें अतुलनीय रूप से तेज थीं और क्रोध की एक ठंडी ठंडक भी उत्सर्जित कर रही थी। इस आदमी की आँखों के भीतर एक भयानक ज्वाला टिमटिमा रही थी। वह चेन कबीले के उन अवशेषों में से एक था जो सौभाग्य से समय रहते बच गए थे। उसने अपनी हथेली खोली, अपना सिर नीचे किया और नीचे की ओर देखा। उसके हाथ में एक रहस्यमय प्राचीन पदक था। वह कोई और नहीं बल्कि एक पवित्र शाही पदक था। हर सौ साल में ग्रेट सोलर चेन कबीले में केवल तीन ही होंगे। एक पदक चेन फैन को दिया गया, दूसरा चेन वांग को दिया गया। वे दोनों पहले ही गिर चुके थे, उनके पदक दूसरों ने छीन लिए। उनके लिए वह तीसरे पदक के धारक थे। उसके सौ साल पहले पदक धारकों के लिए गोली सम्राट हॉल जून यू से सबसे कम उम्र के आरोही के अलावा कोई भी वापस नहीं लौटा। हो सकता है वे गिर गए हों, या हो सकता है कि उन्हें बाहर निकाल दिया गया हो और उनके पास अपने कुलों में लौटने के लिए चेहरा न हो। अभी ग्रैंड जिया में नौ में से केवल सात ग्रैंड कबीले रह गए हैं। हर सौ साल में इन भव्य कुलों को तीन पवित्र शाही पदक प्राप्त होते थे, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि यदि आपको एक प्रदान किया जाता है तो आप निश्चित रूप से एक उत्कृष्ट चरित्र होंगे। वहाँ की दुनिया बहुत विशाल थी, वहाँ कई दानव स्तर की प्रतिभाएँ थीं। और स्वयं को संयमित करने के लिए जीवन और मृत्यु के संघर्षों के बीच पवित्र शाही पदकों के धारकों के बीच मृत्यु दर का अधिक होना असामान्य नहीं था। हालाँकि प्रत्येक पदक आशा के एक टुकड़े का प्रतिनिधित्व करता है। सात ग्रैंड कुलों में कई आरोही थे, जो अपने छोटे दिनों में पवित्र शाही पदक के धारक थे जो बच गए और अपने संबंधित कुलों के नेता बनने के लिए वापस आ गए। अपनी उंगलियों को बंद करते हुए इस आदमी ने प्राचीन पदक को कसकर पकड़ लिया, जबकि उसकी आँखों में तेज और भी तीव्र हो गया। इसके बाद वह खड़ा हुआ और सराय से चला गया, अपनी यात्रा जारी रखते हुए एक निश्चित दिशा में यात्रा करता रहा। इस समय प्राचीन साम्राज्य की स्थिति चेन कबीले की स्थिति के बिल्कुल विपरीत थी। चेन कबीले के पास का वातावरण उजाड़ और अंधकारमय था, लेकिन प्राचीन साम्राज्य में मनुष्यों का समुद्र था। यह समाचार बहुत तेजी से प्रसारित हुआ और विभिन्न पारलौकिक शक्तियों के सभी शक्तिशाली पात्र जो पहले से ही जिनकों में थे, वर्तमान में प्राचीन साम्राज्य में थे। अनगिनत छायाचित्र प्राचीन साम्राज्य में एकत्र हुए, उनकी आँखें केंद्र में एक ही स्थान पर प्रशिक्षित थीं। वहाँ पर जमीन का पूरा टुकड़ा धंस गया था, जिससे एक विशाल गड्ढा बन गया था जो भीतर छिपे एक राजसी दृश्य को प्रकट करता था। किंवदंतियों ने कहा कि इन भूमिगत महलों को दूसरे नाम से जाना जाता था। प्राचीन साम्राज्य का मकबरा, जहाँ सभी शाही सम्राटों को दफनाया गया था। शाही मकबरे के प्रवेश द्वार पर सिंदूरी पक्षी के विशाल कुलदेवता का पहरा था।
सिंदूरी चिड़िया की बड़ी खुली चोंच शाही मकबरे का प्रवेश द्वार थी, फिर भी किसी ने लापरवाही से भीतर कदम रखने की हिम्मत नहीं की। चूँकि यह स्थान प्राचीन ग्रैंड जिया का शाही मकबरा था, यह बिना कहे चला जाता है कि घुसपैठियों को उन लोगों की शांति भंग करने से रोकने के लिए जाल बिछाए जाएँगे जो भीतर रहते हैं। खतरे निश्चित रूप से हर जगह मौजूद थे, जिन लोगों ने जोखिम उठाया उनके बचने की संभावना केवल दस परसेंट थी। ओयांग अरिस्टोक्रेट कबीले, जियांग कबीले, शी कबीले और आदरणीय स्वर्ग संप्रदाय के विशेषज्ञ सभी आ चुके हैं। कितना तेज है। शाही मकबरे के प्रवेश द्वार से पहले वहाँ पहले से ही आकृतियों की एक पंक्ति खड़ी देखी जा सकती थी। वे सभी ग्रैंड जिया की विभिन्न पारलौकिक शक्तियों से थे। हवा के बीच में इस जगह पर कुल सात से आठ लोगों के रूप में एक प्रचंड हवा चली। इन सभी लोगों के पास कठपुतलियां थीं और वे सभी अत्यंत युवा थे। स्वाभाविक रूप से ये लोग कोई और नहीं बल्कि डितियान और उनके साथी थे। कठपुतलियों में प्रवेश करने पर वे सेना में शामिल हो सकते हैं और एक दिव्य घटना आरोही को टक्कर दे सकते हैं। इससे पहले आदरणीय स्वर्ग के संप्रदाय में ये वे ही थे जिन्होंने चेन कबीले और जून यू के कबीले के स्वामी के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। यह स्पष्ट था कि वे बहुत शक्तिशाली थे। केंद्र में वह आदमी डितियान है। यह वह और आदित्य थे जो एजियोर गुट की कमान संभालते थे। वह आदित्य के समान जन्मजात तकनीकों को विकसित करता है और ऐसा लगता है कि वह राक्षसी दिव्यता बलिदान परिवर्तन को भी जानता है। बेशक यह उनकी धमकी के कारण भी था कि पिल एम्परर हॉल के आरोही ने आखिरकार छोड़ने का फैसला किया। पहली बार दिखाई देने पर इतना हंगामा करते हुए वह आदित्य की तरह एक और दानवस्तर की प्रतिभा है। भीड़ के दिलों ने प्रशंसा में आह भरी। हेवनली फेट रैंकिंग के शीर्ष रैंक वाले आदित्य ने चेन के पूर्वज को एक ही तलवार से मार डाला। एक बार फिर उन्होंने ग्रैंड जिया में इतिहास का एक नया पृष्ठ खोला। वह बहुत भयानक है। भीड़ की चर्चा बदस्तूर जारी रही। चेन वंश गोली सम्राट हॉल के समान ही था, दोनों ने आदित्य को नाराज कर दिया था। परंतु इसका परिणाम क्या हुआ? गोली सम्राट हॉल अलग हो गया, जबकि चेन कबीले को और भी अधिक नुकसान हुआ, उनके पूरे कबीले का सत्यानाश हो गया। यह ऐसा था मानो किसी को इस आदमी को कभी भी उत्तेजित नहीं करना चाहिए, अन्यथा वे उसके क्रोध का सामना करेंगे। शाही मकबरे के बाहर विशेषज्ञों का एक समुद्र इकट्ठा हो गया, फिर भी किसी ने भीतर कदम रखने की हिम्मत नहीं की। प्राचीन ग्रैंड जिया कितना शक्तिशाली था। रॉयल मकबरा ग्रैंड जिया के पिछले सम्राटों की तरह बिजलीघरों के लिए दफन स्थान था। यह पवित्र स्थान दूसरों को इसकी निंदा करने की अनुमति कैसे दे सकता है? इसमें कोई शक नहीं था कि यह जगह खतरनाक जालों से अटी पड़ी थी। ओयंग एरिस्टोक्रेट क्लैन, शिक्लैन के साथ साथ अन्य पारलौकिक शक्तियों ने अपने सदस्यों को इकट्ठा किया और रॉयल मकबरे में कदम रखने वाले पहले व्यक्ति होने के नाते मोहरा बनने के लिए तैयार हुए। अभी ओयांग कबीले के भगवान की निगाहें युन मेंगी और बाकी लोगों पर चली गईं। उसका चेहरा टिमटिमा उठा जैसे उसकी आंखों में एक अनजानी रोशनी चमक उठी हो। शाही मकबरा इन लोगों द्वारा खोला गया था। साथ ही उन्होंने यहां से सेवन स्लॉटर्स पपेट्स प्राप्त किए। उस स्थिति में क्या वे खतरनाक जालों के स्थानों से अवगत हैं?
चलो अंदर चले। इस समय शाही मकबरे के प्रवेश द्वार की दिशा में आगे बढ़ते हुए युन मेंगी ने धीमी आवाज में बात की। आदित्य और बाकी लोगों ने संकोच नहीं किया, उन्होंने युन मेंगी का पीछा किया और आगे बढ़ गए। कठपुतलियों को नियंत्रित करते समय सातों के दिल एक जैसे थे, इसलिए उन पर शक करने का कोई कारण नहीं था। जहां तक बाई किंग का संबंध था, हालांकि दूसरों के साथ उसके संबंध इतने गहरे नहीं थे, वे जानते थे कि आदित्य के साथ उसका रिश्ता भाई बहनों जैसा था, इसलिए उसके चरित्र के बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं थी। आदित्य स्वयं भी वास्तव में उन्हें सच्चाई बताना चाहता था, हालांकि वे उसके लिए रहस्य रखेंगे, इस बात की कोई गारंटी नहीं थी कि वे आंदोलन के कारण खतरे के क्षणों में उसका नाम नहीं पुकारेंगे। उस स्थिति में महान निर्वाण कला का रहस्य लीक हो जाएगा, जिसका अर्थ होगा कि वह किंगर से अपने वादे में विफल रहा। अभी भी बहुत से ऐसे थे जिनकी आंखों में शत्रुता और लोभ की गर्मी भरी हुई थी जब उन्होंने उसे देखा। यह इसलिए था क्योंकि वह अमर विजय स्वॉर्ड प्ले जानता था। उसके तलवार के प्रहार की शक्ति को बहुतों ने देखा था, दूसरे कैसे उसका लोभ नहीं कर सकते थे। यदि यह इस तथ्य के लिए नहीं था कि उन्हें डर था कि उसकी पीठ के पीछे एक शक्तिशाली शक्ति हो सकती है, साथ ही साथ वह खतरा जो महान सौर चेन कबीले के विनाश के कारण प्रकट हुआ था, ये लोग लंबे समय से उसके खिलाफ कार्रवाई कर चुके होते। युद्ध पथ पर मनुष्यों के हृदय विश्वासघाती थे। यह कुछ ऐसा था जो उसने बहुत पहले सीखा था। हर कोई ओयांग कुआंगशेंग और फैन ले जैसा नहीं था, जो ऐसे दोस्त थे जो उसके साथ बिना पलक झपकाए मौत का सामना कर सकते थे। सिंदूरी चिड़िया की बड़ी चोंच पर आदित्य और बाकी लोग पहुंचे थे। युन मेंगी ने संकोच नहीं किया और सीधे अंदर चली गई। बहुत तेजी से अन्य लोग उसके पीछे पीछे आ गए, भीड़ के दृष्टि क्षेत्र से गायब हो गए। जाना। किसी को नेतृत्व करते देख बाकी विशेषज्ञों के हौसले बुलंद हो गए। वे भी शाही मकबरे के प्रवेश द्वार से होते हुए आगे बढ़े। एक क्षण बाद उन्हें लगा जैसे वे एक अलग स्थान में प्रवेश कर गए हों। जब वे वापस मुड़े तो प्रवेश द्वार मौजूद नहीं था। वे केवल प्रवेश कर सकते थे, वे बाहर नहीं जा सकते थे। सभी विशेषज्ञों के दिल धड़क उठे। उनके कुछ हाथ मुट्ठियों में जकड़े हुए थे, जो उनकी घबराहट का संकेत दे रहे थे। हालांकि जैसे ही उन्होंने युन मेंगी और उसके समूह को देखा, उनकी आंखों में एक बार फिर तीखापन आ गया। ये लोग शाही मकबरे के लेआउट से परिचित लग रहे थे। उस स्थिति में उनका अनुसरण करना सभी खतरों से बचने का सबसे अच्छा तरीका होना चाहिए। अपना सिर झुकाकर वे शाही मकबरे के इंटीरियर का सर्वेक्षण करने लगे। शाही मकबरे में माहौल ने भव्यता और भव्यता की भावना का अनुमान लगाया, फिर भी भीतर एक उदास और कुछ भयावह लकीर मिली हुई थी। आखिर यह स्थान प्राचीन ग्रैंड जिया का शाही मकबरा था। उनके सामने आगे की ओर जाने वाला चौड़ा रास्ता दिखाई दे रहा था। रास्ते के दोनों किनारों पर विशाल मूर्तियां बिछी हुई थीं। ये मूर्तियां सभी कवच पहने योद्धाओं की तरह लग रही थीं। वे अपने हाथों में लंबे भाले लिए राक्षसी पशु पर्वतों पर सवार थे और उनका मुख गंभीर लेकिन जीवंत सजीव था। हालांकि वे जीवित नहीं थे, फिर भी उन्हें देखने वाले सभी लोगों के लिए वे गंभीर खतरे की भावना पैदा कर रहे थे।
शाही मकबरा एक ऐसा स्थान कैसे हो सकता है जहाँ सभी प्रवेश कर सकते हैं? युनमेंगी ने अपने दिल में ठंडी मुस्कान बिखेरते हुए आगे के रास्ते को देखा, जिसके बाद उन्होंने अपनी आवाज अपनी सहेलियों तक पहुंचाई, पथ पर परम कलाओं का प्रदर्शन करो और तुम बिना किसी खतरे के यहाँ से गुजर सकोगे। जैसे ही उसकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, उसकी तलवार म्यान से बाहर निकल गई क्योंकि युनमेंगी ने एक जटिल नृत्य शुरू किया, आगे बढ़ते हुए, उस प्राचीन पथ पर कदम रखते हुए। दूसरों के भाव ठिठक गए क्योंकि उनके चेहरों पर घबराहट के भाव झलक रहे थे। युनमेंगी प्राचीन पथ पर तलवार नृत्य कर रही थी और वह स्वर्गीय स्वॉर्ड प्ले का उपयोग कर रही थी। युनमेंगी के बाद फैन लेने कदम रखा। उसके शरीर में रक्त उबल रहा था और एक भयानक शक्ति, महान सौर रोशनी, उससे निकल रही थी। शुरुआत में उनके पास एम्पायरियन फ्लेम्स की रक्तरेखा थी और जब उन्होंने ग्रेट सोलर यूनिवर्स तकनीक की खेती की तो उनकी रक्तरेखा की ऊर्जा और भी मोटी हो गई, एक दूसरे को पूरी तरह से पूरक बना दिया। ओयंग कुआंगशेंग, छू मांग और अन्य लोगों ने उन परम कलाओं का प्रदर्शन किया जिन्हें उन्होंने विकसित किया और आगे बढ़ाया। बाई क्विन से भयानक शैतान को महसूस किया जा सकता था। वह बाहर निकली और सामने की ओर चल दी। आखिरी के रूप में आदित्य। फिलहाल वह बाहर भी निकल गया। ब्लडकर्स इम्प्रिंट की इच्छा ने उसकी पूरी हथेलियों को ढक दिया, उन्हें लाल कर दिया, जबकि उसके खून में एक अजीब ऊर्जा बुदबुदाई। उनमें से आठ पहले ही रास्ते पर पैर रख चुके थे। उनके पीछे जो लोग थे वे केवल स्तब्ध होकर देख रहे थे। इन आठों ने ग्रैंडजिया की परम कलाओं की साधना की। जो नौ परम कलाओं में से एक भी नहीं जानते उनका क्या होगा। शी कबीले के विशेषज्ञ अपने गोल्डन ड्रैगन बैटल फॉर्म को परिचालित करते हुए आगे बढ़े और मार्ग में प्रवेश किया। उन्हें भी कोई रुकावट नहीं आई। जिन लोगों ने नौ परम कलाओं की साधना की, वे मूल रूप से केवल अल्पसंख्यक थे। बहुत तेजी से वे सभी पहले ही रास्ते पर कदम रख चुके थे और उसे पार कर गए थे। बचे हुए लोगों के चेहरे नकारात्मक भावनाओं के मिश्रण से विकृत थे। जिसके बाद उनमें से एक ने अपनी किस्मत आजमाने का फैसला किया और प्राचीन पथ की दिशा में निकल पड़ा। हालांकि जिस क्षण उसका पैर रास्ते पर पड़ा, दोनों ओर की मूर्तियां अचानक एक तीव्र चमकदार सफेदी से चमक उठीं। B Z Z Z Z अचानक उनके हाथों में पत्थर भाले भयानक बल के साथ बाहर निकल गए, उनके आगे के रास्ते को सील कर दिया, साथ ही उनके पीछे हटने के रास्ते को भी। जैसे ही उसने इधर उधर देखा, उसका चेहरा राख हो गया, केवल यह देखने के लिए कि पत्थर की मूर्तियां अपने धनुष को पुनः प्राप्त कर रही हैं, उस पर ताला लगा रही हैं। एक क्षण बाद एक ठंडी और भयानक रोशनी फूट पड़ी। छूटे हुए तीर मोतियों की माला की तरह जुड़ गए, जैसे प्रकाश की एक सुनहरी लकीर शून्य में घुस गई। बल द्वारा उसे चकनाचूर करने से पहले उस व्यक्ति ने खून से लथपथ चीख निकाली, जिससे वह रक्त के पूल में बदल गया। उसके मूल शरीर के टुकड़े टुकड़े हो गए। सन्नाटा पसर गया, किसी ने सांस लेने की भी हिम्मत नहीं की। फिर भी जो रह गए उनके दिलों की धड़कन तेज हो गई। यह रास्ता मौत का रास्ता था। नौ परम कलाओं को जानने वालों को ही आगे बढ़ने दिया जाएगा। पीछे मुड़कर देखने पर उन्हें केवल पत्थर की दीवार का एक बर्फीला खंड दिखाई दिया। कोई निकास नहीं था, लेकिन फिर भी लोग अभी भी शाही मकबरे में अपनी मौत के लिए खुद को भेजने के लिए भाग रहे थे। अगर यह मौत का रास्ता है तो उन वर्षों पहले सूखे हुए कंकाल या लाशें क्यों नहीं आईं? किसी ने शक में पूछताछ की। यदि वे मृत्यु के इस स्थान में फंसे हुए थे तो अतीत में उनके जैसे और भी होने चाहिए।
लेकिन कोई निशान क्यों नहीं थे? यह स्थान प्राचीन ग्रैंड जिया का शाही मकबरा है। जो लोग पहले प्रवेश कर चुके हैं, उनके पास निश्चित रूप से प्राचीन सम्राट का खून होना चाहिए। वे इस रहस्य को कैसे नहीं जान सकते थे? ज़ाहिर है, उन्होंने नौ परम कलाओं की भी साधना की होगी। वे हमारे जैसे कैसे हो सकते हैं? प्रवेश द्वार में प्रवेश करने के ठीक बाद यहाँ फंस गए। दूसरे व्यक्ति ने उत्तर दिया, जिससे प्रश्न पूछने वाले का मुँह बंद हो गया। उसके चेहरे पर समझ का कुत्सित भाव उभर आया, क्योंकि उसका चेहरा फीका पड़ गया था। यहाँ के इन सभी लोगों ने महसूस किया कि उनके दिल बर्फ़ में बदल रहे हैं। हाँ, यह ग्रैंड जिया का शाही मकबरा था। यह ऐसी जगह कैसे हो सकती है जहाँ दूसरों को इतनी आसानी से प्रवेश करने दिया जाता है? जिन्हें यहाँ दफनाया गया था, वे सभी प्राचीन ग्रैंड जिया के पूर्वज थे। उनके जाने के बाद भी दूसरों को उनके विश्राम स्थलों को बाधित करने की अनुमति कैसे दी जा सकती है? वह महिला वास्तव में जहरीली है, इस समय एक बर्फीली आवाज़ निकली। ज़ाहिर है, वह व्यक्ति युनमेंगी को कोस रहा था। उसने किसी को नहीं बताया कि इस जगह से गुजरने के लिए ग्रैंड जिया की परम कलाओं की आवश्यकता है। उस स्थिति में वे सभी उस क्षण पहले ही अभिशप्त थे, जब उन्होंने प्रवेश करने का निर्णय लिया। युनमेंगी ने रास्ते में आगे बढ़ते हुए अपना जटिल नृत्य जारी रखा। वह स्वाभाविक रूप से नहीं जानती थी कि दूसरे क्या सोच रहे हैं। अगर वह जानती भी तो उनके श्रापों का उसके दिल की स्थिति पर कोई असर नहीं पड़ता। युद्ध का रास्ता अथाह था, लोगों के दिल विश्वासघाती थे। शाही मकबरे का सामना करने पर कौन प्रवेश नहीं करना चाहेगा? अगर उसने वास्तव में उन्हें बताया कि उन्हें प्रवेश नहीं करना चाहिए तो क्या वे उसकी सलाह भी मानेंगे? नहीं, इसके विपरीत उन्हें उसके इरादों पर भी संदेह होता, और यह कि वह उनसे झूठ बोल रही है। उन्होंने अभी भी अंत में प्रवेश करना चुना होगा। यह प्राचीन मार्ग अत्यंत लंबा था, और कुछ पलों के बाद आखिरकार युनमेंगी के सामने एक गेट दिखाई दिया। वह तेज़ी से फाटक के माध्यम से कदम रखा, जबकि अन्य उसके पीछे पीछे हो गए, क्योंकि वे एक पूरी तरह से अलग जगह में दिखाई दिए। यह नया स्थान प्राचीन पथ की तरह संकरा नहीं था, वे अब एक भव्य हॉल के भीतर थे। भव्य हॉल के भीतर कई शिलालेख उत्कीर्ण थे और कई पत्थर के खंभे भीतर समर्थन के रूप में कार्य कर रहे थे। और ठीक केंद्र में एक मंच था जिसका उपयोग देवताओं को प्रसाद देने के लिए किया जाता था। अभी उस चबूतरे पर ऐसा प्रतीत हो रहा था कि सूक्ष्म पत्थर के एक विशाल ब्लॉक से तराशे गए एक विशाल ताबूत थे और उसके नीचे रहस्यमय रोशनी चमकती हुई दिखाई दे रही थी, मानो वे ताबूत को खींच रहे हों। चबूतरे के चारों ओर चार विशाल खंभे थे, जिनमें से प्रत्येक पर सिंदूरी पक्षी कुलदेवता के चित्र उकेरे गए थे, जो अविश्वसनीय रूप से ज्वलंत और सजीव थे। उस प्राचीन ताबूत के सामने उस बलि चबूतरे पर प्रार्थना की चटाई रखी हुई थी। दोनों खंभे और चटाई एक अत्यंत और अतुलनीय रूप से मोटी सूक्ष्म ऊर्जा उत्पन्न करते हैं और ऐसा लगता है कि युवान उल्का पत्थरों से विशुद्ध रूप से बनाया गया है। ये प्राकृतिक युवान उल्का पत्थर इतने शुद्ध हैं, उन्हें पांचवीं स्वर्गीय परत या ऊपर से उत्पन्न होना चाहिए था। इतना ही नहीं, उनके भीतर सूक्ष्म ऊर्जा की भयानक मात्रा ने संकेत दिया कि वे छठवीं सातवीं परत से भी उत्पन्न हो सकते हैं।
आने वालों के दिल बेतहाशा तेज हो रहे थे। इन खंभों को बनाने के लिए युवान उल्का पत्थर का कितना बड़ा ब्लॉक होना चाहिए? कितना आलीशान। उच्च श्रेणी के युवान उल्का पत्थरों की इतनी खगोलीय मात्रा, मुझे यह भी नहीं पता कि यह कितने समय के लिए एक अद्वितीय पारलौकिक शक्ति बनाए रख सकता है। कुछ ने ईर्ष्या से आह भरी। एक युवान उल्का पत्थर की उत्पत्ति जितनी अधिक स्वर्गीय परत से होती है, उतनी ही भयानक और उनमें ऊर्जा शुद्ध होगी। हालाँकि शीर्ष श्रेणी के युवान उल्का पत्थर संख्या में बेहद सीमित थे। युनमेंगी ऊपर चला गया और नौ बार प्रणाम करते हुए उस प्राचीन ताबूत के सामने सूक्ष्म प्रार्थना चटाई पर घुटने टेक दिए। हर बार जब उसका माथा ज़मीन पर पटक दिया जाता तो वह अपनी हथेली को चार खंभों पर उकेरे गए सिंदूरी पक्षी कुलदेवता पर यादृच्छिक पैटर्न में समान रूप से रखती। एक क्षण बाद सूक्ष्म ऊर्जा बाहर निकली और पूरा मंच जगमगा उठा। चार खंभों के ऊपर से निकलने वाली रोशनी ने पूरे भव्य हॉल को रोशन कर दिया। हवा के ऊपर चार सूक्ष्म स्तंभों के केंद्र में प्राचीन राज्य के शीर्ष पर सिंदूरी पक्षी के रूप में प्रकाश की एक उज्ज्वल स्क्रीन दिखाई दी। आग की लपटें पैदा हुई, चिड़िया को ढकते हुए जैसे ही उसकी आँखें खुली, उसके भीतर एक अत्यंत भयावह आभा थी। इतना होते हुए भी इसकी महिमा और भयानक सुंदरता को नकारा नहीं जा सकता था। ग्रैंड जिया, वर्मिलियन बर्ड के प्रसिद्ध टोटेम जानवर। लेकिन इस जगह पर कोई जीवन रूप नहीं होना चाहिए। आखिर क्या है वह चीज़? धीरे धीरे आत्मा को झकझोर देने वाली चीख हवा में गूंज उठी जैसे ही प्रकट सिंदूर पक्षी आसमान में उड़ गया। धीरे धीरे इससे चमकने वाली चमक ने यहाँ आने वाले सभी लोगों को अपनी चपेट में ले लिया। चिड़िया की आँखों में क्रोध की एक गहरी धुंधली रोशनी चमक उठी, जबकि उसमें से एक भयानक भयावह आभा निकली। आप अकेले क्यों हैं जिनके पास मेरे कबीले का खून है? सिंदूरी चिड़िया से अत्यधिक ठिठुरन की आवाज़ गूंज उठी, जिससे सबका हृदय अनैच्छिक रूप से कांपने लगा। पूर्वजों को जवाब देते हुए जिया कबीला पहले ही गिर चुका है। कई हज़ार वर्षों के बाद मैं ही एकमात्र वंशज हूँ, युनमेंगी की आँखों में श्रद्धा और सम्मान से चमक आ गई। उसने फिर से प्रणाम किया, लेकिन हवा में वातावरण भारी और भारी हो गया। सिंदूरी चिड़िया के चेहरे पर अंधेरा छा गया क्योंकि उसकी आँखें नरक की आग के प्रकोप से जल रही थीं। ग्रैंड जिया पहले ही गिर चुका है। सिंदूरी चिड़िया से निकलने वाली ठंडी मंशा ने पूरे भव्य हॉल को ढक दिया। सभी के शरीर अनैच्छिक रूप से शीर्षकित हो गए, यहाँ तक कि उनकी साँसें भी अनियमित हो गईं। सिंदूर पक्षी से निकलने वाला यह दबाव बहुत ही भयानक था। कोई भी इसके सामने खड़ा नहीं हो सकता था। विध्वंसक कौन था? सिंदूरी चिड़िया ने सलीके से पूछा। प्राचीन ग्रैंड जिया के नौ ग्रैंड क्लैंस एक दूसरे के साथ साठ गांठ में थे। वे विश्वासघात में सेना में शामिल हो गए। युन मेंगी ने जवाब दिया। असंभव शाही कबीले की ताकत नौ भव्य कुलों से कहीं अधिक है, सिंदूरी चिड़िया ने ठंडा जवाब दिया। नौ भव्य कुलों के पीछे एक छायादार हाथ था जो सब कुछ व्यवस्थित कर रहा था। मुझे संदेह है कि मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि ग्रैंड शान साम्राज्य था। अंतिम जिया सम्राट के गिरने के बाद उन्होंने नौ भव्य कुलों के साथ मिलकर काम किया, जिससे ग्रैंड जिया का विनाश हुआ। युन मेंगी ने फिर से जवाब दिया, उसके शब्दों के कारण सिंदूर पक्षी के चारों ओर आग की लपटें और भी तेज हो गईं।
मेरा ग्रैंड जिया हज़ारों वर्षों से गिर रहा है, जबकि आप ग्रैंड जिया के शाही कबीले के अंतिम शेष वंशज हैं। वर्मिलियन पक्षी ने अपनी नज़र यूमेंगी पर डाली और आगे कहा, तुम कैसे बच गए? और आपने केवल इसी समय शाही कब्र में प्रवेश करने का चुनाव क्यों किया? मेरे पूर्वज जिया तियान्यू हैं। उस समय नौ भव्य कुलों के प्रमुखों द्वारा उसे अपमानित किया गया था, लेकिन सौभाग्य से एक रहस्यमय व्यक्ति द्वारा उसे बचा लिया गया था। तब से ग्रैंड जिया पर वर्तमान युग तक हमारे दुश्मनों का कब्जा रहा है। मैं अपने पूर्वजों की शिक्षाओं को कभी नहीं भूला हूँ और अभी हमारे दुश्मन हमारे सिर पर चढ़ रहे हैं, हमें खत्म करना चाहते हैं। इसलिए मेरे पास सात वध कठपुतलियों को प्राप्त करने के लिए शाही मकबरे को खोलने के अलावा कोई विकल्प नहीं है, जिसने अनजाने में इस स्थान के ग्रैंड जिया की वर्तमान पारलौकिक शक्तियों को सचेत कर दिया। युन मेंगी ने सम्मानपूर्वक कहा। उसके शब्दों ने उसके पीछे खड़े लोगों को अनियंत्रित रूप से थरथरा दिया। विशेष रूप से शी कबीले के लोग, उनके चेहरे का रंग पीला पड़ गया था। यह स्थान ग्रैंड जिया का शाही मकबरा था। वे बाहरी थे। इतना ही नहीं, वे उन नौ महाकुलों के वंशज थे, जो उस समय देशद्रोही हो गए थे। ऐसे में क्या वे यहाँ घुसकर अपनी मौत नहीं मांग रहे थे? सिंदूर पक्षी फिर से पूछने से पहले एक पल के लिए चुप हो गया, ये लोग कौन हैं? मेरे पीछे साथ मेरे सभी अच्छे दोस्त हैं। अभी मौजूदा ग्रैंड जिया उथल पुथल के दौर में है। आदरणीय स्वर्ग संप्रदाय के वंशजों ने भविष्यवाणी की थी कि ग्रैंड जिया भविष्य में फिर से एक शासन के अधीन आ जाएगा। और ये साथ भविष्य में ग्रैंड जिया के महत्वपूर्ण पात्र हो सकते हैं। दूसरों के लिए वे यहाँ पहुँचे क्योंकि वे ग्रैंड जिया की अंतिम कलाओं में से एक को जानते थे। वे कोई और नहीं बल्कि उन गद्दारों के वंशज हैं जिन्होंने हमारे वंश को धोखा दिया। युन मेंगी के शब्दों ने उनमें से बाकी लोगों को ऐसा महसूस कराया जैसे कि उनके शरीर बर्फ़ में बदल गए हों। वर्मिलियन बर्ड की आँखें उन पर पड़ी, अचानक आग की लपटों के स्तंभ उसमें से निकले, तुरंत उन्हें राख में जलाकर चीख पुकार और चीख पुकार के बीच जैसे वे इस दुनिया से हमेशा के लिए गायब हो गए। हमें अभी भी रॉयल मकबरे की रक्षा के लिए पूर्वजों की आवश्यकता होगी, कृपया अधिक। थकावट के मामले में इसे आसान बनाएँ, युनमेंगी ने एक बार फिर प्रणाम किया। यहाँ सूक्ष्म ऊर्जा की मात्रा मुझे बनाए रखने के लिए पर्याप्त है। दुख की बात है कि मेरे पास शाही मकबरे को छोड़ने का कोई रास्ता नहीं है। सिंदूरी चिड़िया ने अपने सामने आठ लोगों को देखा, चूँकि आप उन सभी को यहाँ लाए हैं, इसलिए मैं उनके लिए सम्राट द्वार खोल दूँगा। नियम पहले की तरह ही रहेंगे, सभी को उनकी प्रतिभा के आधार पर अलग अलग जगहों पर भेजा जाएगा। हालाँकि वे कोई विरासत प्राप्त कर पाएँगे या नहीं, यह स्वाभाविक रूप से उनके अपने प्रदर्शन पर निर्भर करता है। मैं समझता हूँ, युन मेंगी ने सिर हिलाया। हमारे जिया कबीले के प्राचीन सम्राटों ने अपनी मृत्यु के बाद अपनी विरासत को शाही मकबरे में पीछे छोड़ दिया है। पूर्वज आप सभी को आपकी प्रतिभा के आधार पर विभिन्न स्थानों पर भेजेंगे। तुम्हारे भाग्य के आधार पर विभिन्न विरासतें प्रकट हो सकती हैं।
युनमेंगी के शब्द उसके पीछे उन सात लोगों के लिए थे। वह उन्हें बता रही थी कि यह एक मौका था जब वे पिछले जिया सम्राटों की विरासत हासिल कर सकते थे। जिसके पास जितनी अधिक प्रतिभा होगी, ट्रायल्स में उसका प्रदर्शन उतना ही अच्छा होगा, उसकी विरासत उतनी ही मज़बूत होगी। कोई आश्चर्य नहीं कि किंवदंतियों ने हमेशा कहा कि प्राचीन ग्रैंड जिया की शक्ति सभी पारलौकिक शक्तियों की कुल शक्ति से भी अधिक है। प्राचीन साम्राज्य के गिरने के बाद भी नौ ग्रैंड कबीले ग्रैंड जिया के सबसे बड़े रहस्यों को उजागर नहीं कर सके, क्योंकि यह रहस्य केवल जिया कबीले के वंशजों को ही पता था। ग्रैंड जिया का सबसे बड़ा रहस्य शाही मकबरे में निहित है। शाही मकबरा प्राचीन सम्राटों का विश्राम स्थल था। यह वह स्थान भी था जिसमें उनकी विरासत थी। उस समय जिया कबीले के प्रत्येक वंशज को शाही मकबरे में प्रवेश करने का अवसर मिलता था, पूर्वज के प्रति सम्मान व्यक्त करते हुए क्योंकि यह उनके लिए सम्राट द्वार खोल देता था। चूँकि तुम सब यहाँ उसके द्वारा लाए गए थे, मुझे विश्वास है कि तुम सब इस रहस्य को प्रकट नहीं करोगे। हालाँकि मुझे अभी भी आपके दिमाग पर एक प्रतिरोध छाप छोड़ने की जरूरत है। भविष्य में यदि कोई आपकी आत्मा की तलाशी लेता है तो यह प्रतिरोध छाप उस हमले को रोक देगी। लेकिन निश्चित रूप से यदि आत्मा खोजकर्ता का साधना आधार आपकी तुलना में बहुत अधिक है तो यह प्रतिरोध छाप आत्मविनाश करेगी और आपकी यादों को मिटा देगी। क्या आप सब तैयार हैं? सिंदूरी चिड़िया बोलते हुए उनमें से आठ को घूर रही थी। ग्रैंड जिया के शाही मकबरे में ग्रैंड जिया का सबसे बड़ा रहस्य है। ग्रैंड जिया के नष्ट हो जाने पर भी यह रहस्य अभी भी उजागर नहीं हुआ था, क्योंकि उस समय जो लोग शाही मकबरे में प्रवेश करते थे, वे सभी ग्रैंड जिया के मुख्य सदस्य थे। वे स्वाभाविक रूप से अपने ही कुलों के साथ विश्वासघात नहीं करेंगे। और जैसा कि किसी ने उनसे कुछ भी क्यों नहीं सीखा, यह शायद उस प्रतिरोध छाप के कारण था जिसके बारे में वर्मिलियन बर्ड वर्तमान में बोल रहा था। वास्तव में यह रणनीति कई शक्तिशाली ताकतों के बीच काफी सामान्य रूप से उपयोग की जाती थी। आत्मा खोज तकनीकों को अवरुद्ध करने में सक्षम। यह अच्छा रहेगा। ओयंग कुआंगशेंग ने सीधे उत्तर दिया। अगर चीजें वास्तव में उस बिंदु पर आ जाती तो वह मृत्यु से बहुत दूर नहीं होता। अन्य सभी ने अपना सिर हिलाया, यह दर्शाता है कि उन्हें कोई आपत्ति नहीं है। एक पल बाद सिंदूर पक्षी की आँखों से सुनहरी लपटों के साथ धधकती हुई एक प्राचीन छाप निकली। इस प्राचीन छाप से प्रकाश अचानक फूट पड़ा। उपस्थित आठ लोगों के दिमाग में शूटिंग कर रहा था क्योंकि उन्हें लगा कि उनकी चेतना के समुद्र को पीले सुनहरे प्रकाश की एक स्क्रीन द्वारा संरक्षित किया जा रहा है। यह हो चुका है। मेरे सामने एक एक करके खड़े हो जाओ, मुझे अपनी धारणा की शक्ति को महसूस करने दो। सिंदूरी चिड़िया बोली। युनमेंगी ने मोर्चा संभाला और सिंदूर पक्षी के सामने चल दी। सिंदूरी पक्षी के पंजे उसके सिर पर रख दिए गए क्योंकि उसकी आँखें बंद हो गईं। जैसे ही भव्य हॉल के कई बैंगनी खंभे जगमगा उठे, प्रकाश की धाराएँ युनमेंगी के चारों ओर हलकों में तैरने लगीं। भव्य हॉल के अंदर कुल इक्यासी पत्थर के खंभे थे। अंत में रुकने से पहले युनमेंगी ने चालीस से अधिक खंभों को रोशन किया। सूक्ष्म आत्मा, सिंदूरी चिड़िया फिर बोली। अगले ही पल युनमेंगी ने अपनी सूक्ष्म आत्माओं को मुक्त कर दिया। पर्याप्त सिंदूरी चिड़िया अपना पंजा उठा ले गई।
जिसके बाद ओलुयांग कुआंगशेंग ने बाहर कदम रखा, सिंदूर पक्षी ने फिर वही किया जो उसने युन मेंगी के साथ किया था। अगला, फैन ले, चूमंग, किन झेंग, म्यू फेंग, बाई किंग सभी ने निरीक्षण किया। उनमें से अधिकांश चालीस से अधिक पत्थर के खंभों को रोशन कर सकते थे। बाई किंग और ओयांग कुआंगशेंग तुलना में बेहतर थे। आखिरकार उनकी पहली सूक्ष्म आत्मा चौथी स्वर्गीय परत से संघनित हुई थी। अंत में आदित्य बाहर निकल गया। सिंदूरी चिड़िया ने अपना पंजा उसके सिर में रखा और तुरंत आदित्य ने महसूस किया कि उसकी धारणा बलपूर्वक फैली हुई है, पूरे स्थान को कवर कर रही है। एक क्षण बाद पत्थर के खंभे एक के बाद एक चमकने लगे और बहुत तेजी से पचास से अधिक पत्थर के खंभे पहले ही प्रकाशमान हो चुके थे। हालाँकि यह अभी तक समाप्त नहीं हुआ था। एक क्षण बाद साठ से अधिक, सत्तर से अधिक खंभे सभी प्रकाशमान हो गए, जिससे सिंदूर पक्षी की आँखें आश्चर्य से खुल गईं जैसे कि एक भयानक चमक भीतर टिमटिमा रही थी। यह अभी तक समाप्त नहीं हुआ था। जब बलि चबूतरे के चारों ओर के अंतिम चार खंभे प्रकाशमान हुए तो सिंदूर पक्षी की आँखों में शुद्ध विस्मय देखा जा सकता था। उसने आदित्य की ओर ऐसे भाव से देखा जैसे उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि उसने अभी अभी क्या देखा। पत्थर के सभी इक्यासी खंभे प्रकाशमान हो गए थे। पूरा ग्रैंड हॉल ऐसा था जैसे वह तारों वाले आकाश में बदल गया हो। इक्यासी स्तंभों की चमक अतुलनीय रूप से देदीप्यमान थी। सिंदूर पक्षी ही नहीं, यहाँ तक कि युन मेंगी और बाकी लोग भी आदित्य को घूरते हुए स्पष्ट रूप से सदमे में आ गए थे। क्या डितियान की प्रतिभा वास्तव में इतनी भयानक थी? वे पहले से ही जानते थे कि आदित्य की प्रतिभा कितनी राक्षसी है। लेकिन अब यह डितियान था। यह वही आदमी था जिसे आदित्य ने चुना था, यह सोचने के लिए कि वह इतना भयानक भी था। अब भी किसी ने कभी नहीं सोचा था कि दी तियान वास्तव में कोई और नहीं बल्कि खुद आदित्य थे। क्योंकि उन्होंने व्यक्तिगत रूप से तलवार चलाने वाले आदिम महान रॉक को देखा था, बेहोशी में फिसलने से पहले चेन पूर्वज को नष्ट कर दिया था। उन्होंने महान निर्वाण कला जैसी चीजों के बारे में पहले कभी नहीं सुना था। स्वाभाविक रूप से वे दो वास्तविक शरीरों जैसी चीजों की कल्पना करने में सक्षम नहीं होंगे। आपकी सूक्ष्म आत्मा सिंदूरी चिड़िया आदित्य को घूरते हुए बोली। आदित्य चुप रहा। वह अपनी विशेषताओं को छिपा सकता था, लेकिन अगर उसने अपनी सूक्ष्म आत्माओं को मुक्त कर दिया तो क्या यह मूल रूप से दूसरों को सीधे तौर पर नहीं बता रहा था कि वह आदित्य है? आदित्य की प्रतिक्रिया देखकर सिंदूरी चिड़िया की आँखें चमक उठीं। उसके बाद प्रकाश का एक पर्दा प्रकट हुआ और उन दोनों को अपने भीतर समेट लिया। मैं आपके लिए रहस्य रखूँगा, लेकिन इससे पहले कि मैं जानूं कि कौन सा सम्राट द्वार आपके लिए उपयुक्त होगा, मुझे आपकी सूक्ष्म आत्मा पर एक नजर डालनी चाहिए। किसी भी मामले में बाद में जब आप एक प्राचीन सम्राट द्वार में प्रवेश करते हैं, तब भी मुझे पता चलेगा कि युद्ध के दौरान अपनी ताकत बढ़ाने के लिए आप अपनी सूक्ष्म आत्माओं को कब छोड़ते हैं। सिंदूरी चिड़िया ने अपने कहे अनुसार कुछ भी नहीं छिपाया। आदित्य एक पल के लिए ठिठक गया। यह सिंदूरी पक्षी शाही मकबरे का संरक्षक था। इसकी हैसियत और शक्ति को ध्यान में रखते हुए यह युवा पीढ़ी के किसी सदस्य से झूठ बोलने के लिए इतनी दूर नहीं जाएगा। अपना सिर हिलाते हुए आदित्य ने अपनी चार सूक्ष्म आत्माओं को मुक्त किया। पहले तीन पांचवीं स्वर्गीय परत से थे, जबकि अंतिम छहवीं स्वर्गीय परत से था। पर्याप्त सिंदूरी चिड़िया ने सिर हिलाया।
आदित्य ने अपनी सूक्ष्म आत्माओं को वापस ले लिया क्योंकि प्रकाश की स्क्रीन गायब हो गई। सिंदूर पक्षी का शरीर प्राचीन ताबूत पर उतरा। इसके पंजे दब गए और तुरंत इस ग्रैंड हॉल की दीवारों पर एक दरवाज़ा अचानक खुलते ही दिखाई दिया। वहाँ पर एक अतुलनीय विशाल मूर्ति देखी जा सकती थी। वह प्रतिमा एक गौरवशाली, विस्मयकारी अधेड़ उम्र के व्यक्ति की मूर्ति थी। उसके हाथों में वज्रदेव कृपाण था और बिजली से बने कवच में था। उनके कंधों पर एक बिजली का सर्प कुंडलित था और उनके सिर पर अतुलनीय तेज का मुकुट विराजमान था। वह हमारे जिया कबीले के अत्याचारी सम्राट के रूप में जाना जाता है। रॉयल जिया के इतिहास में इस व्यक्ति की शक्ति को शीर्ष पाँच में स्थान दिया जा सकता है। जब वह जीवित था तो उसने पूरे ग्रैंड जिया क्षेत्र को बेजोड़ रूप से पार कर लिया। उस समय जब ग्रैंड शांग और ग्रैंड जिया के बीच एक महान युद्ध हुआ, ग्रैंड शांग ने ग्रैंड जिया की राजकुमारी की हत्या कर दी। क्रोध के एक फिट के तहत अत्याचारी सम्राट ग्रैंड शांग में घुस गया और पीछे हटने के लिए मजबूर होने से पहले ग्रैंड शांग के सम्राट के साथ साथ पाँच मार्किस को भी मार डाला। एक सांस के साथ वह ग्रैंड जिया के लिए वापस आ गया। उसके बाद उन्होंने शाही मकबरे में प्रवेश करना चुना और अंत में यहीं उनकी मृत्यु हो गई। उस लड़ाई के बाद ग्रैंड जिया और ग्रैंड शांग दोनों की नींव बुरी तरह कमज़ोर हो गई थी। वर्मिलियन पक्षी की आवाज़ बेहद गंभीर थी क्योंकि इससे उन्हें प्राचीन इतिहास का पता चला। जिसके बाद इसने ओयांग कुआंगशेंग और चू मंग पर अपनी निगाहें घुमाई, थंडर गॉड्स स्लैश अत्याचारी सम्राट द्वारा बनाई गई अंतिम कला थी। आप दोनों अत्याचारी सम्राट गेट में प्रवेश करने के लिए उपयुक्त हैं। बहुत धन्यवाद वरिष्ठ ओयांग कुआंगशेंग झुके। सही चू मंग इसी तरह सम्मान के धनुष में डूबा। जिसके बाद जैसे ही गेट बंद हुआ, वह ओयांग कुआंगशेंग के साथ गेट में दाखिल हुआ। सिंदूरी चिड़िया के तीखे पंजे फिर से प्राचीन ताबूत पर दब गए। जिसके बाद एक प्राचीन सम्राट की एक और मूर्ति प्रकट हुई। इस प्राचीन सम्राट की एक अत्यंत अजीब उपस्थिति थी, वह ऐसा दिखता था जैसे वह अपनी किशोरावस्था से बाहर हो और एक बेहद डरावनी आभा बिखेरता हो। यह मूर्ति ग्रैंड जिया के एक और प्राचीन सम्राट को दर्शाती है। द ब्लड एम्परर वह अत्याचारी सम्राट के समान था और बिना किसी समान के दुनिया पर हावी था। उनके जन्म से लेकर पिछले सम्राट द्वारा उनके लिए अपना सिंहासन त्यागने तक उन्हें पिछले सम्राट के बराबर होने में केवल सौ वर्ष लगे। ब्लडकर्स इम्प्रिंट उनके द्वारा बनाई गई अंतिम कला थी। तुम उसके द्वार में प्रवेश करने के योग्य हो। वर्मिलियन बर्ड ने म्यू फेंग की ओर इशारा किया जैसा कि उसने कहा था। ग्रांड जिया का रॉयल जिया कबीला असाधारण रूप से प्रसिद्ध था और अतीत में पूरे क्षेत्र पर हावी था। ग्रैंड जिया के सम्राट बनने के बाद अत्याचारी सम्राट और रक्त सम्राट उन शीर्ष स्तरीय बिजली घरों को दिए गए नाम थे। चुमंग और ओयांग कुआंगशेंग ने अपनी विरासत के रास्ते पर चलते हुए अत्याचारी सम्राट द्वार में प्रवेश किया, जबकि म्यू फेंग ने रक्त सम्राट की विरासत के मार्ग में प्रवेश किया। उसके बाद वर्मिलियन बर्ड की निगाहें फ़ैन ले पर उतरी और उसने कहा, नक्षत्रों के संबंध में आपकी धारणा क्षमता केवल इस समूह के लोगों के बीच सामान्य मानी जा सकती है। हालाँकि आपका सम्मेलन शीर्ष पर है और आप वास्तव में साइके फोर्स का उपयोग कर सकते हैं।
ऐसा ही होता है कि मेरे ग्रैंड जिया का एक सम्राट था जो मनोविज्ञान में विशिष्ट था। आप इस अवसर का अच्छा उपयोग करेंगे और देखेंगे कि क्या आप परीक्षा पास कर सकते हैं, इसलिए विरासत प्राप्त कर सकते हैं। बोलने के बाद सिंदूरी चिड़िया ने अपने पंजे से दबा दिया जैसे ही एक और मूर्ति प्रकट हुई। इस मूर्ति की आँखों में असीम गहराई थी। बस एक नज़र ने देखने वालों का दिल दहला दिया। फैनले फिर मूर्ति की दिशा की ओर चल पड़ा। वर्मिलियन बर्ड ने किन झेंग की ओर देखा, अंतरिक्ष की शक्ति एक अत्यंत उत्कृष्ट क्षमता है। आपके पास हमले, बच निकलने दोनों में फ़ायदे हैं और इसका उपयोग अन्य क्षमताओं के पूरक के लिए भी किया जा सकता है। आपको भी इस मौके का सदुपयोग करना होगा। बोलने के बाद उसका ताना दब गया। किन झेंग ने अपने रास्ते पर कदम रखने से पहले सिंदूर पक्षी की ओर सिर झुकाया। वर्मिलियन बर्ड ने बाई किंग की ओर अपनी निगाह घुमाई, मैं आपके छोटे और कमज़ोर शरीर के भीतर शैतानों की ठंडी और काली ऊर्जा को सहन करने के आपके दृढ़ संकल्प को महसूस कर सकता हूँ। यह देखते हुए कि आप अब तक कैसे डटे रहे, यह वास्तव में आसान नहीं है। आपका रास्ता बेहद कठिन होगा। ग्रैंड जिया के पूरे इतिहास में अराजक शैतान सम्राट एक तरह का था। युवावस्था से ही वह हमेशा अकेला रहता था और ग्रैंड जिया पर हावी होने के बाद वह जिया सम्राट बनने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन फिर भी वह भविष्य के वंशजों के लिए अपनी विरासत को शाही मकबरे में पीछे छोड़ने के लिए सहमत हो गया। उनका परीक्षण बेहद चालाक और चुनौतीपूर्ण होगा। मुझे उम्मीद है कि तुम पास हो जाओगे। सिंदूरी चिड़िया के तीखे तेवर फिर दब गए। बाई किंग ने उसे प्रणाम किया और अराजक शैतान सम्राट प्रतिमा की ओर चलने लगी। बहुत जल्दी केवल आदित्य और युनमेंगी ही रह गए। आदित्य टकट की सिंदूर पक्षी की ओर चला गया। उसने फिर पूछा, वरिष्ठ, ये विरासत ग्रैंड जिया के प्राचीन सम्राटों द्वारा पीछे छोड़ दी गई थी। लेकिन स्वयं सम्राटों के बारे में क्या? क्या वे सब पहले ही मर चुके हैं? चूँकि वे ग्रैंड जिया के सम्राट बनने में सक्षम थे, इसलिए उनकी ताकत पर संदेह करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। और परी किंगमेई के अनुसार, उस समय ग्रैंड जिया में शक्ति का शिखर वे आरोही थे जो दिव्य घटना के शिखर पर थे। ऐसे लोग इतनी आसानी से कैसे मर सकते हैं? और साथ ही उस क्षेत्र में पहुँचने पर ग्रैंड जिया में रहकर वे लोग कैसे ठीक हो सकते हैं? वे निश्चित रूप से इस स्थान को आकाश के एक बड़े टुकड़े के लिए छोड़ देंगे, जिससे उन्हें साधना में अपने मार्ग को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। सिंदूरी चिड़िया ने पीछे मुड़कर आदित्य को देखा और कोई जवाब नहीं दिया। यह सोच रहा था कि आदित्य के लिए कौन सी विरासत उपयुक्त होगी। उसके सामने इस युवक की संवेदी क्षमताएँ और धारणा, साथ ही साथ उसकी सूक्ष्म आत्माओं की शक्ति लोगों के इस जत्थे में सबसे भयानक थी। अपनी प्रतिभा के साथ अतीत में शाही जिया कबीले के वंशजों की तुलना में भी यह युवक वह हो सकता है जिसके पास प्राचीन सम्राटों में से एक की पूर्ण विरासत प्राप्त करने का सबसे अधिक अवसर हो। जो युनमेंगी आज यहाँ लाए थे, वे सभी अत्यंत उत्कृष्ट थे। वर्मिलियन बर्ड ने व्यक्तिगत रूप से एम्परर गेट्स को चुना था जिसमें प्रत्येक व्यक्ति के पास सफलता का उच्चतम मौका था। लेकिन युवा पीढ़ी के इन अभिजातीय वर्ग में भी आदित्य अभी भी सबसे चमकीला था, वह एक धधकते सूरज की तरह था। ग्रैंड जिया को बहाल करने की आपकी खोज के लिए यह आदमी कितना महत्वपूर्ण है, इस समय युनमेंगी के दिमाग में सिंदूर पक्षी की आवाज़ गूंज उठी। युनमेंगी की निगाहें टिमटिमा उठीं, वह स्वाभाविक रूप से सिंदूर पक्षी का अर्थ समझ गई। आदित्य की ओर देखते हुए उसने जवाब दिया, बेहद महत्वपूर्ण।
उसके दृष्टिकोण से हालाँकि डी तियान की पृष्ठभूमि रहस्यमयी थी। इस आदमी को आदित्य के साथ एक असाधारण घनिष्ठ संबंध साझा करना चाहिए। आदित्य उन्हें राक्षसी देवत्व बलिदान परिवर्तन की गुप्त कला भी प्रदान कर सकता था। इससे कोई यह देख सकता था कि डी तियान को आदित्य पर पूर्ण विश्वास था और वह उसका प्रतिनिधि था। इसके अलावा दित्यान ने जो राक्षसी प्रतिभा दिखाई थी, उसे ऐसा बना दिया था कि वह और भी महत्वपूर्ण हो गया था। सिंदूरी चिड़िया की निगाहें वापस आदित्य पर चली गईं। मेरे ग्रैंड जिया की विरासत हासिल करना इतना आसान नहीं है। यदि आप पूर्ण विरासत प्राप्त करने का अवसर चाहते हैं तो इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि आपका जीवन खतरे में होगा। बेशक आपकी या पहले के छह लोगों की परवाह किए बिना, या यहाँ तक कि मेरे रॉयल जिया कबीले के वंशज भी थे, ऐसे लोग थे जो बच गए, लेकिन वे संबंधित प्राचीन सम्राटों की विरासत के केवल एक हिस्से के साथ यहाँ से चले गए, न कि पूरा सेट। मैं जानना चाहता हूँ तुम्हारी महत्वाकांक्षा कितनी बड़ी है। मुझे पूरा वर्षा चाहिए, आदित्य ने जवाब दिया। यदि मैं उच्चतम स्तर की कठिनाई वाला मार्ग चुनता हूँ तो क्या आप उस पर चलने का साहस करेंगे? सिंदूरी चिड़िया ने फिर पूछा। आदित्य की आँखें चमक उठीं, उसने उत्तर दिया, जितना ऊँचा कठिन और जितना खतरनाक होगा, प्राप्त विरासत उतनी ही अधिक शक्तिशाली होगी। मैं हिम्मत क्यों नहीं करूँगा? चूँकि यह मामला है, मैं आपको एक चेतावनी देता हूँ। आप विभिन्न परिदृश्यों में आ सकते हैं, जो आपके वर्तमान के लिए अकल्पनीय हो सकते हैं। खासकर आखिरी परीक्षा के लिए अपने दिल के प्रति सच्चे रहें। आप जा सकते हैं, जैसे ही सिंदूर पक्षी की आवाज़ फीकी पड़ी, उसके तीखे पंजे एक बार फिर प्राचीन ताबूत पर दब गए। वर्मिलियन बर्ड के पीछे गड़गड़ाहट की आवाज़ें गूंजती हैं, भव्य हॉल वास्तव में बाएँ और दाएँ से अलग हो गया था। इस बार कोई मूर्ति नहीं दिखाई दी। केवल एक सुनहरा द्वार था जो एक अतुलनीय ऐश्वर्य को प्रकट करता था। आदित्य ने प्रणाम किया और अपने चुने हुए रास्ते पर चल पड़े। जैसे ही उसका सिलहूट गायब हुआ, उसने बहुत तेज़ी से गेट में प्रवेश किया। अभी भव्य हॉल के भीतर केवल युनमेंगी ही बची है। आदित्य के चले जाने के बाद वर्मिलियन बर्ड ने युनमेंगी को घूरते हुए कहा, तुम्हारी ताकत से मुझे डर है कि ग्रैंड जिया को बहाल करने का रास्ता लंबा और कठिन होने वाला है। चूँकि आप इन लोगों को यहाँ लाए हैं, मेरा मानना है कि ये सभी कोई साधारण पात्र नहीं हैं। हालाँकि उनके जैसे किरदारों को नियंत्रित करना आसान नहीं होगा। यदि वे केवल दोस्त हैं तो आप उनकी वफादारी के बारे में कैसे सुनिश्चित हो सकते हैं? क्या आप जोखिम उठाना चाहते हैं? मैं साम्राज्ञी बनने की कोशिश नहीं करती, मेरी एकमात्र इच्छा है कि नौ गद्दार कुलों का पतन हो। युन मेंगी ने घुटने टेक कर कहा, बूढ़े पूर्वजों से क्षमा मांगते हुए, मैं उन सभी को यहाँ लाया क्योंकि एक व्यक्ति है, जिसे अन्य सभी सुनने को तैयार हैं। वह व्यक्ति कोर है। वह अत्यंत महत्वपूर्ण है। आदरणीय स्वर्ग संप्रदाय द्वारा भविष्यवाणी की गई, क्या वह आदमी है जिसके बारे में आपने बात की थी, वही व्यक्ति जिसने पहले इक्यासी पत्थर के खंभे जलाए थे, सिंदूरी चिड़िया ने पूछा। युन मेंगी ने अपना सिर हिलाया, उसे नहीं। उसकी तुलना में कोई और भी उत्कृष्ट है, सिंदूरी चिड़िया की आँखों में आग की लपटें टिमटिमा उठी। दीतियान कोई था जिसने सभी इक्यासी पत्थर के खंभों को जलाया था। मुझे ऐसा लगता है, युनमेंगी ने अपना सिर हिलाया। मैं जिस आदमी के बारे में बात कर रहा हूँ, वह हमारे ग्रैंड जिया की गुप्त कला, राक्षसी देवत्व बलिदान परिवर्तन में महारत हासिल करता है।
वह एक मौलिक महान रॉक में परिवर्तित हो गया है और स्वर्गीय सप्तऋषि के दूसरे स्तर पर उसका साधना आधार है। वास्तव में, उन्होंने परिवर्तन को नकारने के लिए कुछ रहस्यमय तरीके का भी इस्तेमाल किया और एक तलवार के वार से एक दिव्य घटना आरोही को मार डाला। अभी वह बेहोश है, इसलिए मैं उसे लेकर नहीं आया। इसके अलावा, इन लोगों की सूक्ष्म आत्माएँ इतनी शक्तिशाली हैं कि यह अकल्पनीय है। उनकी पहली तीन सूक्ष्म आत्माएँ पांचवीं स्वर्गीय परत से उत्पन्न होती हैं, युन मेंगी ने जोड़ा। उसकी बातें सुनकर सिंदूरी चिड़िया की निगाहें पैनी हो गईं। इसने फिर से पूछा, उसके पास कौन सी सूक्ष्म आत्माएँ हैं? Heavenly hammer, great dream, demon sovereign, Yun Mengi ने जवाब दिया। यह व्यक्ति अब बेहोश है? क्यों? और क्या आपको यकीन है? सिंदूरी चिड़िया ने पूछा। आज हुई लड़ाई के कारण जहाँ मुझे जीत हासिल करने के लिए सात वध कठपुतलियों की शक्ति का उपयोग करना पड़ा, युन मेंगी ने समझाया। जिस आदमी के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उसकी एक पृष्ठभूमि है जो ग्रैंड शान से नहीं हारेगी। वह निश्चित रूप से भविष्य का निर्माण करेगा जहाँ ग्रैंडजिया एक नियम के तहत आता है। फिर भी मुझे विश्वास है कि उसका अंतिम पड़ाव निश्चित रूप से ग्रैंडजिया में नहीं होगा। मानो सिंदूरी चिड़िया ने उसकी बातें नहीं सुनी। अपनी स्तब्ध अवस्था से उबरने के बाद इसने हल्के से सिर हिलाया। उसके दिल में यह आखिरकार समझ गया कि क्या चल रहा था। समझा? आपको भी हिलना डुलना चाहिए। सिंदूर पक्षी ने अंतिम बार अपने तीखे पंजों को प्राचीन ताबूत पर दबाया। एक रास्ता खुलने पर एक मूर्ति प्रकट हुई। युनमेंगी खड़े हुए और सिंदूर पक्षी को भव्य हॉल में पीछे छोड़कर आगे बढ़ गए। राक्षसी दिव्यता बलिदान परिवर्तन को नकारना और यहाँ तक कि एक अतिरिक्त शरीर होना जो मूल के समान आत्मा और सार को साझा करता है। यह युवक सिंदूरी चिड़िया बुदबुदाई। युनमेंगी के भाषण के बाद यह पहले से ही जान गया था कि दीतियान ही वह व्यक्ति था जिसके बारे में युनमेंगी बात कर रहे थे। हालाँकि चूँकि इसने पहले ही आदित्य को इसे गुप्त रखने का वादा किया था, इसलिए यह स्वाभाविक रूप से युनमेंगी को नहीं बताएगी। हालाँकि यह नहीं पता था कि आदित्य इसे दूसरों से क्यों रखना चाहता था, वह केवल यह आशा कर सकता था कि युनमेंगी का निर्णय गलत नहीं था। आदित्य के गेट में कदम रखने के बाद वह स्थानिक ऊर्जा की शक्ति को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था। स्थानिक उतार चढ़ाव तेजी से तीव्र हो गया क्योंकि उसके चारों ओर की जगह विकृत हो गई, जिससे उसे एक अलग आयाम में भेज दिया गया। अभी आदित्य ने खुद को बर्फ और बर्फ की दुनिया में पाया। विशाल भूमि सफेद कंबल से ढकी हुई थी, वातावरण इतना ठंडा था कि इससे वह अनजाने में कांपने लगा। विरासत के मार्ग पर कई परीक्षण होने के लिए बाध्य हैं। मुझे आश्चर्य है कि इस विशेष परीक्षण की कठिनाई कितनी अधिक है, आदित्य ने सोचा। फिर वह बर्फ की चादर में अपने पदचिन्हों को पीछे छोड़ते हुए बाहर निकला। हालाँकि इसी वक्त आदित्य ने अपने कदम रोक लिए। वह महसूस कर सकता था कि कोई चीज उसकी हरकतों पर नजर रख रही है। एक पल बाद एक भयानक ठंड का इरादा फूट पड़ा, जो आदित्य को जमने देना चाहता था। पेंग! तारकीय परिवर्तन तुरंत भड़क उठा। आदित्य विस्फोटक रूप से पीछे हट गया। अपने प्रतिद्वंद्वी के स्थान को इंगित करने की कोशिश करते हुए, सीधे आगे देखते हुए उनके चेहरे ने तीखेपन को विकीर्ण किया। केवल मोटी बर्फ के ढेर को हिलता हुआ देखने के लिए, जबकि उसमें से एक छाया उठती है।
यह वास्तव में एक और इंसान था जो सफ़ेद कपड़े पहने हुए था। लेकिन अजीब तरह से उसका चेहरा और त्वचा दोनों ही बर्फ़ के रंग के थे। मेरी धारणा वास्तव में उसे महसूस करने में विफल रही, आदित्य ने अपने प्रतिद्वंद्वी को घूर कर देखा। ज़ाहिर है, उनके प्रतिद्वंद्वी के पास बर्फ़ और हिमपात के जनादेश में अंतर्दृष्टि थी, ऐसा लगता था कि वह अपनी उपस्थिति के किसी भी निशान को मिटाने के लिए इसके साथ विलय कर सकता है। कितना दुर्लभ है, यहाँ वास्तव में कोई है, वह बर्फीली आकृति बोली अविश्वसनीय रूप से चकित महसूस कर रही थी। जिसके बाद जब उन्होंने अपने मोती सफ़ेद दांतों को प्रकट किया तो एक मुस्कान चमक उठी, जब से मैंने इस जगह की रखवाली शुरू की है, केवल एक अल्पसंख्यक ही यहाँ उद्यम करने का साहस करेगा। यह सोचना कि इतने हज़ारों साल बाद भी कोई होगा जो यहाँ आने की हिम्मत करता है। वरिष्ठ पहला परीक्षण क्या है? आदित्य ने पूछा। परीक्षण? क्या आप जानते हैं कि निर्धारित नियमों के तहत मुझे आपको मारने की अनुमति है? हिममानव ने आदित्य को देखा जबकि उसके चेहरे पर एक कुटिल मुस्कुराहट आ गई। उस मामले में क्या मैं वरिष्ठ से पूछ सकता हूँ कि इस परीक्षण के नियम क्या हैं? आदित्य ने फिर पूछा। इस आदमी की ताकत अथाह थी और निश्चित रूप से वह ऐसा नहीं था जिसे वह हरा सके। हालाँकि सिंदूर पक्षी ने उसे यहाँ भेजा था, इसलिए कोई ऐसी परीक्षा नहीं होनी चाहिए जिसे पास करना असंभव हो। आपका साधना स्तर क्या है? वह हिमानव मुस्कुराता रहा। इतने सालों के अकेलेपन के बाद आखिरकार उन्हें अपनी भावनाओं को बाहर निकालने का मौका मिला। स्वर्गीय सप्तऋषि का दूसरा स्तर, आदित्य ने जवाब दिया। मैं अपने साधना स्तर को स्वर्गीय सप्तऋषि के दूसरे स्तर तक दबा दूँगा। यहाँ सिर्फ़ एक ही नियम है। मुझे हराओ या मरो। हिमानव की आँखों में मनोरंजन के संकेत चमक उठे, उसके शब्दों ने आदित्य को थोड़ा सा भौंका कर दिया। सही, आदित्य ने जवाब दिया। आगे बढ़ते ही सूक्ष्म प्रकाश का सैलाब फूट पड़ा। उन्होंने स्टेलर ट्रांसपोजिशन को अंजाम दिया, जबकि एक तलवार एक साथ उड़ी, सीधे स्नोमैन के शरीर के खिलाफ फिसल गई। हालाँकि आदित्य ने केवल यह देखा कि हिमानव वापस बर्फ़ के ढेर में बदल रहा था, उसका रूप पिघल रहा था, आसानी से उसके हमले की शक्ति से बच रहा था। ज़ाहिर है, उसका विरोधी इंसान नहीं था। कचा एक कर्कश आवाज़ निकली। आदित्य के पैर बर्फ़ से दब गए थे। उसने हिलने की इच्छा से अपने पैर उठा लिए, फिर भी उसने पाया कि जमी हुई बर्फ़ की शक्ति उसकी अपेक्षा से कहीं अधिक थी। ठंड की शक्ति उसके पैरों के माध्यम से रिसती है, उसका रक्त जम जाता है, ऊर्जा परिसंचरण का मार्ग काट देता है, ताकि उसकी सूक्ष्म ऊर्जा को उसके पैरों तक पहुँचने का कोई रास्ता न मिले। यह आदित्य ने टकटकी लगाकर देखा। उसके पैर ही नहीं, उसके दोनों हाथ और शरीर भी जमने लगे थे। मैंने कहा था कि मैं अपनी साधना को स्वर्गीय सप्तऋषि के दूसरे स्तर तक दबा दूँगा। हालाँकि मैंने यह नहीं कहा कि मैं अपने जनादेश के लिए ऐसा ही करूँगा, ठंडी हवा के झोंके जैसी सर्द आवाज़ आदित्य के दिल को झकझोर कर रख देने वाली। गेट में प्रवेश करने के बाद यह केवल पहला परीक्षण था, क्या कठिनाई का स्तर पहले से ही इतना अधिक था? उस हिमकारी ऊर्जा की वह शक्ति असाधारण रूप से भयानक थी। मांस से रिसने के बाद यह रक्त और यहाँ तक कि पीड़ित के सूक्ष्म ऊर्जा परिसंचरण को भी जम सकता है।
यदि उसके सभी आंतरिक अंग जम गए होते तो निस्संदेह वह उस जमी हुई बर्फ़ की शक्ति के नीचे मर जाता। वह हिममानव उसके साथ मज़ाक नहीं कर रहा था, यह निश्चित रूप से उसे मार डालेगा। जैसा कि उसने यहाँ सोचा था, आदित्य के शरीर में रक्त उमड़ने लगा और बढ़ने लगा। उसने अपने रक्तरेखा की शक्ति का आह्वान किया और राक्षसी क्यूई की भयानक मात्रा के रूप में फाइंड आर्ट ट्रांसफॉर्मेशन को अंजाम दिया। चकनाचूर हाउल या क्रोध के साथ उसकी बाहों पर बने बर्फ़ के क्रिस्टल टुकड़ों में बिखर गए। एक प्राचीन महान चट्टान की छाया उसके सिर के ऊपर से चमकती हुई देखी जा सकती थी। ठंड की आवाज़ें जारी रहीं, उस बर्फीली ऊर्जा ने अभी भी उसे ढक रखा था। फेंड आर्ट ट्रांसफॉर्मेशन आदित्य गुर्राया, उससे निकलने वाली राक्षसी की तीव्रता में बढ़ गई। वह भयानक ऊर्जा धाराएँ उसके चारों ओर फैली हुई थीं क्योंकि उसका शरीर एक महान रॉक में परिवर्तित हो गया था। हालाँकि इस परिवर्तन की शक्ति दानव देवत्व बलिदान परिवर्तन द्वारा दी गई शक्ति की तुलना में बहुत कमज़ोर है। इसकी काया अनगिनत गुना छोटी थी और इसके पंखों का फैलाव केवल 10 मीटर चौड़ा था। हालाँकि एक रॉक में बदलने के बावजूद उसके शरीर के कुछ हिस्से अभी भी बर्फ़ से जमे हुए थे। जैसे ही तलवार की किरणें उससे निकलीं, उसने अपने पंख फड़फड़ाए। तलवार की अनगिनत किरणें आपस में मिलकर एक विशाल राजसी तलवार बन गईं, जो ज़मीन में गहराई तक जा घुसी। वह उनका एस्ट्रल नोवा था। उस तलवार में कंपन होने लगा, जैसे उसमें से एक अजीब सी तीखी आवाज़ निकली, माधुर्य की तीक्ष्णता उस बर्फ़ को चकनाचूर कर रही थी जिसने उसे बाँध रखा था। लेकिन ठीक इसी क्षण बर्फ़ के टुकड़ों का एक हिंसक तूफ़ान हवा में बेतहाशा नाचने लगा, जिसने बड़ी चट्टान को ढक दिया, जिससे वह सफ़ेद हो गया। बस, महान चट्टान का शरीर आसमान में उड़ गया। ज़मीन पर पड़ी राजसी तलवार उसके साथ उड़ गई, उसके चारों ओर चक्कर लगाते हुए जैसे ही तेज धुन जारी रही। इससे उत्पन्न भयानक तलवार ने उड़ते हुए बर्फ़ के टुकड़ों को पूरी तरह से नष्ट कर दिया। आदित्य की पैनी निगाह नीचे की ओर गई। एक क्षण बाद उसका शरीर प्रकाश की एक धारा में परिवर्तित हो गया क्योंकि वह एक धूमकेतु की गति से नीचे उतरा, तुरंत ज़मीन पर उतर गया। राजसी तलवार पागलों की तरह छुरा घोंपती है, चीरफाड़ की शक्ति हर चीज़ पर हावी हो जाती है। द ग्रेट रॉक बेहद निर्णायक था, क्योंकि वह स्नोमैन को नहीं ढूंढ सका। वह इस स्थान की पूरी बर्फ़ को भी नष्ट कर सकता है। हालाँकि ठीक इसी समय ज़मीन पर बर्फ़ एक दिशा में चली गई और अचानक बढ़ती गति के साथ एकत्र हो गई। कुछ समय बाद एक निश्चित दिशा में ज़मीन के ऊपर एक बर्फ़ का पहाड़ दिखाई दिया और हर सेकंड के साथ तेज़ी से बड़ा होता जा रहा था। यह ऐसा था मानो इस दुनिया की सारी बर्फ़ मिश्रित हो गई है और इस बर्फीले पहाड़ पर केंद्रित हो रही है। आदित्य की नज़र उस बर्फीले पहाड़ पर पड़ी। महान चट्टान के रूप में वह आसमान में उड़ गया। एक राजशाही अपनी तलवार एस्ट्रल नोवा से निकली और नीचे की ओर पटक दी, बर्फीले पहाड़ को निशाना बनाते हुए भारी ताकत से नीचे गिरा। एक भयानक कंपन ऊर्जा अंतरिक्ष में व्याप्त हो गई। बर्फीले पहाड़ों पर बड़ी बड़ी दरारें दिखाई दे रही थीं, फिर भी वे चकाचौंध करने वाली गति से ठीक हो गईं। और उसी क्षण बर्फ़ से बनी एक विशाल कृपाण बर्फीले पहाड़ों से निकली और बड़ी चट्टान पर निशाना साधते हुए ऊपर की ओर जा गिरी। आदित्य विस्फोटक रूप से पीछे हट गया। उसके नीचे का बर्फीला पहाड़ अभी भी आकार में बढ़ रहा था और जल्द ही कुछ हज़ार मीटर ऊंचाई का एक विशाल बर्फीला पहाड़ बन गया। बर्फीले पहाड़ कांपते हुए गड़गड़ाहट की आवाज़ें गूंज उठीं।
एक बहुत ही अजीब दृश्य हुआ, बर्फीले पहाड़ वास्तव में हाथ पैर बढ़ा रहे थे। दरअसल चेहरे के फीचर्स भी सामने आए, ये कोई और नहीं बल्कि वो हिममानव था जिससे पहले आदित्य लड़े थे। पलक झपकते ही वह बर्फीला पहाड़ वापस उस स्नोमैन में बदल गया। लेकिन इस बार यह पहले की तुलना में कुछ हजार गुना बड़ा था। आदित्य को एक ही नजर से ऐसा लगा जैसे उसकी आत्मा भी जमी जा रही हो। शुरुआत में मैं अब भी धीरे धीरे तुम्हारे साथ खेलना चाहता था। किसने सोचा होगा कि आप इतने बोरिंग होंगे? स्नोमैन से एक ठंडी आवाज निकली, जिसके बाद उसके चलते ही पूरी धरती कांप उठी। पास आने पर इसने तुरंत एक बर्फ के रंग की विशाल ताड़ को बाहर निकाल दिया, जिसका लक्ष्य महान चट्टान के शरीर को हथियाना था। और हथेली के पास आने से पहले ही वह अतुलनीय रूप से शक्तिशाली बर्फीली ऊर्जा पहले ही उतर चुकी थी। महान रॉक ने महसूस किया कि उसका पूरा शरीर ठंडा हो रहा है और तुरंत अपने पंख फड़फड़ाए दूसरे स्थान पर प्रकट हुआ। बर्फ के ताड़ किसी चीज पर बंद नहीं हुए, लेकिन उसकी हथेली के केंद्र में बर्फ का एक विशाल स्फटिक बनता देखा जा सकता था। यह दुनिया बहुत बड़ी है। आप बचना जारी रख सकते हैं, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मुझे मजा आ रहा है। हालांकि तुम यहां मेरे साथ अनंत काल तक फंसे रहोगे। मैं इसके लिए उत्सुक हूं, बहुत समय हो गया है जब से मेरे पास खेलने के लिए कोई है। विशाल हिममानव उपहासपूर्वक हंसा। उसके शब्दों से आदित्य के चेहरे के भाव अत्यंत भद्दे हो गए। उसके विरोधी ने नियमों का पालन किया था और उसकी साधना को हेवनली डिपर के दूसरे स्तर तक दबा दिया था। बस यही वजह थी कि चकमा दे पाया। लेकिन भले ही उस हिममानव ने पहले ही अपनी खेती को दबा दिया हो, उसके शरीर का आकार हजारों मीटर से अधिक था और ऐसा लगता था कि वह एक अमर शरीर है। वह कैसे जीत सकता है? उसका शरीर बर्फ और बर्फ से बना है। जब तक मैं इसे एक ही बार में पूरी तरह से नष्ट नहीं कर देता, तब तक मैं इसे मार नहीं पाऊंगा। आदित्य ने चुपचाप अनुमान लगाया। उसके शरीर में राक्षसी रक्त उमड़ पड़ा जैसे ही उससे एक विशाल राक्षसी ची निकली। उनके वंश की इस भयानक शक्ति ने उनके स्वयं के खेती के स्तर को अगले स्तर तक अस्थायी रूप से गोली मार दी, क्योंकि उन्होंने तीसरे स्तर के स्वर्गीय सप्तऋषियों के समान आभा का उत्सर्जन किया। मेरे वंश की शक्ति मेरी शक्ति को बढ़ा सकती है। हालांकि मैं अब तीसरे स्तर पर हूं, मेरी सच्ची साधना अभी भी हेवनली डिपर के दूसरे स्तर पर है। आदित्य ने बर्फ के विशालकाय को देखा। उसने सोचा नहीं था कि केवल पहले परीक्षण में उसे पहले से ही अपने रक्त की शक्ति का आह्वान करना होगा। इस भावना ने आदित्य को थोड़ा अस्थिर कर दिया। उन्हें बाद के परीक्षणों के बारे में एक अशुभ भावना थी। वे कितने भयानक होंगे? स्वर्गीय सप्तऋषि का तीसरा स्तर। तुम्हारे द्वारा इससे क्या किया जा सकता है? हिम दानव ठंडी हंसी। इस समय आदित्य वापस अपने मानव रूप में बदल गया, जिसके बाद भयानक दिखने वाले राक्षसी तराजू ने उसके शरीर को ढक दिया, क्योंकि उसके राक्षसों के जनादेश की इच्छा उसकी सीमा तक पहुंच गई। उनके शरीर को अतुलनीय रूप से कठोर कठोर तराजू की परतों द्वारा संरक्षित किया गया था, जबकि उनके हाथों में राजा की तलवार थी, क्योंकि वे आगे बढ़ते थे। आदित्य के वर्तमान कौशल के साथ यदि यह बाहरी दुनिया में था तो उसके लिए चौथे स्तर के स्वर्गीय डिपर सॉवरेन को मारना आसान था। मैं वास्तव में देखना चाहता हूं कि आपका शरीर कितने हमलों को अवशोषित कर सकता है। आदित्य की गति अचानक तेज हो गई। बर्फ और हिमपात के जनादेश से इच्छा शक्ति के रूप में एक ठंडी हवा चली और तेजी से मजबूत हुई।
एक बार फिर उसका शरीर जमने लगा। उसके शरीर की हर कोशिका को ऐसा लगा जैसे वे जम गए हों। मरना। जबकि वह अभी भी चल सकता था, आदित्य का सिलहूट गायब हो गया। उसने अपने दोनों हाथों से राजसी तलवार को चलाया और उसे नीचे की ओर चीर दिया, जिसका लक्ष्य बर्फ़ के विशालकाय सिर पर था। राजसी तलवार जो संघनित रूप में उसका एस्ट्रल नोवा थी, सीधे उसके बल के जनादेश की इच्छा के रूप में प्रवेश कर गई, जो बर्फ़ के विशाल सिर को विस्फोट करते हुए आगे निकल गई। बर्फ़ और बर्फ़ के उस पिंड को तेज़ी से नष्ट करते हुए तलवार की कीन की भयानक धुनें गूंज उठी। स्विश बर्फीली हथेलियाँ हिंसक रूप से आदित्य की ओर दब गईं। राजसी तलवार विशाल के अंदर धंसी रह गई थी। साइड में एक ट्विस्ट के साथ आदित्य ने स्टेलर ट्रांसपोजिशन को अंजाम दिया और उसके पीछे भाग गया। एक पल बाद में अपने पहले एस्ट्रल नोवा से संघनित एक स्वर्गीय हथौड़ा उसके हाथों में दिखाई दिया क्योंकि उसने उसे विशाल की पीठ की ओर ज़ोर से मार दिया। बूम उसकी अपार शक्ति बह निकली, उसकी दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि के कंपन संबंधी झटकों ने उसके हमलों को ढक दिया। प्रभाव के बिंदु पर स्पाइडरवेब जैसी दरारें बन गईं, जबकि अगले ही पल तलवार क्यूई की अंतिम मात्रा एक भंवर में बन गई। आदित्य ने एक उंगली से वार किया, एक छुरा के साथ स्वर्ग को तोड़ने का इरादा। Heaven breaking finger snow giant के शरीर में सीधे पटकते हुए, इससे पहले कि वह एक बार फिर विस्फोटक रूप से पीछे हटे। वह बर्फीले इरादे बहुत मज़बूत थे, अगर वह अपनी हरकतों को रोक देता तो वह जम जाता। बर्फ़ के दैत्य से दूर रहते हुए आदित्य के चेहरे पर अत्यंत गंभीरता दिखाई दी, क्योंकि उसने आगे की ओर देखा। उसके द्वारा किए गए हमलों के संयोजन ने उस विशाल के पूरे विशाल फ्रेम को लगातार कांपने का कारण बना दिया। अंत में एक गड़गड़ाहट के साथ बर्फ़ के विशाल शरीर का शरीर बिखर गया, क्योंकि असीम बर्फ़ के टुकड़े हवा में बह गए। वह पहले वाला सामान्य आकार का हिममानव एक बार फिर आदित्य को घूरता हुआ दिखाई दिया। आपकी युद्धक शक्ति निष्क्रिय है, वह हिममानव अचानक हंसा, बधाई हो, तुम अगले स्तर में प्रवेश कर सकते हो। हालाँकि यह इतना आसान नहीं होने वाला है। वास्तव में आपकी वर्तमान स्थिति में अगला परीक्षण पास करना लगभग असंभव है। बेहतर होगा आप तैयार रहें। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, हिममानव पतली हवा में बिखरते हुए अंतिम बर्फ़ में बदल गया। जिस स्थान पर वह गायब हुआ था, वहाँ एक अन्य प्राचीन मार्ग की ओर जाने वाली सीढ़ियाँ देखी जा सकती थीं। हिमपात एक बार फिर बरसा, कहीं से भी दिखाई दे रहा है। बहुत तेज़ी से पूरी भूमि एक बार फिर बर्फ़ से ढक गई। आदित्य ने अपनी हथेलियों को फैलाया, सुंदर हिमकणों को अपनी हथेली पर उतरने दिया, इसके पिघलने से पहले इसकी झंझनाहट वाली ठंडक को महसूस किया। उसने फिर सीढ़ियों की उस उड़ान पर अपनी नज़र घुमाई। हिममानव के अनुसार आगे के ट्रायल की कठिनाई और भी अधिक होगी। वर्मिलियन बर्ड ने ओयांग कुआंगशेंग और चू मांग के लिए अत्याचारी सम्राट का रास्ता चुना, म्यू फेंग के लिए रक्त सम्राट का रास्ता, बाई किंग के लिए अराजक शैतान सम्राट का रास्ता। लेकिन इसने उसके लिए क्या चुना है? यदि वह इस मार्ग पर सभी परीक्षणों को पार कर गया तो उसे क्या प्राप्त होगा?
आदित्य बर्फ में पालथी मारकर बैठ गया, जिससे बर्फ उसके शरीर पर ढेर हो गई, जिससे वह नीचे दब गया। अपने राक्षसी रक्त की शक्ति को अपने साधना स्तर को अस्थायी रूप से बढ़ाने के लिए बुलाने के बाद यह केवल सामान्य था कि वह बाद में कमजोर महसूस करेगा और उसे स्वस्थ होने के लिए समय की आवश्यकता होगी। कई युवान उल्का पत्थर उसके चारों ओर दिखाई दिए क्योंकि उसने अपने युवानफू को फिर से भरने के लिए उनसे सूक्ष्म ऊर्जा को अवशोषित करना शुरू कर दिया। कई दिन बाद आदित्य उठे और सीढ़ियों की उड़ान की ओर चल पड़े। अपना सिर उठाकर ऊपर की ओर देखते हुए उन्होंने कोई हिचकिचाहट नहीं दिखाई और तुरंत उस पर चढ़ने के लिए आगे बढ़े। जैसे ही वह बाहर निकला, सीढ़ियों की उड़ान गायब हो गई। वह दूसरे आयाम में प्रकट हुए और यह स्थान तलवारों के जंगल के अलावा और कोई नहीं था। बस एक अतुलनीय रूप से भयानक तलवार क्यूई तुरंत आदित्य पर बंद हो गई। आसपास का जायजा लेते ही उनके चेहरे के भाव राख हो गए। अनगिनत तीक्ष्ण तलवारें हवा में तैर रही थीं और उनमें से प्रत्येक में भारी मात्रा में तलवारें निकल रही थीं, मानो वे उसे मौत के घाट उतार देना चाहती हों। यह जंगल तलवारों का जंगल था। उनमें से प्रत्येक जीवित लग रहा था और एक इकाई भी लग रहा था। यह आदित्य ने मंडराती तलवारों को देखा, वे हवा के साथ चलने वाले वास्तविक जंगलों के पेड़ों पर पत्तों की तरह लग रहे थे। प्रत्येक तलवार की नोक ठीक उसी की ओर इशारा कर रही थी, जैसे कि तलवार की रोशनी की किरणें शानदार ढंग से चमक रही हों। यह ऐसा था मानो जिस क्षण वह चला गया, वह तलवारों को शूटिंग के लिए ट्रिगर करेगा। यह जगह तलवार वन है। यदि तुम अभी हार मानने को तैयार हो तो मैं तुम्हें बाहर भेज दूंगा, तुम्हें कोई हानि नहीं पहुंचेगी। एक कोमल आवाज गूंज उठी, मानो शून्य से निकली हो। एक क्षण बाद एक सिलहूट को तलवारों के जंगल से बाहर निकलते देखा जा सकता था। वह व्यक्ति इत्मीनान से चला, लेकिन उसने आदित्य को जो भाव दिया वह ऐसा था कि उसके हर कदम पर तलवार की नीयत से सांस अंदर बाहर होती थी। ऐसा लगा जैसे यह आदमी तलवार का अवतार था और तलवार वन के साथ भी एक था। मैं इस परीक्षण को कैसे पास करूं? आदित्य ने पूछा। तुम्हारे निर्णय लेने के बाद ही मैं तुम्हें बताऊंगा, लेकिन मुझे आपको याद दिलाना है कि अगर आप अभी हार मान लेते हैं तो भी आप सुरक्षित रूप से बाहर निकल सकते हैं। लेकिन एक बार जब आपने परीक्षा देने का फैसला कर लिया तो आप मौत के दरवाजे पर होंगे, जहां थोड़ी सी भी गलती आपकी जान ले सकती है। दूसरी पार्टी बोली। आसपास की तलवारों को घूरते हुए आदित्य ने अपना सिर झुका लिया। दरअसल वह समझ सकता था कि अगर उसने थोड़ी सी भी गलती की तो वह निश्चित रूप से मर जाएगा। लेकिन अब वह यह भी नहीं जानता था कि परीक्षा क्या होगी, वह इतनी सरलता से हार कैसे मान सकता है। यह कुछ ऐसा था जिस पर आदित्य विचार करेंगे। चूंकि उसने पहले ही सबसे कठिन रास्ता चुन लिया है, फिर भी वह खतरे के सामने कैसे पीछे हट सकता है? अगर उसने किया तो क्या वह अभी भी था? मैं इस परीक्षण को कैसे पास करूं? आदित्य ने फिर पूछा। दूसरे पक्ष का मुख शांत था जब उसने कहा, इस तलवार के जंगल से चलो और इससे बाहर निकलो, तुम परीक्षण पास कर लोगे। यदि तुम नहीं कर सकते तो बस यहां वृद्धावस्था में मर जाओ।
जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, दूसरा पक्ष मुड़ा और चला गया। उसी समय हवा में एक आवाज़ गूंजी, बस एक कोमल अनुस्मारक, जैसा कि आप अभी हैं, यदि आप एक कदम आगे बढ़ते हैं तो तलवारें निश्चित रूप से आपको मार डालेगी। आदित्य ने अपने दोनों हाथों को मुट्ठी में जकड़ लिया और उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। ऐसा परीक्षण वह इसे कैसे पूरा कर सकता है? सभी दृष्टिकोणों से यह एक असंभव कार्य जैसा लगता है। जरा सी हरकत करने पर वह मर जाएगा। आदित्य ने दूर जाते हुए व्यक्ति को देखा, उसने अनायास ही पुकारा, तलवारें तुम्हें क्यों नहीं मारती? मैं एक तलवार हूँ, तलवारें मुझे क्यों मारेंगी? उस व्यक्ति ने धीरे से उत्तर दिया। उसके शब्दों ने आदित्य के चेहरे पर चिंतन की एक झलक बिखेर दी। मैं तलवार हूँ, तलवारें मुझे क्यों मारेंगी? वह तलवार है। आदित्य अपने मूल स्थान पर खड़ा था, उसे पेशी हिलाने की हिम्मत नहीं थी। तलवार का इरादा हवा में फैल गया, उस पर ताला लगा दिया। जब तक वह चलता, तलवारें निश्चित रूप से उसे मार डालती। कहने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह की भावना बेहद खतरनाक थी, लेकिन एक अर्थ में बेहद अद्भुत भी थी। तलवार के जंगल में मौजूद प्रत्येक तलवार को वह स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था। लेकिन फिर भी इस जगह से चलने के लिए उसे क्या करना पड़ा? अपनी आँखें बंद करके आदित्य ने एक गहरी सांस ली, अपने दिल की अराजक गड़गड़ाहट को शांत करने की कोशिश कर रहा था। वह जानता था कि अगर उसे पहेली को हल करने का कोई मौका मिले तो उसे दिमाग ठंडा रखना होगा। यदि उसका मन भ्रमित था तो वह मृत्यु के बराबर है। सिंदूर पक्षी ने अपनी पसंद बनाने से पहले ही उससे पूछ लिया था कि क्या वह मृत्यु का जोखिम उठाने को तैयार है। चूँकि उसने पहले ही यह रास्ता चुन लिया था, इसलिए उसे डर नहीं लगना चाहिए। आगे चलकर ही वह जी पाएगा। कोई अन्य विकल्प उपलब्ध नहीं था, उसे लगातार आगे बढ़ने का साहस और दृढ़ विश्वास होना था। मैं एक तलवार हूँ, मैं एक तलवार हूँ। आदित्य बड़बड़ाया, दूसरे पक्ष के शब्द उसके दिमाग में गूंज रहे थे। यह मुहावरा जो उसने कहा वह पहेली को सुलझाने की कुंजी प्रतीत हुआ। यदि वह एक तलवार होता, एक साथ विलीन हो जाता, तलवार वन के साथ एक हो जाता, तो मंडराती अनगिनत तलवारें उसे निशाना नहीं बनाती। अचानक आदित्य के शरीर से एक विशाल, प्रबल तलवार का भाव फूट पड़ा। वह अपनी तलवार के इरादे को जबरन तलवार के जंगल से निकले तलवार के इरादे से हवा में मिलाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन उसी क्षण उसने अचानक महसूस किया कि मंडराती तलवारों का मारने का इरादा तेज हो गया था, जैसे कि वे किसी भी क्षण अंतरिक्ष में गोली मार सकते थे और उसे मार सकते थे। आदित्य के चेहरे पर भारीपन आ गया और उसने तुरंत अपनी तलवार के इरादे को वापस ले लिया। यह तरीका गलत था। यदि इस पहेली को हल करने की कुंजी इतनी सरल होती तो इसे प्राचीन सम्राटों की विरासत के मार्गों में सबसे कठिन मार्ग नहीं कहा जाता। पहले आयाम में यह उनकी लड़ाकू शक्ति का परीक्षण था। दूसरे आयाम में जो वे परखना चाहते थे, वह उनकी समझ थी। यदि वह तलवार वन से बाहर निकलना चाहता था तो उसे तलवार के साथ एक हो जाना था। यह वही सिद्धांत था जिसका उपयोग स्नोमैन ने इससे पहले आयाम में किया था। वह बर्फ के साथ पूरी तरह से एक हो सकता है, जिससे उसकी उपस्थिति के सभी निशान छिप जाते हैं।
जो आदमी पहले स्वॉर्ड फॉरेस्ट से बाहर निकला था, उसने भी इस तरह की आभा बिखेरी थी। उसने दूसरों को जो भाव दिया, वह स्वयं जैसा था, तलवार थी। हालाँकि हवा में अनगिनत तलवारें अभी उसकी ओर इशारा कर रही हैं, आदित्य तलवार वाले का अर्थ चुपचाप कैसे समझ सकता था? आदित्य ने अपने दिल को पूरी तरह से शांत करने के लिए एक और गहरी सांस ली। वह अपने हाथों को अपनी पीठ के पीछे रखे खड़ा था और चुपचाप उन तैरती तलवारों को देख रहा था जो हवा में लहरा रही थीं। तलवार तेज और सीधी थी। इसका आंतरिक गुण उसके सामने मौजूद हर चीज को व्यापक बना रहा था। तलवार को जानने के लिए तलवार को देखना, आदित्य ने चुपचाप सोचा। वह तलवार की तरह सीधे खड़ा हो गया और तलवारों के बारे में सब कुछ देखते हुए चुपचाप तलवारों को घूरता रहा। आदित्य से निकली एक सुरीली तलवार की धुन, मानो वह उसी स्वर को गुंजायमान करना चाहता हो जो तलवारों की मंडरा रही हो। कई दिनों बाद आदित्य से तलवार का राग बदस्तूर जारी रहा। अनगिनत तलवारें अभी भी ठीक उसकी ओर इशारा कर रही थीं। हत्या का इरादा अभी भी हवा में व्याप्त था। हालाँकि आदित्य को एक अजीब सा एहसास हुआ। ऐसा लग रहा था जैसे मारने का इरादा कुछ कम हो गया हो। हालाँकि कमी दयनीय थी, यह कम से कम सुधार का एक रूप थी। तलवार को समझने के लिए तलवार की नकल करना, आदित्य ने मन ही मन कहा। वह स्वयं को तलवारों के इस जंगल में खड़ी खड़ी तलवार होने की कल्पना कर रहा था। यहाँ की प्रत्येक तलवार के समान इच्छा और मंशा साझा कर रहा था। तलवारें तेज करती हैं तो वह करता है, तलवारें सोती हैं तो वह करता है। स्वॉर्ड फॉरेस्ट के भीतर वास्तव में जलवायु परिवर्तन थे। बारिश का एक बड़ा झोंका आया, मंडराती तलवारें अभी भी गतिहीन थीं, आदित्य की ओर इशारा कर रही थीं। जैसे ही बारिश के छींटे उनके शरीर पर पड़े, आदित्य को जरा भी प्रतिक्रिया नहीं हुई। उससे निकलने वाली तलवार की धार बेरोकटोक जारी थी। वह अभी भी आसपास की तलवारों के साथ एक होने की कोशिश कर रहा था। बारिश तेज और तेज होती जा रही थी, उसे अच्छी तरह से भिगो रही थी। फिर भी वह वहां खड़ा खड़ा था, एक एम्बेडेड तलवार जैसा कि एक भयानक तलवार के इरादे से बारिश के पानी को अलग करने के लिए उससे निकला। स्वॉर्ड फॉरेस्ट से तलवार की तीखी आवाज तेज होती गई। इसी प्रकार आदित्य से उत्सुक तलवार भी उन्हीं के समान आवृत्ति तक पहुंची। अंत में बारिश बंद हो गई। तलवार की तान अब भी गूंज रही थी, पर अभी आदित्य ने पाया कि उस पर मंडराती तलवारों का मारक इरादा कुछ और कम हो गया था। इससे आदित्य के हृदय में हर्ष की अनुभूति हुई। ऐसा लगता है कि उसने जो रास्ता चुना था वह सही था। तलवारों की हत्या का इरादा पूरी तरह से समाप्त हो जाने पर ही वह अपने पथ पर आगे बढ़ पाएगा। समय बीतता गया। आदित्य ने तलवार के बारे में इसे देखकर सीखा, तलवार के साथ एक होने के अपने प्रयास में अच्छी प्रगति की। वह उस दायरे को समझना चाहता था जो उस आदमी ने पहले कहा था, मैं एक तलवार हूं, वे मुझे क्यों मारेंगे? स्वॉर्ड फॉरेस्ट के भीतर एक ठंडी हवा चली जो उसके शरीर से गुजर रही थी। आदित्य अभी भी उस विशेष अवस्था में डूबा हुआ था जहां वह सब कुछ भूल चुका था, स्वयं को भी। अभी वह एक तलवार था, तलवार वन में एक तलवार। तीन महीने बीत गए, आदित्य वहीं आंखें बंद किए चुपचाप खड़ा रहा। अभी उसने एक वास्तविक तलवार की आभा को बाहर निकालना शुरू किया, अन्य तलवारों के साथ एक तेज का उत्सर्जन करते हुए, उनके साथ हवा में एक साथ लहराते हुए, तलवार को अंदर और बाहर सांस लेने का इरादा किया। तलवार वन के बाहर एक आकृति वहां खड़ी थी, चुपचाप आदित्य के रूप में चिंतन कर रही थी जैसे उसकी आंखों में तेज चमक रहा हो।
यह युवक असाधारण था, उसकी समझ विक्षिप्त स्तर की थी। हो सकता है वह केवल तीन साल के समय का उपयोग करके इस जगह से बाहर निकल सके। एक और आधा साल बीत गया, आदित्य अभी ऐसा था मानो वह पूरी तरह से एक तलवार में बदल गया हो, जो तलवार के जंगल में दूसरी तलवारों के साथ मिल गया हो। तैरती हुई तलवारों का उस पर कोई इशारा नहीं था, और क्षेत्र में तलवार की ताकत पहले की तुलना में कई गुना कम दमनकारी थी। उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई, आदित्य ने अपना पैर उठाया और उड़ती हुई तलवार की तरह हवा में सीटी बजाते हुए बाहर निकल गया। हालाँकि जैसे ही वह बाहर निकला, एक भयानक हत्या का इरादा ठीक उसके ऊपर आ गया क्योंकि क्षेत्र में तलवार अचानक तेज हो सकती थी। आदित्य का चेहरा फीका पड़ गया, उसका दिल हार के ठंडे स्वाद के साथ हिंसक रूप से तेज हो गया क्योंकि उसने जल्दी से अपना पैर पीछे हटा लिया। क्या गलत था? अपने दृष्टिकोण के रूप में ईमानदारी का उपयोग करते हुए अपने दिल की स्थिति को आधे साल तक तलवार की तरह तड़पाते रहे। क्या उसका रास्ता गलत था? स्वॉर्ड फॉरेस्ट अभी भी उसे स्वीकार नहीं करना चाहता था, वह अभी भी इस जगह से बाहर नहीं निकल सका। क्या मैं गलत था? ऐसे में मैं इस तलवार के जंगल से कैसे निकल सकता हूँ? आदित्य ने चुपचाप खुद से सवाल किया। उसने सबसे कठिन रास्ता चुना, उसे इस परीक्षा को कैसे पार करना चाहिए? यदि वह वास्तव में इस स्थान को पार नहीं कर पाता तो क्या ऐसा हो सकता है कि वह अनंत काल के लिए यहीं अटका रहता? यह सोचकर आदित्य का हृदय अनायास ही अशांत होने लगा। आधे साल में उसने कुल आधे साल के समय का उपयोग केवल यह पता लगाने के लिए किया कि वह गलत था। उन्होंने हमेशा समय को कीमती बनाया था, इसे बर्बाद करने को तैयार नहीं थे। लेकिन अब आधे साल के बाद वह इस तथ्य को स्वीकार ही नहीं कर पा रहा था कि शुरुआत की तुलना में उसमें बिल्कुल भी सुधार नहीं हुआ है। वह अभी भी चल सकता था, एक कदम भी नहीं। कुल तीन दिनों तक आदित्य उन्हीं के ख्यालों में खोए रहे। वह तैरती हुई उन तलवारों से घृणा करने लगा जो सीधे उसकी ओर इशारा कर रही थीं, और वह उन सभी को टुकड़े टुकड़े कर देने के अलावा और कुछ नहीं चाहता था। हालाँकि जैसे ही उनके दिमाग में इस तरह के विचार कौंधे, तलवार के जंगल से निकलने वाला हत्या का इरादा और भी मजबूत हो गया। जैसे ही उनकी वाणी का स्वर फीका पड़ गया, उन्होंने अपने हृदय में क्रोध और प्रतिशोध के विचारों को त्यागते हुए एक बार फिर अपनी आँखें बंद कर लीं। धीरे धीरे वह दमनकारी हत्या का इरादा एक बार फिर गायब हो गया। उस दमनकारी हत्या के इरादे को महसूस करके आदित्य का दिल थोड़ा कांप उठा। मानो वह कुछ समझ रहा था। वह अपने दिल में गिड़गिड़ाया, सोचने के लिए कि तलवारों के रूप में आपकी सभी धारणाएँ इस हद तक तीव्र होंगी कि यहाँ तक कि दोस्त को दुश्मन से भी जानना, दया से बुराई को पहचानने में सक्षम होना। ऐसा लगता है कि मैं वास्तव में पहले गलत था। मेरे दृष्टिकोण के रूप में ईमानदारी के साथ, अगर मेरा दिल वास्तव में तलवार से जुड़ा हुआ है तो मैं स्वाभाविक रूप से तलवार वन के साथ एक होने में सक्षम हो जाऊँगा। मेरा पहले का रास्ता पूरी तरह से गलत नहीं है। इस बार उसने हिलने का प्रयास करने से पहले केवल एक महीने के समय का उपयोग शांति की पिछली स्थिति में लौटने के लिए किया। हालाँकि आदित्य समझ गया था कि यह अभी भी पर्याप्त नहीं था। उसे सचमुच सब कुछ भूल जाना चाहिए था। अपना नाम भूल जाओ, अपनी पहचान भूल जाओ, मनुष्य के रूप में अपने अस्तित्व को भी भूल जाओ। एक तलवार के साथ इसके बिना कुछ भी नहीं। समय बीतता गया, आदित्य सब कुछ भूलकर वहीं खड़ा रहा। वह भूल गया कि वह कौन है, भूल गया कि उसे तलवार के साथ एक हो जाना है।
लेकिन किसी तरह रहस्यमय परिवर्तन हो रहे थे, वह खुद बिना कोशिश किए ही असली तलवार की तरह बन गया। एक हल्की हवा का झोंका आया, स्वॉर्ड फॉरेस्ट में अब कोई इंसान नहीं थे, केवल तलवारें थीं। अभी आदित्य को अचानक एक बहुत ही अजीब सा एहसास हुआ। ऐसा महसूस हुआ कि चारों ओर का परिवेश उसके शरीर का एक हिस्सा था, तैरती हुई तलवारें, साथ ही तलवार वन की संपूर्णता। अंत में आदित्य के होठों पर एक मुस्कुराहट खेली। उसने अपनी आंखें खोली और एक कदम आगे बढ़ा। इस कदम का बल कोमल था, फिर भी यह उनके आत्मविश्वास के असहनीय भारीपन से भरा हुआ था। उसके उस कदम को आगे बढ़ाते हुए ऐसा लगा जैसे पूरा तलवार वन उसके साथ कदम उठा रहा हो। आदित्य जानता था कि तलवार की उसकी समझ और समझ एक बिल्कुल नए दायरे में पहुंच गई थी। वह यह भी समझ गया था कि इस दायरे में कदम रखने पर ही कोई तलवार वन से बाहर निकल पाएगा। न केवल वह इस जगह से बाहर निकल सकता था, बल्कि अगर वह चाहे तो तलवार वन को भी नियंत्रित कर सकता था। अपना हाथ बाहर फैलाते हुए आदित्य ने तैरती हुई तलवारों में से एक को सहलाया। जैसे ही उसने उसके स्पर्श को महसूस किया, तलवार धीरे धीरे कंपन करने लगी, जैसे एक गुनगुनाती हुई आवाज हवा में भर गई। अफसोस की बात है कि एक वास्तविक लड़ाई में मेरे पास उन्हें नियंत्रित करने के लिए इतनी शक्तिशाली तलवारें नहीं होंगी, आदित्य ने आह भरते हुए कहा। उसके बाद उसने अपने हाथों को लहराया और तुरंत स्वॉर्ड फॉरेस्ट में सभी तलवारें उसकी ओर बढ़ी, हवा में मंडराते हुए एक जबरदस्त तलवार निकाली, जो ऐसा लग रहा था जैसे वह सब कुछ खा जाना चाहती हो। तलवार वन गायब हो गया। आगे जो दिखाई दिया वह एक विशाल प्राचीन तलवार थी जो आदित्य के ऊपर तैर रही थी। और इसी क्षण वह आकृति पहले से फिर बाहर निकल आई। आदित्य की ओर देखते ही उसकी आंखों में एक अजीब सी मोह की चमक आ गई। एक साल भी नहीं बीता। मैंने नहीं सोचा था कि आप इस अवस्था को इतनी जल्दी समझ पाएंगे। उस आकृति की आंखें प्रशंसा से भर गईं। आदित्य की समझने की क्षमता ने उन्हें भी चौंका दिया है। आदित्य के चेहरे पर कड़वी मुस्कान थी। उसने धीमी आवाज में जोड़ा, मैंने भी इसकी उम्मीद नहीं की थी। हालांकि यह केवल दूसरा परीक्षण है और मैं पहले से ही एक साल से यहां अटका हुआ हूं। मुझे आश्चर्य है कि अगर मैं ऊपर की ओर जारी रहा तो तीसरा परीक्षण मुझे कितना समय लगेगा। उस आकृति में एक मुस्कान थी जो उसके चेहरे पर मुस्कान नहीं लग रही थी, जैसा कि उसने जोड़ा, क्या आप जानते हैं कि इस एक वर्ष की अवधि में न केवल आपके तलवारों के जनादेश को तोड़ दिया गया था, बल्कि आप पहले से ही समझ गए थे एक अत्यंत भयानक तलवार कला के सिद्धांत। क्या आप अभी भी असंतुष्ट हैं? आदित्य स्वाभाविक रूप से समझ गया कि दूसरा पक्ष किस बारे में बात कर रहा है। तलवारों के जनादेश स्वॉर्ड मेलोडी की उनकी अंतर्दृष्टि का दूसरा स्तर उन्नत सीमा से परिवर्तन सीमा तक पहले ही टूट चुका था। वह परफेक्शन तक पहुंचने से सिर्फ एक चरण और दूर थे। साथ ही उन्होंने यह भी समझा कि स्वॉर्ड फॉरेस्ट से बाहर निकलने में सक्षम होने के कारण उन्होंने पहले से ही एक अत्यंत अत्याचारी तलवार कला को समझ लिया था। इस तलवार कला का नाम क्या है? आदित्य ने पूछा। यद्यपि आपने सिद्धांतों को समझ लिया है जिसके बारे में आपने अंतर्दृष्टि प्राप्त की है, वह केवल हिमशैल का सिरा है।
आइए मैं आपको यह सहज तकनीक प्रदान करता हूँ। वह आकृति हँसी और अपने हाथ की एक लहर के साथ एक प्राचीन नियमावली आदित्य की ओर उड़ी। आदित्य ने उसे पकड़ लिया। तलवार के उतार चढ़ाव को मैनुअल के कवर पर उत्कीर्ण सात बोल्ड और सुनहरे रंग के अक्षरों से निकलते हुए महसूस किया जा सकता था, सेवन एनिहिलेशन स्वॉर्ड प्ले। आपको मेरा धन्यवाद है, आदित्य ने प्रणाम किया। धन्यवाद की कोई आवश्यकता नहीं है, आप पहले ही दो परीक्षणों को पार कर चुके हैं। हालाँकि अगला परीक्षण जिसका आप सामना कर रहे हैं, वह इतना आसान नहीं होने वाला है। यदि आप इसे पास कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि आप सफलता से केवल एक कदम दूर होंगे। पूरी तरह से गायब होने से पहले, जब उसका सिलहूट बिखरने लगा तो वह आकृति मुस्कुराई। यह पूरा आयाम फिर से हिलने लगा। और पलक झपकते ही सीढ़ियों की एक और उड़ान देखी जा सकती थी जहाँ आकृति पहले थी, जिससे आदित्य को अगले आयाम पर चढ़ने की अनुमति मिली। यदि वह अगला परीक्षण पास कर लेता है तो वह सफलता से केवल एक कदम दूर होगा। हालाँकि इस मार्ग में बहुत अधिक परीक्षण नहीं थे, फिर भी प्रत्येक परीक्षण अविश्वसनीय रूप से कठिन था, उस बिंदु तक जहाँ एक बार प्रयास करना भी पागल था। इसका एक उदाहरण तलवार का जंगल था। अगर उसने गुस्से और गुस्से को महसूस किया होता तो समझ हासिल करना और तलवार के जंगल से बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता। यहाँ तक कि वह कई वर्षों तक फंसा रह सकता है, उस बिंदु तक जहाँ वह अधीरता विकसित कर सकता है और तलवार के जंगल से बलपूर्वक बाहर निकलने का प्रयास कर सकता है, जिसने उसके लिए केवल एक रास्ता छोड़ा, मौत का रास्ता। आदित्य तुरंत नहीं गया। इसके बजाय वह पालथी मारकर बैठ गया और पिछले एक साल में उसने जो कुछ भी अनुभव किया था, उसकी समीक्षा की। यद्यपि उसका साधना स्तर वही रहा, उसके हृदय की अवस्था में गुणात्मक परिवर्तन आया था। इसके अलावा, विशेष रूप से तलवार के जनादेश में उनकी दूसरे स्तर की अंतर्दृष्टि के लिए सुधार उल्लेखनीय थे। आदित्य ने अपनी धारणा को तलवार नियमावली में पिरोया। जैसे जैसे जानकारी की धाराएँ उसके दिमाग पर अंकित होती गईं, वह केवल इस तलवारबाजी की पेचीदगियों और अत्याचार पर अचंभित हो सका। यह जिस शक्ति को प्रकट करने में सक्षम था, वह नौ परम कलाओं में से एक हेवनली स्वॉर्ड प्ले से नहीं हारेगी। वास्तव में यह उससे भी अधिक हो गया। हालाँकि किसी कारण से सेवन एनिहिलेशन स्वॉर्ड प्ले उसी सूची में योग्य नहीं था, जो नौ परम कलाओं में से एक थी। हेवनली स्वॉर्ड प्ले ने इसके बजाय वह सम्मान जीता। आदित्य को इसका कारण नहीं पता था। वह केवल इतना जानता था कि जब तक किसी की तलवार दिल की स्थिति एक निश्चित स्तर तक नहीं पहुँचती, तब तक कृषक के लिए इस विशेष तलवार कला को सीखना भी असंभव था। उन्होंने एक पूरे वर्ष का उपयोग उस स्थिति को देखने और प्राप्त करने के लिए किया था जहाँ वे तलवार के साथ एक थे। वह एक अत्यंत अद्भुत स्थिति थी और एक विचार से वह तलवार वन में सभी तलवारों को नियंत्रित कर सकता था। यह तलवार की महारत का बुनियादी स्तर था। इससे पहले कि कोई व्यक्ति सात विलोपन स्वॉर्ड प्ले को समझ सके, उस तक पहुँचना चाहिए। इसके अलावा, यह सौभाग्य की बात है कि सामान्य काश्तकारों की तुलना में उनकी समझने की क्षमता बहुत अधिक मज़बूत थी। कुछ को कुल पाँच साल या दस साल लग सकते हैं या अपना पूरा जीवन जंगल में बिताने तक हो सकता है, जब तक कि उनकी मृत्यु नहीं हो जाती। समझ एक ऐसी चीज़ थी जिसके साथ कोई पैदा हुआ था। यह अजीब नहीं था कि ऐसे लोग थे जो शायद पूरे जीवन भर प्रयास करने के बाद भी इस अवस्था को समझने में सक्षम नहीं थे।
लेकिन जैसे ही कोई कुछ समझने में कामयाब हुआ, वह एक ही विचार से भीतर की सारी पेचीदगियों को समझ सकता था। और यद्यपि सेवन एनिहिलेशन स्वॉर्ड प्ले नौ परम कलाओं की श्रेणी से बाहर था, लेकिन इसका प्रारंभिक मानदंड पहले से ही इतना कठोर था कि बहुत से लोग इसकी खेती नहीं कर पाएँगे। सात विनाश स्वॉर्ड प्ले, एक कदम से विनाश, एक उंगली के वार से विनाश, केवल एक विचार से विनाश। देवता और दैत्य भी उसके आगे झुक जाते थे। आदित्य ने अपनी आँखें बंद कर लीं और इसकी खेती करने लगा। अभी उसके पास से निकलने वाले तलवार के इरादे का जरा सा भी संकेत नहीं था। वह पहले से ही एक नए क्षेत्र में पहुँच गया था और जब उसकी तलवार फूट सकती थी तो उसने एक पल में ऐसा किया, एक भारी शक्ति के साथ गड़गड़ाहट से भरा हुआ। कई दिन चुपचाप बीत गए, जबकि आदित्य ने महसूस किया कि उनका साधना स्तर धीरे धीरे बढ़ रहा है। उसकी तलवार संरेखित युवानफू में सूक्ष्म ऊर्जा अवशोषण का भंवर एक भयानक गति से घूमता है, जिससे उसका अन्य युवानफू साथ जाता है। उनकी किंगली स्वॉर्ड एस्ट्रल नोवा तेज़ी से शारीरिक रूप से बढ़ी और वह अब एक सफलता से केवल एक कदम दूर थे। आज आदित्य ने अपनी साधना बंद कर दी और अगले आयाम में प्रवेश करते हुए सीढ़ियों की उड़ान पर चढ़ गए। इस आयाम में राक्षसी जानवर हर जगह थे। उस पर राक्षसी ची की भयानक लहर दौड़ पड़ी। आदित्य भस्म हो गया। ये राक्षसी जानवर कम से कम स्वर्गीय सप्तऋषि के दूसरे स्तर पर थे और वह अपनी दृष्टि के छोर पर उनका अंत भी नहीं देख सकता था। जानवरों की अंतहीन मात्रा ने इस आयाम को पूरी तरह से भर दिया है, इसलिए यहाँ तक कि उन्हें बिना रुके उनका वध करना था, उनका कोई अंत नहीं होगा। प्रयास केवल उसकी ताकत को पूरी तरह से समाप्त करने का काम करेगा। गर्जन इससे पहले कि कई शैतानी जानवर सीधे उस पर झपटे, एक भयानक धौंकनी सुनाई दी। आदित्य केवल एक पल के लिए रुका, एक कदम आगे बढ़ने से पहले सात विनाश तलवारबाजी को अंजाम दिया और सीधे उस पर हमला करने वाले राक्षसी जानवरों को मार डाला। उन्हें इस कदर क्षतविक्षत कर दिया गया था कि उनकी हड्डियाँ भी पीछे नहीं रहीं। फिर भी इस भयानक नजारे को देखने के बाद भी उसके आसपास के अन्य राक्षसी जानवरों ने संकोच का कोई संकेत नहीं दिखाया और उसकी ओर दौड़ते रहे। यह आदित्य के पास प्रतिक्रिया करने का समय भी नहीं था। एक इरादे के साथ उनके चार एस्ट्रल नोवास ने उन्हें घेर लिया, बाहर की ओर धमाका किया। वे जहाँ भी गए, खून और जमा हुआ खून का निशान देखा जा सकता था। राक्षसी जानवर पूरी तरह से नष्ट हो गए थे, खासतौर पर उनकी किंगली तलवार के लिए जो उनका सबसे मज़बूत एस्ट्रल नोवा था। उसके सामने कुछ भी नहीं टिक सकता था। आदित्य के करीब जाने की कोशिश करने वाले किसी भी राक्षसी जानवर को सहजता से विकीर्ण करने वाला तेज। आदित्य धीरे धीरे आगे बढ़ा और जमीन पर गिरने वाले हर कदम के लिए राक्षसी जानवर निश्चित रूप से मरेंगे। ऐसा अंधा कत्लेआम एक दिन, दो दिन तक चलता रहा, जैसे उसका कोई अंत ही न हो। सात दिन बाद आदित्य ने अपनी सारी शक्ति पूरी तरह से समाप्त कर दी। वह केवल सुरक्षात्मक शिलालेखों को उकेर सकता था और अपनी वर्तमान स्थिति में बना रह सकता था, जिससे राक्षसी जानवरों के पास आना असंभव हो जाता था। उसके हृदय में एक थकान की भावना घर कर गई। असीम स्थान के साथ साथ अंतहीन राक्षसी जानवरों पर उसकी निगाहें।
क्या वास्तव में इस आयाम से बाहर निकलने का कोई रास्ता था? यदि यह इस तथ्य के लिए नहीं होता कि वह दिव्य शिलालेखों में कुशल था तो वह पहले ही कभी न खत्म होने वाली भीड़ के कारण थकावट से गिर गया होता। शाही मकबरे के बाहर लगभग एक साल का समय बीत चुका था। इस साल ग्रैंड जिया अपेक्षाकृत शांत रहा था। यह हेवनली फेट रैंकिंग करने वाले लोगों के सामने के जीवन के बिल्कुल विपरीत था। हर उत्कृष्ट शक्ति अब खुद को उस तूफ़ान के लिए तैयार कर रही थी जो ग्रैंड जिया को प्रभावित करेगा। इस शांति के कारण के रूप में स्वर्गीय भाग्य रैंकिंग के समापन के ठीक बाद हुई उत्कृष्ट शक्तियों के बीच विश्वहिला देने वाले युद्ध के कारण स्वाभाविक रूप से था। उस युद्ध के दौरान कुल तीन खगोलीय घटना आरोही गिरे थे और वे सभी महान सौर चेन कबीले से थे, एक तीसरे स्तर के आकाशीय घटना के पूर्वज मिश्रण में फेंके गए थे। The great solar chain clan, जिसने एक समय के लिए जिनको के एक हिस्से पर शासन किया था, पूरी तरह से नष्ट हो गया था। नाइन मिस्टिकल पैलेस के बाद गिरने वाली दूसरी पारलौकिक शक्ति बन गई। युद्ध ने ग्रैंडजिया को एक स्पष्ट संदेश भेजा था कि पारलौकिक शक्तियाँ भी गिर सकती हैं। और एक बार जब उन्होंने ऐसा कर लिया तो विजेताओं द्वारा भविष्य की सभी समस्याओं की जड़ें पूरी तरह से समाप्त कर दी गईं। कालांतर में पारलौकिक शक्तियों से युवा पीढ़ी के सदस्य और शिष्य पहले की तुलना में कई गुना अधिक लो प्रोफ़ाइल हो गए। नाइन मिस्टिकल पैलेस और ग्रेट सोलर चेन कबीले को उनकी आँखों के ठीक सामने उदाहरण के रूप में रखा गया था। क्या ये दो शक्तियाँ एक युवा व्यक्ति के हाथों नष्ट नहीं हुई थीं, जिसका वे एक बार तब भी उपहास करते थे जब वह परिपक्व नहीं हुआ था? इस वर्ष पिल एम्परर हॉल के जून यू ने ग्रैंड शाम से कुछ आरोही को बुलाया। वह कबीले और वांग कबीले के साथ गठबंधन किया, आदित्य के साथ साथ परी किंगमेई के निशान तलाशने की पूरी कोशिश की। जब तक आदित्य जीवित थे, पिल एम्परर हॉल कभी भी चैन से नहीं रह सकता था। ज़ाहिर है, आदित्य एक टिक टिक करने वाला टाइम बम था जो अंततः भविष्य में उन पर फटेगा। हालाँकि आदित्य और फेरी किंगमेई साथ ही साथ उनके अधीन बलों ने लंबे समय तक अपनी उपस्थिति के सभी निशानों को छुपाया था। यहाँ तक कि जब उनकी जाँच दानव महाद्वीप में दूरस्थ सेलेस्टियल लेक पैलेस तक पहुँची तो उन्हें कोई नहीं मिला। मानो आदित्य से जुड़ी हर चीज़ हवा में पूरी तरह से गायब हो गई हो। ग्रैंडजिया बहुत विशाल था और इसलिए अगर कोई जानबूझकर छिपना चाहता है तो उन्हें ढूंढना लगभग असंभव होगा। और अभी पिल एम्परर हॉल के शिष्यों को भी स्वाभाविक रूप से शाही मकबरे के बाहर पहरा देने के लिए भेजा गया था। पिल एम्परर हॉल ही नहीं, विभिन्न पारलौकिक शक्तियों के कई सदस्यों ने भी इसकी रक्षा के लिए विशेषज्ञों को भेजा था। कभी कभी वे अतिरिक्त लोगों को अंदर भेजते थे, हालाँकि जो लोग प्रवेश करते थे, उनमें से कोई भी कभी वापस नहीं आया था। और इसलिए कोई खबर उपलब्ध नहीं थी। उस समय ओलुंग कुआंगशेंग और अन्य जो भीतर प्रवेश कर गए थे, वे सभी बिना किसी निशान के गायब हो गए थे। इस वजह से रॉयल पैलेस पर हमला करने के लिए सेलेस्टियल फेनोमेनन आरोही भी सेना में शामिल हुए थे। हालाँकि उन्हें जल्द ही पता चला कि प्रभावशाली भूमिगत महल उनके हमलों के लिए अभेद्य थे। बाहरी आक्रमण उन्हें प्रभावित करने में पूरी तरह असमर्थ थे। कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने अनुमान लगाया था कि जो लोग शाही मकबरे में प्रवेश कर चुके हैं, वे कभी भी बाहर नहीं निकल पाएँगे। आदित्य अभी भी अंथीन सहार का जीवन जी रहा था। उसे यह भी नहीं पता था कि उसने कितने इन राक्षसी जानवरों को मार डाला था और कितने युवान उल्का पत्थरों का सेवन किया था।
अंत में उसने इस क्षेत्र में अपने रास्ते को खत्म कर दिया, केवल यह पता लगाने के लिए कि स्वर्गीय सप्तऋषि के तीसरे स्तर पर खेती के ठिकानों के साथ राक्षसी जानवरों की एक अंतहीन राशि उसका इंतजार कर रही थी। कहीं जाने के बिना वह केवल सिर में गोता लगा सकता था और अपना वध जारी रख सकता था। इस तरह की यातनाओं ने उसे लगभग पागल बना दिया था। हालाँकि उसके पास कोई विकल्प नहीं था। वह केवल अपना सर्वश्रेष्ठ कर सकता था और इस आशा के विरुद्ध आशा करते हुए आगे बढ़ सकता था कि इस आयाम से बाहर निकलने का कोई रास्ता होगा। आदित्य सोच रहा था कि अगर यह इस तथ्य के लिए नहीं होता कि वह दिव्य शिलालेख संरचनाओं में कुशल था तो वह लंबे समय तक मर चुका होता। ऐसा परीक्षण वास्तव में क्रूर था, यह बहुत निर्मम था। यह परीक्षण कब तक चलेगा? उसे पता नहीं था, वह केवल आगे बढ़ना जारी रख सकता था। समय बीतने को वह पहले ही भूल चुका था, आदित्य को लगा जैसे वह किसी बुरे सपने में उतर गया हो। और अंत में एक दिन उसने कुछ ही दूरी पर एक भव्य और राजसी संरचना देखी। आदित्य को अपार हर्ष हुआ, अनवरत सहार समाप्त होने वाला था। उसने अपने रास्ते को मार डाला, संरचना में प्रवेश किया, केवल यह पता लगाने के लिए कि वह एक बार फिर शाही मकबरे के भव्य हॉल में था, सिंदूर पक्षी के साथ आमने सामने आ रहा था। यह सिंदूर पक्षी को घूरते हुए आदित्य पीला पड़ गया। यह वह रास्ता है जिसे आपने चुना है, सबसे कठिन रास्ता। सब कुछ एक भ्रम था, लेकिन आपने जो प्राप्त किया है, वह इन वर्षों की तपस्या के माध्यम से प्राप्त अनुभव है। सिंदूरी चिड़िया ने उसे देखा और धीरे से जोड़ा, हर कोई लंबे समय से शाही मकबरे से बाहर निकल चुका है। परंतु तेरे शत्रु बाहर पहरा दे रहे हैं अच्छा यही होगा कि मैं तुझे बाहर भेज दूँ। आदित्य का चेहरा बेहद भद्दा था, इतने सालों में एक के बाद एक जानवरों को मारने के दिमाग को सुन्न करने वाले अनुभव सब कुछ एक भ्रम के अलावा और कुछ नहीं था। सिंदूर पक्षी से एक अपार शक्ति निकली, उसे अपने भीतर समेट लिया। कुछ ही समय बाद उसने महसूस किया कि अंतरिक्ष की ऊर्जा कांपने लगी है और जब उसने एक बार फिर से अपनी आँखें खोली तो वह जिनकौ में प्राचीन साम्राज्य से कुछ दूर एक स्थान पर प्रकट हो चुका था। विभिन्न अलौकिक शक्तियों द्वारा वहाँ व्यवस्थित किए गए पहरेदारों की संख्या को देखकर आदित्य चुपचाप वहाँ से चले गए। बड़ी तेजी के साथ निकलते ही आदित्य सिलहूट टिमटिमा गया, क्योंकि उसके दोनों सच्चे शरीर एक ही इरादे और विचारों को साझा कर सकते थे। वह पहले से ही जानता था कि परी किंगमेई वर्तमान में कहाँ स्थित है। कुछ दिनों बाद वह चूमे वापस स्काई हारमोनी सिटी पहुँचे। उसने किन चुआन और उसकी बड़ी बहन किन याओ को देखा। इस नजारे ने उन्हें खुशी का एहसास कराया और उनकी कुछ थकान कम हुई। परी किंगमेई और किंगेर भी यहाँ थीं। लानत है, इस समय परी किंगमेई को लगा कि कुछ गड़बड़ है। जिसके बाद दूर से उन पर उतरती भयानक आभा को महसूस करते हुए आदित्य ने अपना सिर झुका लिया। एक पल बाद में जून यू के साथ साथ आकाशीय घटनाओं के आरोही और स्वर्गीय सप्तऋषि शासकों की एक सेना ने यहाँ से उड़ान भरी, अपने नक्षत्र और सूक्ष्म नोवा को बाहर निकाला, जिससे पूरा आकाश भीतर से भर गया। मेरा पीछा किया गया था, आदित्य का दिल तेजी से धड़क रहा था, उसका चेहरा कागज की तरह पीला पड़ गया था। केवल जून यू को बोलते हुए सुनने के लिए, यह सोचने के लिए कि आप सभी ने वास्तव में इतने दूर इतने छोटे शहर में छिपना चुना है। परंतु जब से हमने तुमको ढूंढ लिया है, तुम सबके सब आज यहीं मरोगे।
जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, किन चुआन और किन याओ के मृत होने से पहले दयनीय चीख निकली, सूक्ष्म प्रकाश चमक उठा। नहीं, आदित्य गुस्से में चिल्लाया, उसकी आँखें उसकी भावनाओं से लाल हो गईं। जिसके बाद कई आरोहियों ने परी किंगमेई को घेर लिया। दौड़ना परी किंगमेई उस पर चिल्लाई। फिर भी आदित्य निश्चल रहा, उसका मन उस त्रासदी से चकरा रहा था जो उसने अनजाने में गढ़ी थी। यह अज्ञात था कि कब किंगर आखिरकार प्रकट हुआ, उसके सामने सुरक्षात्मक रूप से खड़ा था। ऐसा लग रहा था जैसे वह अनादिकाल से ऐसा करती आ रही हो। स्काई हारमोनी सिटी के किन कबीले का पूरी तरह से सफाया कर दिया गया। और एक ही स्तर के इतने सारे बिजली घरों की घेराबंदी के तहत परी किंगमेई ने पूरी निराशा से भरी आवाज़ निकाली क्योंकि वह भी मारी गई थी। आदित्य के हाथ के नाखून बहुत गहराई तक खोदने से खून रिसने लगा। उन्होंने एक बार फिर राक्षसी दिव्यता बलिदान परिवर्तन को उजागर किया और एक राक्षस में बदल गए। हालाँकि इस बार वह तुरंत दिव्य घटना आरोही की संख्या से दब गया। उनके भयानक हमलों ने उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया। उसके पास वापस लड़ने का मौका भी नहीं था। छुट्टी किंग ने अपने हाथों को लहराया क्योंकि स्थानिक ऊर्जा से बनी एक हल्की स्क्रीन ने उसे भीतर से घेर लिया। तुरंत अंतरिक्ष में ताना बाना शुरू हो गया क्योंकि वह महसूस कर सकता था कि उसे कहीं ले जाया जा रहा है। किंगर चुपचाप वहाँ खड़ा रहा, उसे जाते हुए देखता रहा। उसकी वह बर्फीली ठंडी आँखें आखिरकार पिघल गईं, मुस्कान की गर्माहट से खिल उठी। लेकिन जल्द ही आरोहियों के संयुक्त हमलों ने उसे पूरी तरह से विघटित कर दिया, उसे धूल में बदल दिया, जो निर्दयी हवा से बिखर गई। नो। वह मुस्कान उनके दिमाग में अंकित हो गई थी। आदित्य पूरी पीड़ा में चिल्लाया और जब वह फिर से प्रकट हुआ तो उसे पहले ही चूके बाहर एक स्थान पर भेज दिया गया था। वह अपने चारों ओर एकटक घूर रहा था। उसके दिल को लगा जैसे वह पहले से ही टुकड़ों में कटा हुआ है। वह उन्हें मौत में शामिल होने के अलावा और कुछ नहीं चाहता था। वे मर गए, वे सब मर गए। उसकी लापरवाही के कारण उसके पालक पिता किन चुआन और साथ ही उसकी बड़ी बहन किन याओ की हत्या कर दी गई थी। और उसकी वजह से परी किंगमेई और किंगेर की भी मृत्यु हो गई। एक उजाड़ सन्नाटे में एक पागल आदमी की तरह उसकी चेतना धुंधली होने लगी जैसे अवर्णनीय दर्द उसके दिल में भर गया। वह मरने के अलावा और कुछ नहीं चाहता था। वह वास्तविकता का सामना करने को तैयार नहीं था, वह पलायन चाहता था। क्या यह उसका भाग्य था? ऐसा क्यों था? वह स्वर्ग से पूछना चाहता था कि उसने ऐसा क्या किया जिसके योग्य वह था। इस समय आत्मा महाद्वीप से एक हज़ार मील दूर एक जंगल के अंदर एक बाँस की झोपड़ी में किंगर चुपचाप वहाँ खड़ी थी, उसकी आँखें क्षितिज पर घूर रही थीं। उसके पीछे आदित्य का दूसरा सच्चा शरीर पड़ा था। एक साल बीत चुका है और आदित्य धीरे धीरे ठीक हो गया। भले ही वह बेहोश था, फिर भी वह अपने सपनों के दृश्य में साधना कर सकता था, सूक्ष्म ऊर्जा को अवशोषित कर सकता था, जिससे उसे ठीक होने में मदद मिल रही थी। किंगर, इसी समय बाँस की झोंपड़ी का सन्नाटा टूटा। किंग मुड़ी आदित्य को घूरते हुए उसके चेहरे पर एक उलझन देखी जा सकती थी। उसने केवल एक सिलहूट को देखा, जो उसे गले लगाकर आलिंगन कर रहा था। किंगेर तुरंत कठोर हो गई, उसे नहीं पता था कि कैसे प्रतिक्रिया दें।
बांस की बांसुरी जो उसने अपने हाथों में पकड़ रखी थी, वह सीधे जमीन पर लग रही थी और जो कुछ हुआ उससे उसका दिल दहल उठा। उसका सिर आदित्य के कंधे पर पड़ा हुआ था और उसकी आंखें शून्य से आगे की ओर देख रही थीं। एक पल बाद उसने अपनी आंखें झपकाईं क्योंकि उसका चेहरा एक ऐसे भाव से चमक उठा जो उसके चेहरे पर पहले कभी नहीं आया था। तुम मुझे चोट पहुंचा रहे हो, किंगेर ने धीरे से कहा। आदित्य ने उस आलिंगन में कुछ ज्यादा ही ताकत लगा ली थी। उसकी मधुर आवाज ने आदित्य को जगा दिया। उसने अपनी पकड़ छोड़ दी और पीछे हट गया, केवल राहत की सांस लेते हुए जब उसने किंगर को अपने सामने सुरक्षित और स्वस्थ खड़ा देखा। सौभाग्य से वह सिर्फ एक बुरा सपना था। कितना भयानक! क्या हुआ? किंग की आवाज ठंडी थी, फिर भी इसमें एक मधुर झुकाव था जो कानों को बेहद भाता था। उसने देखा कि इस समय चिंता से आदित्य की भौहें कस गई हैं। मेरा दूसरा शरीर एक अंतहीन दुःस्वप्न में उतर गया है। वहां मैंने एक ऐसे आयाम में प्रवेश किया है जो मेरे दिल में राक्षसों द्वारा बनाया गया एक बेहद डरावना स्वप्न दृश्य प्रतीत होता है। आदित्य ने फिर जारी रखा, उसके और मेरे बीच एक सहज संबंध है, फिर भी मेरे पास उसे इससे जगाने का कोई तरीका नहीं है। आदित्य धीमी आवाज में बोला। उस संबंध के कारण वह वह सब कुछ जानता था जो उसके दूसरे शरीर ने अनुभव किया था। वह यह भी जानता था कि स्वप्न दृश्य कितना भयानक है, उसका दूसरा स्वयं अनुभव कर रहा है।